हेलो, जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से defence wallah यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं मोहम्मद आसिम और आज हम लोग current affairs डिस्कस करने वाले हैं अगस्त 2023 से लेकर दिसंबर 2023 तक। क्या मेरी आवाज आप लोगों को आ रही है? एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए। जय हिंद एवरीवन, जय हिंद एवरीवन। क्या मेरी आवाज आप सभी लोगों को आ रही है? क्या आप लोग मुझे देख पा रहे हैं? क्या आप लोग मुझे देख पा रहे हैं? क्या आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? जय हिंद एवरीवन, क्या हालचाल? देखो यार, आज के सेशन में बता देता हूं कि कैसे ये चलने वाला है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होगा। पहले के एक घंटे के अंदर मैं आपको जितने भी डिफेंस के अपडेट्स होंगे, जितने भी डिफेंस के अपडेट्स हैं अगस्त से लेकर दिसंबर तक के, सारे करवा दूंगा। यानी कि एक घंटे के अंदर जितने भी डिफेंस अपडेट्स होने वाले हैं एक घंटे के अंदर कराऊंगा, पूरे सुपड़ा साफ हो जाएगा, उसके बाहर कुछ नहीं, ठीक है। उसके बाहर सच में कुछ नहीं। उतना कर लिया तो मतलब आपको एग्जाम के अंदर सवाल देखने को मिलेंगे, क्योंकि आपके current affairs में डिफेंस के दो से तीन सवाल डेफिनेटली होते ही होते हैं। तो यार इनको अगर आपने पहले एक घंटे कर लिया तो एक घंटे के अंदर आपके दस में से वो सवाल आपको वहां देखने को डेफिनेटली मिल जाएंगे। बहुत ही चुन चुन के सवालों को लेके आया हूं और बहुत ही चुन चुन के उसमें पॉइंटर्स बताऊंगा जो एग्जामिनेशन के अंदर पूछे जा सकते हैं, ठीक है। जय हिंद एवरीवन। क्या मेरी आवाज अच्छे से आ रही है आप लोगों को? एवरीवन, चाहे आप एनडीए की तैयारी कर रहे हो, चाहे सीडीएस की कर रहे हो, आप इस सेशन को देख सकते हैं, क्योंकि current affairs will be same for CDS and NDA, है ना। और यहां पर अभी जो डिफेंस अपडेट दूंगा वो तो सच में सच में जरूरी है। अब चाहे आप वो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ एनडीए सीडीएस, क्योंकि डिफेंस अपडेट है वो सबके लिए लागू होगा, स्पेशली एनडीए सीडीएस के लिए खूब लागू होगा, ठीक है। I hope everyone is fine, everyone is okay, fit and fine and healthy enough कि आज के सेशन को हम शुरू करेंगे। कॉपी पेन निकाल के बैठ जाइए, डिफेंस अपडेट्स डाल लीजिए, जो एक घंटे के अंदर सेशन होगा उसको अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बहुत इंपॉर्टेंट। और उसके बाद मैं आपको एक ब्रेक दे दूंगा डिफेंस अपडेट्स करने के बाद तो नहीं, लेकिन यहां पर और भी जो है देखिए जो लेके आया हूं अपडेट्स में, उसे करने के बाद हम कुछ ब्रेक ले लेंगे, पांच सात मिनट का, दस मिनट का, फिर हम दोबारा स्टार्ट करेंगे। मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है, फीवरिश है, थोड़ा सा आईज बर्निंग है, लेकिन फिर भी इतना जोश हाई है जितना आप लोग ने मुझे यहाँ करके दे दिया है, ठीक है। सबके लिए होगा, air force, AFCAT, any one, any one जो डिफेंस के एग्जाम्स दे रहे हैं उनके लिए तो पूरा फिट एंड फाइन है। उसके अलावा जो अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है उनके लिए भी current affairs पूरा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, आज के <clears throat> स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले आप लोगों को मैं चार लाइन बोलना चाहूंगा इस सेशन की शुरुआत होने से पहले कि परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, परों को खोल जमाना उड़ान देखता है, जमी पर बैठकर क्या आसमान देखता है, मिला है मौका तो इस मौके को भुना ले, मिला है मौका तो इस मौके को भुना ले, क्योंकि तेरी किस्मत में ऑल इंडिया रैंक लिखा है, है ना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज के सेशन को। कॉपी पेन निकाल लीजिए। Let us start, let us start current affairs August से लेकर दिसंबर 2023 तक के सारे current affairs. चलिए यहां पर लिखना हम लोग शुरू करते हैं। ये है वो टेलीग्राम चैनल, इस टेलीग्राम चैनल को आप लोग मेरे ज्वाइन कर सकते हैं। यहां पर मैं डिफेंस, यहां पर मैं current affairs के जो लेटेस्ट अपडेट्स होते हैं वो मैं यहां आप लोगों को पोस्ट करता रहता हूं। कभी-कभी लाइव आ जाते हैं। मेरा एक यहां पर डिस्कशन चैनल भी है, इसी के अंदर लगा हुआ है, वहां पर आके मुझसे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं एंड डिस्कशंस एंड बातचीत कर सकते हैं, है ना। कई तरह की बातें हो सकती हैं पढ़ाई को लेकर ऑफकोर्स, ठीक है। तो you can scan this and you can join my Telegram channel. चलिए शुरू करते हैं। टॉपिक्स टू बी कवर्ड क्या क्या रहेंगे। अगस्त होगा, सितंबर होगा, अक्टूबर होगा, नवंबर होगा और दिसंबर, इन सबके current affairs होंगे। एनडीए के अंदर काफी सवाल आपको यहां से देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और मेरे साथ साथ अब आप लोग लिखना शुरू कर दीजिएगा। जरा भी अभी पहले के एक घंटे में मजाक करने के बिल्कुल मूड में नहीं रहूंगा और आपसे भी यही विनती करूंगा कि बिल्कुल बस जोश के साथ कॉपी पेन निकाल के पढ़ना शुरू कर दीजिए। चलिए देखिए यहां पर पहली चीज, INS Sandhayak, GRSE that is Garden Garden Reach and Ship Builders Engineers delivers largest survey vessel built in India on Navy Day. अब देखिए यहां पर हमारा जब ये नेवी डे होता है, नेवी डे हमारा कब होता है? वो होता है आपका दिसंबर 4 को। पहली चीज नोट कर लीजिए, ठीक है। तो नेवी डे, इंडिया का नेवी डे सेलिब्रेट कब किया जाता है? फोर्थ ऑफ दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। जिस दिन हमारा नेवी डे था उस दिन क्या हुआ कि एक शिप जिसको हम लोग आईएनएस संध्याक बोल रहे हैं उसको डिलीवर किया गया है, ठीक है। वो डिलीवर कर दी गई है किसको? नेवी को, राइट। वो डिलीवर कर दी गई किसको? इंडियन नेवी को। उस शिप का नाम क्या है? आईएनएस संध्याक उसका नाम है। सो जीआरएसई जिसने इस शिप को बनाया है उसने इंडिया की ये लार्जेस्ट एवर सर्वे वेसल ये नेवी को यहां पर दे दी है। तो बेसिकली इंडिया का, इंडिया के अंदर एक प्रोजेक्ट चल रहा है जिसके तहत हम लोग सर्वे वेसल्स बना रहे हैं। क्या कर रहे हैं? सर्वे वेसल्स को बना रहे हैं। अब जैसा कि नाम से पता चल रहा है ये वेसल्स हैं, शिप्स हैं जो सर्वे एटसेट्रा करने की काम आएंगी। तो बेसिकली यहां पर हम लोग सर्वे वेसल्स बना रहे हैं, इंडियन नेवी इसको बना रही है, ठीक है, इंडियन नेवी के लिए बन रहा है। तो यहां पर ये जो कंपनी है जीआरएसई, ठीक है, जिसका फुल फॉर्म है क्या, ये एक पब्लिक सेक्टर यूनिट है, सरकारी कंपनी है जिसका फुल फॉर्म है Garden Reach Ship Builders and Engineers. Please note कर लीजिएगा, ये इसका यहां पर क्या है, फुल फॉर्म है। क्लियर है? तो बेसिकली इसके अंदर चार शिप्स बनाने की बात करी गई है। इसकी चा-, इसके अंदर चार शिप्स बनाने की बात करी गई, कौन कौन सी? आईएनएस संध्यक, आईएनएस निर्देशक, आईएस, आईएनएस इक्षक और आईएनएस संशोधक। ये तो सॉरी, ये आपका, ये आपका संशोधक, ये वाली नहीं है, एक बार रुक जाइए, ये वाली नहीं है, ये वाली नहीं है, संध्यक, अभी हम इस पे है, संध्यक पे है, जस्ट अ मिनट। हाँ, तो यहां पर नोट कर लीजिए पहले तो, first of all very important, क्योंकि आपकी ये वेरी इंपॉर्टेंट है। तो भैया पहला तो नोट कर लीजिए आईएनएस संध्यक, सवाल इसी पे आएगा डायरेक्ट। आईएनएस संध्यक क्या है, सवाल आएगा आईएनएस संध्यक क्या है। आईएनएस संध्यक पहला पॉइंट नोट कर लीजिए, ये आपकी, ये आपकी सर्वे वेसल है। क्या है ये? ये आपकी सर्वे वेसल है। दूसरा पॉइंट नोट कर लीजिए, ये सब आज तक की सबसे बड़ी लार्जेस्ट एवर सर्वे वेसल है। तीसरा पॉइंट नोट कर लीजिए, इसको बनाया गया है जीआरएसई के द्वारा। चौथा पॉइंट नोट कर लीजिए, ये इंडियन नेवी को यहां पर डिलीवर कर दी गई है। बस इतना चार पॉइंट्स पहले नोट कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है काफी ज्यादा। और ये सब कब हुआ है? ये जो डिलीवर करी गई है ये करी गई है इंडियन नेवी डे पर, और नेवी डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है on the fourth of December. Please everyone note this down, सब लोग उसको नोट कर लीजिए। <clears throat> ये चार पॉइंट्स यहां पर अच्छे से पहले नोट कर लीजिए, ठीक है। क्लियर है यहां पर ये पॉइंट, ठीक है ना, क्लियर है, इसको नोट कर लीजिए। Very very important, very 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 important, INS Sandhayak, ठीक है। तो इसके लिए बेसिकली यहां पर हम चार शिप्स बना रहे हैं। हम अगर बात करेंगे सर्वे वेसल्स के अंदर, तो सर्वे वेसल्स में हम चार शिप बनाएंगे, फोर शिप्स, ठीक है ना। हम इसमें चार शिप्स बनाने वाले हैं। क्लियर है? प्लीज नोट कर लीजिएगा, very important, very important. <clears throat> Note कर लिया, ठीक है, नोट कर लिया। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया है। नेवी डे कब होता है वो यहां क्लियर हो गया। आईएनएस संध्यक किसने बनाया है? GRSE, that is Garden Reach Ship Builder, Ship Builders and Engineers, deliver कर दिया है। ये लार्जेस्ट सर्वे वेसल है, ठीक है, बिल्ड किया गया है और नेवी को दे दिया गया है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. अब देखिए यहां पर, यहां पर आप देख सकते हैं, <clears throat> देखिएगा, Ministry of Defence inks contract with worth इतना crore with telecommunications, telecommunications consultant India limited for digital coast guard project. Project का नाम देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल आएगा, what is digital coast guard project, ठीक है ना। सवाल क्या है? सवाल है कि भाई ये जो है डिजिटल कोस्ट गार्ड प्रोजेक्ट क्या है, इस पे सवाल जो है वो पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये जो है एक तरह का ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें जितनी भी आपकी लॉजिस्टिक्स चीजें होती हैं, है ना, लॉजिस्टिक्स मतलब कोई चीज हमें कोई कहीं से कोई सामान भेजना है, कहीं से हमें कोई सामान मंगाना है, कोई खर्चा मतलब रनिंग कॉस्ट, ऑपरेशनल कॉस्ट जो भी होती है, वो हम उसका डेटा डिजिटाइज कर लेंगे। क्या करेंगे? डिजिटाइज कर लेंगे। So this digitisation will streamline logistical process for the ministry, saving significant resources and time.
तो बेसिकली यहाँ पर ये जो आपका डिजिटल कोस्ट गार्ड प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने किया है, चला रहा है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। तो ये किसका है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का प्रोजेक्ट है। नोट कर लीजिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का प्रोजेक्ट है। साथ में कौन है? साथ में टीसीआईएल, टीसीआईएल यानी कि टेलीकम्युनिकेशंस कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड। इनका काम क्या है? काम यह है कि मिनिस्ट्री ऑफ डेटा ने, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यह कहा है टीसीआईएल से कि भैया आप हमारा डेटा को डिजिटाइज कर लीजिए, वो डेटा जो हमारे लॉजिस्टिक प्रोसेस में यहां पर इन्वॉल्व होता है उस डेटा को आप पूरा इस हमारे डिजिटाइज कर दीजिए। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? I hope ये पॉइंट यहां पर आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया हो। ठीक है, so in alignment with the government of India strategic vision for digital armed forces, the ministry of defence has signed a contract with this company for the acquisition of digital coast guard project under the buy Indian category. ठीक है, सो आई होप ये पॉइंट यहाँ क्लियर हो गया होगा। करना क्या है? करना ये है, इससे क्या होगा, यहाँ पर सिंपली सारा डेटा जो है वो क्या हो जाएगा, डिजिटाइज हो जाएगा। सारा डेटा क्या हो जाएगा, डिजिटाइज हो जाएगा। ठीक है, I hope this point is very clear to all of you. ठीक है ना? <clears throat> ठीक है, क्लियर। और जितना भी डेटा होगा फिर उसके साथ डेटा बन जाएगा, तो हमारा एक डेटा सेंटर क्रिएट हो जाएगा। उस डेटा सेंटर में हम सारी इंफॉर्मेशन रखेंगे, तो ये हमारे लिए चीज़ों को करने का आसान तरीका हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? What is defence coast guard project, नाम से पता, what is digital coast guard project, project का क्या तात्पर्य है? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ये प्रोजेक्ट है, टेलीकम्युनिकेशंस कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेड के साथ मिलकर ये प्रोजेक्ट को कर रहे हैं। इस प्रोजेक्ट के तहत जो भी यहाँ पर लॉजिस्टिक्स चीजें हैं, लॉजिस्टिकल प्रोसेस है मिनिस्ट्री की, वो यहाँ पर सेव हो जाएंगी अगर हम डेटा को डिजिटाइज कर देंगे, ये यहाँ पर बोला गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to next. Army organises table top exercise for women officers from ASEAN. अब जरा नोट, नो, नोट करिएगा, टेबल टॉप एक्सरसाइज आपसे ऐसे ही पूछेगा, इसको बोलेंगे शॉर्ट में टीटीएक्स, प्लीज नोट कर लीजिए, इसको बोलेंगे शॉर्ट में टीटीएक्स, प्लीज नोट कर लीजिए। ठीक है, तो बेसिकली एक्सरसाइज हुई है जिसको बोला जाएगा टीटीएक्स, ये है आपकी टेबल टॉप एक्सरसाइज, नोट करिएगा टेबल टॉप एक्सरसाइज। अब ये जो एक्सरसाइज है ये किसकी है? जितने भी यहां पर आसियान नेशंस हैं, आसियान नेशंस के अंदर जो भी वुमेन ऑफिसर्स हैं, उन वुमेन ऑफिसर्स के लिए यहां पर ये एक्सरसाइज करी गई है, टेबल टॉप एक्सरसाइज। तो इसको आर्मी ने ऑर्गेनाइज किया है, ध्यान रखिएगा। एक्सरसाइज का नाम है टेबल टॉप एक्सरसाइज। ये एक्सरसाइज वुमेन ऑफिसर्स के लिए खाली, ध्यान रखिएगा, वुमेन ऑफिसर्स के लिए है, और वो ऑफिसर्स वुमेन जो आसियान के मेंबर्स हैं। तो यहां पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, who has organise this table top exercise, Indian army ने इसको ऑर्गेनाइज किया हुआ है। पहली इंपॉर्टेंट डेटा जो आपको नोट कर लेना है। उसके अलावा एक्सरसाइज का नाम क्या हो गया? एक्सरसाइज का नाम है टेबल टॉप एक्सरसाइज, ये वेरी इंपॉर्टेंट हो गया। ये सिर्फ वुमेन ऑफिसर्स के लिए वो इंपॉर्टेंट हो गया। और ऐसा नहीं कि इंडिया की वुमेन ऑफिसर्स, आसियान कंट्रीज के जो वुमेन ऑफिसर्स हैं उनके लिए यहां पर ये एक्सरसाइज जो है वो हो रही है। ठीक है, लॉजिस्टिक प्रोसेस क्या होता है, रिया ये, ये पूछ रहे हैं, लॉजिस्टिक मतलब क्या होता है कि जब भी कोई चीज आप फॉर एग्जांपल अगर हम कोई इवेंट कंडक्ट कर रहे हैं, ठीक है, अब कहीं से मान लीजिए कोई सामान है जो एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो उसका लॉजिस्टिक कॉस्ट लगता है, राइट। कोई ट्रक वाला है वो अपना सामान पैसा लेगा, है ना, this these are the logistic cost, है ना। कोई इवेंट करा रहा है वहां पर चेयर चाहिए, कुछ चाहिए, तो वो सारी कॉस्ट जो है जो लगती है कोई एक चीज को करने के लिए, वो उसका डेटा यहाँ पर सब चीजें हम डिजिटाइज करेंगे तो आसानी हो सकती है, ठीक है, ये चीज है, क्लियर है। What is what what are ASEAN countries? देखो what is ASEAN? ASEAN का फुल फॉर्म आई होप सबको पता होगा। ASEAN stands for association association of South East Asian Nations, South East Asian Nations, please note, ठीक है ना। अब ये वो नेशंस हैं जो साउथ ईस्ट के हैं, साउथ ईस्ट एशिया के नेशंस, है ना, उनका मिला के एक ग्रुप है जिसको हम बोलते हैं ASEAN, association of South East Asian Nations, clear है। तो उन सारे नेशंस के अंदर जो वुमेन ऑफिसर्स हैं उनके लिए ये table top exercise Indian army ने कंडक्ट कराई है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next, very very important. अब जरा देखिएगा, यहां पर एक शिप है दोस्तों जिसका नाम है आईएनएस सुमेधा, ठीक है ना। मैं सारी न्यूज आईएनएस सुमेधा की एक जगह लेके आ गया हूं, यानी आईएनएस सुमेधा साल में कई बार न्यूज में रही। जैसे मैं आपको दिखाऊं, एक आर्टिकल यहां पर आप देख रहे हो that is of tenth December 2023, है ना। फिर आप यहां का आर्टिकल देख रहे हो बिजनेस स्टैंडर्ड का, ये आर्टिकल नवंबर 2023 का है, ठीक है ना। इसके बाद आप ये आर्टिकल देखो, ये आर्टिकल सितंबर 2023 का है। तो मैं आपको एक आर्टिकल लेके आया सितंबर का, एक आर्टिकल लेके आया नवंबर का, एक, एक आर्टिकल लेके आया दिसंबर का। लेकिन सारे ही आर्टिकल में दोस्तों अगर आप गौर से देखोगे तो यहां पर जो सुमेधा शिप है वो कई हमेशा न्यूज में रही, आईएनएस सुमेधा, आईएनएस सुमेधा, और इसके अलावा भी देखिए यहां पर आईएनएस सुमेधा। तो मतलब ये जो सुमेधा है आईएनएस सुमेधा, ये काफी न्यूज में रही साल भर। और ये न्यूज में क्यों रही वो बताता हूं। एक्चुअली ये जो शिप है आईएनएस सुमेधा, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट की तरफ भेजी गई, डिप्लॉय किया गया, इसको बोलते हैं फार लॉन्ग डिस्टेंस डिप्लॉयमेंट किया गया इसका, ठीक है। अब ये जो शिप है वो अलग अलग अफ्रीकन कंट्रीज के पोर्ट पे जाके रुकी, ठीक है। और एक बात और आप समझ सकते हैं कि वही जगह कंट्रीज में जा पाएगी जो कोस्टल एरियाज में होंगे, है ना, अफ्रीका कॉन्टिनेंट के कोस्टल एरियाज में। तो जैसे आप देखिए यहां पर ये न्यूज आई सबसे पहले, इंडियन नेवल शिप जिसका फुल शॉर्ट फॉर्म होता है आईएनएस, तो INS Sumedha makes maiden voyage to Kenya's port Lamu to strengthen ties. तो बेसिकली ये जो शिप है हमारी आईएनएस सुमेधा, सॉरी ये हमारी जो शिप है, ये जो हमारी शिप है आईएनएस सुमेधा, ये सबसे पहले कहां पहुंचती है? ये सबसे पहले आप देखोगे तो ये पहुंचती है कहां पर? ये पहुंचती है, if you see here participation of Indian air force, ये तो ठीक है छोड़ दीजिए आगे। हाँ, uh, सबसे पहले इंडियन नेवी की शिप जो है आईएनएस सुमेधा, ये पहुंची इन इजिप्ट, कहां पहुंची? इजिप्ट। सात दिसंबर, सात सितंबर का ये आर्टिकल है। सबसे पहले पहुंची इजिप्ट और इजिप्ट में पहुंच के इसने पार्टिसिपेट किया था in exercise bright star 2023। Please note कर लीजिए, यहां पर दो तरीके की इंफॉर्मेशन है दोस्तों। पहली इंफॉर्मेशन है कि ब्राइट स्टार 23 किस कंट्री में होल्ड हेल्ड करी गई थी, तो आपके लिए ये इंफॉर्मेशन बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है कि एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 ये दोस्तों इजिप्ट में होती है। पहला चीज तो ये नोट कर लीजिए। अब एक बात समझ में आ गया कि ये एक्सरसाइज अगर ब्राइट स्टार है तो ये एक्सरसाइज जो है ना, ये एक मल्टीनेशनल ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज है। ये एक multinational tri services military exercise है। जब ट्राई सर्विसेज बोल रहे हैं इसका मतलब उसमें आर्मी भी होगा, उसमें एयरफोर्स ने पार्टिसिपेट किया होगा, उसने नेवी में, उसमें नेवी में नहीं किया होगा, राइट। तो basically what is bright star 23, very very important, note कर लीजिए यहां पर। ब्राइट स्टार 23 क्या है? ब्राइट एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 एक multinational tri services military exercise है, ठीक है। और इसमें इंडिया की ये जो आईएनएस सुमेधा है ये पार्टिसिपेट करती है, ठीक है। ऐसे आपको याद रहेगा क्योंकि आईएनएस सुमेधा कई जगह गई, तो इंडियन नेवी की शिप आईएनएस सुमेधा ने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेट किया। पहली इंफॉर्मेशन ये क्लियर हो गई। दूसरी इंफॉर्मेशन ये क्लियर हो गई कि एक्सरसाइज ब्राइट स्टार कहां पर हुई दोस्तों, वो इजिप्ट में हुई। फिर उसके बाद तीसरी इंफॉर्मेशन कि ये जो एक्सरसाइज है वो है क्या दोस्तों, ये मल्टीनेशनल, मल्टीनेशनल का मतलब क्या हो गया, कई सारे नेशंस इसमें पार्टिसिपेट किए। ऐसा नहीं है कि बायलैटरल है, सिर्फ दो कंट्रीज के बीच में हो, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, दो कंट्रीज के बीच में हो ऐसा नहीं है। ये मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है, है ना, यानी कि कई सारे कंट्रीज इसमें है। इसके अलावा क्या ये आर्म्ड फोर्सेस की एक्सरसाइज है? नहीं। सॉरी, क्या ये मिलिट्री आर्मी की एक्सरसाइज है? नहीं। क्या ये सिर्फ एयरफोर्स एक्सरसाइज है? नहीं। क्या ये सिर्फ नेवी की एक्सरसाइज है? नहीं। ये ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइज है, यानी कि इसमें जो भी नेशंस पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसमें उन कंट्रीज के तीनों सर्विसेज पार्टिसिपेट करेंगे। तो इंडिया की नेवल की तरफ से आप देख रहे हो कि आईएनएस सुमेधा ने पार्टिसिपेट किया। लेकिन दोस्तों एक आर्टिकल आपको यहां भी दिख रहा है, 27 अगस्त का आर्टिकल है और यहां लिखा हुआ है participation of the Indian air force. Indian air force ने भी पार्टिसिपेट किया in exercise bright star 23 at the base Cairo air base. तो दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि इंडियन एयरफोर्स ने भी, हमने कहा ना ट्राई सर्विसेज, ट्राई सर्विसेज मतलब क्या हो गया कि इसके अंदर आर्मी भी होगा, है ना, इसके अंदर नेवी भी होगा और इसके अंदर एयरफोर्स भी होगा। तो देखिए इंडिया का नेवी की तरफ से तो कौन है, आईएनएस सुमेधा न्यूज में आया। ऐसे ही इंडिया एयरफोर्स की, इंडिया ने एयरफोर्स, इंडिया के एयरफोर्स ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो आपको यहां से ब्राइट स्टार 23 के बारे में क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। ब्राइट स्टार 23 कहां पर हुआ? इजिप्ट में हुआ, नोट कर लीजिएगा। आईएनएस सुमेधा वहां पर पार्टिसिपेट करती है। आईएनएस सुमेधा का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार जो है, कई बार वो न्यूज में आएगी। Yes Gunjan Chauhan obviously help for CDS, ठीक है ना। अब आगे देखिए वापस आते हैं, ये नोट कर लिया हो, ठीक है। अब इसमें कितने कंट्रीज हैं वो भी नोट कर लीजिए। इस पूरे एक्सरसाइज में ब्राइट स्टार 23 में 34 कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं, 34 कंट्रीज जो है वो पार्टिसिपेट करती हैं। और ये this makes it the largest This makes it the largest joint exercise, military exercise. ये लार्जेस्ट जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई है दोस्तों, जो कि आपकी कंडक्ट कराई जाती है in the Middle East, in the Middle East, in the Middle East and North African region, in the Middle East and North African region. तो आपसे एग्जामिनेशन के अंदर जो पूछा जाएगा बस इतना कि ब्राइट स्टार 23 कहां पर हुआ, इजिप्ट में हुआ, ये इतना आपको यहां पर नोट कर लेना है। क्लियर है? चलिए अब इसके बाद देखिए ये जो आईएनएस सुमेधा है, है ना, ये न्यूज थी कब की, 7 सितंबर की। ये न्यूज कब की है, 27 अगस्त, 7 सितंबर की न्यूज है। ये न्यूज है नवंबर की। अब देखिए Indian Navy deploys INS Sumedha in Mozambique to boost the interoperability, यानी कि यही आईएनएस सुमेधा मोजाम्बिक पहुंची। फिर उसके बाद यही Indian INS Sumedha makes maiden voyage. अब देखो ये पहली बार गई है इसीलिए इंपॉर्टेंट है। मेडन वॉयेज टू कीनिया का पोर्ट, क्या नाम है उसका, पोर्ट लामू, पोर्ट लामू पे पहुंची है। और ये क्या था, the port call. What is port call? Port call basically क्या होता है कि जब कोई शिप कहीं पर जाके हॉल्ट करती है, रुकती है, है ना, चीजों को अ, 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 ड-, मतलब, अ, उतारती है, अनलोड करती है, है ना, चीजें होती हैं, तो बेसिकली पोर्ट कॉलिंग थी यहाँ पर ये। और पहली बार ऐसा हुआ है यहाँ पर ये गई है। तो बेसिकली आपको जो आईएनएस सुमेधा को लेकर दिमाग में होना चाहिए कि आईएनएस सुमेधा को अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे डिप्लॉयमेंट किया गया है और वो अलग-अलग नेशंस को, जो कोस्टल नेशंस होंगे वहां जाके विजिट कर रही है। जैसे यहाँ पर उसने कीनिया को विजिट किया, मोजाम्बिक को देखिए यहाँ पर विजिट किया, है ना, वैसे यहाँ पर आपने देखा उसने इजिप्ट को यहाँ पर विजिट किया और इजिप्ट में विजिट किया तो ब्राइट स्टार 23 को अटेंड किया। क्लियर हो गया बात, ये बात क्लियर हो गया। नोट्स कहाँ मिलेंगे? नोट्स इसके पीडब्ल्यू के मोबाइल ऐप पर मिल जाएंगे और मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, जो मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पर लिंक लगाया था स्टार्टिंग ऑफ द लेक्चर में। क्लियर? यहां तक क्लियर है? बढ़े आगे, चलिए <clears throat> moving on to the next, आगे आ जाइए। Biannual exercise Prasthan held in the western offshore development area of Mumbai. Please note कर लीजिएगा। एक्सरसाइज का नाम क्या है? एक्सरसाइज का नाम है प्रस्थान। प्लीज नोट, एक्सरसाइज का नाम है Prasthan, please note, very important. Exercise का नाम है प्रस्थान, प्लीज नोट कर लीजिएगा। <clears throat> कहां पर हुई है? Off coast Mumbai, off Mumbai coast, off Mumbai coast, please note. बनाने कैसे हैं सर नोट? सब कुछ लिखना है क्या? रोहित कश्यप सब कुछ नहीं लिखना होगा ऑब्वियसली, आपको समझ में आ रहा होगा सवाल किस चीज पर आएगा, वो मैं आपको बताता चल रहा हूं। अब सवाल आएगा एक्सरसाइज प्रस्थान, और एक्सरसाइज प्रस्थान कहां पर हुई, बस आपको इतना नोट करना है, मुंबई कोस्ट पे। क्लियर है? नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए।
ठीक है। <clears throat> अब देखो यार, ये जो एक्सरसाइज है ना, ये एक्सरसाइज एवरी सिक्स मंथ्स होती है, ये बाई इन एनुअल है ना, एवरी सिक्स मंथ्स यहां पर ये होगी। और इस एक्सरसाइज का ऑब्जेक्टिव क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। What is the objective of this exercise? Objective ये है कि जो ऑफशोर्स हमारे कंट्री के ऑफशोर में जाके, मतलब समुद्र से हम अपने शोर से थोड़ा दूर जाएंगे पानी की तरफ, समुद्र की तरफ, तो ऑयल प्रोडक्शन होता है। और ऑयल प्रोडक्शन के दौरान या फिर उस दौरान किसी भी तरह की मिसहैपनिंग होती है, तो उस वक्त की एक्सरसाइज है कैसे वहां पर Indian navy and others defence forces जो है वो कैसे यहाँ पर चीज़ों की प्रोटेक्शन में आएंगे, या फिर कुछ अगर होता है कैसे उसको मैनेज किया जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर यही लिखा हुआ है, the exercise, the current exercise, एक मिनट देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जी, यस ये देखिए, ये लिखा है टू एड्रेस वेरियस कंटिजेंसीज, कुछ भी हो सकता है that may arise in the oil production platforms. तो हमारे जो इंडिया के कोस्ट पे जो ऑयल प्रोडक्शन प्लेटफॉर्म्स हैं, यानी कि जो ऑयल जहां पर प्रोड्यूस हो रहा है, उन ऑयल प्रोडक्शन प्लेटफॉर्म्स में कोई भी प्रकार की अगर कंटिजेंसी आ जाती है, कंटिजेंसी मतलब किसी प्रकार का कोई इवेंट हो जाता है, कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है, है ना, कुछ भी तरह की कंटिजेंसी आई, उस कंटिजेंसी को हैंडल करने के लिए कैसे हैंडल किया जाएगा, उसके लिए यहां पर ये एक्सरसाइज प्रस्थान जो है वो करी गई, एक्सरसाइज प्रस्थान जो है वो करी गई। और ये जो एक्सरसाइज है ये एक बाय एनुअल इवेंट है, यानी कि एवरी सिक्स मंथ्स आपको देखने को मिलेगा। साल में बोलूं एवरी सिक्स मंथ, या मैं बोलूं एवरी साल में दो बार होते हुए दिखेगा। प्लीज नोट कर लीजिए। फोन स्विच ऑफ करा हुआ है। defence wallah का एक ऑफिशियल नंबर भी है दोस्त, अगर आपके पास वो नहीं है तो वो आपको मिल जाएगा, है ना। मैं लास्ट में कोशिश करूंगा कि आपको देके चल रहा हूँ, defence wallah का ऑफिशियल नंबर है, ठीक है, उस पर आप हमेशा बात कर सकते हैं। चलिए <clears throat> आगे आ जाइए, नोट कर लिया, note it down, note it down. Exercise क्या होता है? एक्सरसाइज का मतलब ये होता है दोस्त, जैसे मान लीजिए कभी कोई कंटिजेंसी हो जाती है, जैसे मान लीजिए मैं एक्सरसाइज बोलूंगा, एक्सरसाइज फॉर एग्जांपल दो कंट्रीज मिलके करते हैं, तो एक्सरसाइज का मतलब क्या होता है कि जिस प्रकार से आप डेली एक्सरसाइज करते हो ताकि आपकी बॉडी फिट बनी रहे, है ना, आप डेली एक्सरसाइज करते हो कि कल को जब बुढ़ापा आएगा तो आप फिट रहो, वैसे ही यहाँ पर ही समझ लीजिए एक्सरसाइज का मतलब ये है, भाई आप एक्सरसाइज मतलब कोई चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे हो, है ना, चैप्टर खत्म होता है तो कहते हैं ना एक्सरसाइज लगा लो, तो एक्सरसाइज का मतलब क्या है, ये चैप्टर पढ़ा, अब उसे सवाल लगा के देखो कर पा रहे हो कि नहीं, है ना, एक्सरसाइज। वैसे सिमिलरली मान लीजिए कभी ऑयल कंटिजेंसी प्लेटफॉर्म से कोई कंटिजेंसी हो जाए, कोई इवेंट हो जाए, कोई हैपनिंग हो जाए, कोई मिसहैपनिंग हो जाए, तो उस वक्त कैसे हमारे डिफेंस फोर्सेस हेल्प कर पाएंगी, उसके लिए पहले से एक्सरसाइज करके हम रेडी होते हैं। तो एक्सरसाइज जब होती है तो basically we are preparing our self, हम अपने आप को तैयार कर रहे हैं उस टाइम के लिए कि अगर वो इवेंट एक्चुअली हो गया तब कैसे हम बिहेव करेंगे। मान लीजिए अभी तो कोई इवेंट नहीं हो रहा है, कोई ऑयल प्लेटफॉर्म पे कोई कंटिजेंसी नहीं हुई, मान लीजिए ऑयल स्पिलिंग हो गई, मान लीजिए ऑयल कुछ ब्लास्ट हो गया, है ना, कभी कुछ हो गया, तो हम कैसे लोगों को रेस्क्यू करेंगे, कैसे बचाएंगे, तो वो सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर एक्सरसाइज करी जाती है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. आ जाइए, सिर्फ आपको इसमें क्या याद रखना है, इसमें याद रखना है कि इंडिया और वियतनाम के बीच की यहाँ जो एक्सरसाइज है वो क्या नाम है उसका, प्लीज नोट कर लीजिएगा, उसका नाम है विनबैक्स। प्लीज नोट करिएगा, उसका नाम है विनबैक्स, विनबैक्स 23, ठीक है, 2023 में हुई है विनबैक्स 23। और ये कहां पर हुई है, ये हनोई में हुई है, प्लीज नोट, कहां पर हुई है, हनोई में। इंडिया वियतनाम की एक्सरसाइज कहां पर हुई है, हनोई में हुई है, नोट कर लीजिए। क्लियर है, क्लियर है। एनडीए टू का बैच बता दो, एनडीए टू का बैच लाइव है, ऑलरेडी लाइव है, पीडब्ल्यू ऐप पे जाके देखिए, बैच इज ऑलरेडी लाइव, है ना। स्टार्ट होगी class after your NDA one is over. But एक मैंने बताया ना, एक शौर्या का मॉर्निंग बैच भी आएगा, लेकिन वो मॉर्निंग बैच वही लोग पढ़ सकते हैं जिनको स्कूल नहीं जाना होगा, या वो लोग जा सकते हैं जो जो ट्वेल्थ पास आउट कर, कर चुके होंगे, राइट। पर वो जो मॉर्निंग बैच है वो थोड़ा जल्दी शुरू हो जाएगा, अप्रैल फर्स्ट वीक में, अप्रैल के वीक में, राइट। लेकिन जो शौर्या बैच है वो आपका ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल होने के बाद शुरू होगा। तो ये आप डिसाइड कर लीजिएगा आपको किसमें पढ़ना है। क्लियर है? वियतनाम में ही है हनोई भाई, वियतनाम में ही है, प्लीज नोट कर लीजिए। चलिए नोट कर लिया गया, आगे आ जाइए नेक्स्ट। देखिए यहां पर रक, रा, राक्ष, रक्षा राज्य मंत्री flags in mission Antarctic team from Himalaya mountaineering institute. अब देखिए सुनिए क्या हुआ है, एक मिनट देके पहले सुन लीजिए। देखिए एक इंस्टीट्यूट है जिसका क्या नाम है, जिसका नाम है हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट, ठीक है ना। एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट। अब ये जो इंस्टीट्यूट है इसके यहाँ पर कुछ ट्रैकर्स थे, इसकी यहाँ पर एक टीम है, इसकी यहाँ पर एक टीम है, वही टीम जिसने एंटार्क्टिक मिशन किया था, एक टीम जिसने एंटार्क्टिक मिशन किया था, यानी कि वो एंटार्क्टिका पे मिशन पे गए थे। इन लोगों ने अभी यहाँ पर क्या किया, ट्रैकिंग करी, और ट्रैकिंग करके जब ये गए हैं पहाड़ पे ऊपर, बताता हूँ उस पहाड़ का नाम, वहां पर इंडियन फ्लैग को हॉइस्ट किया है। वो इतना बड़ा इंडियन फ्लैग था कि उसका नाम फिर आप रिकॉर्ड में आ गया। ये आप देखिए ये चित्र इस प्रकार से कुछ जो है उसको फ्लैग को हॉइस्ट किया गया है। Now let me tell you यहाँ पर क्या हुआ है। देखिए हुआ ये है कि यहाँ पर तीन ट्रेकर्स थे, टीम ऑफ थ्री ट्रेकर्स। ये ट्रेकर्स जो हैं वो एक्चुअली मिशन एंटार्क्टिक के अंदर भी थे, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। और ये हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट जो आपका दार्जिलिंग में है, जो आपका दार्जिलिंग में है, उसके ये मेंबर्स हैं, उसके ये मेंबर्स हैं, ठीक है। अब हुआ क्या, इस टीम ने जो ट्रैकिंग करके गई उसने क्या किया, उसने एक नेशनल फ्लैग को हॉइस्ट किया और वो नेशनल फ्लैग का अगर आप देखोगे तो वो साढ़े सात हजार स्क्वायर फीट का था और उसका वजन पचहत्तर किलो का था। इतना हैवी फ्लैग और इतना बड़ा फ्लैग, नेशनल फ्लैग, उसको यहां पर हॉइस्ट किया है। ध्यान रखिएगा, hoisted, this team has hoisted it, ठीक है, including atop Mount Rehonoc in Sikkim Himalayas, ठीक है, इतनी हाइट पर जाके at an altitude of five five hundred feet, सोलह हजार पांच सौ फीट। तो बेसिकली जो आपको ध्यान रखना है कि माउंट, ये भी आपसे पूछ सकता है, माउंट रेहनॉक, माउंट रेहनॉक ये आपका सिक्किम हिमालयाज में लाई करता है। और इन ट्रेकर्स ने, ये जो ट्रेकर्स हैं, ये जो ट्रेकर्स हैं, ये ट्रेकर्स बिलोंग करते हैं, ये ट्रेकर्स बिलोंग करते हैं किसको, इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट को। और ये वही लोग हैं जिन्होंने मिशन अंटार्कटिक भी पूरा किया था, ठीक है। ये लोग जाते हैं और हमारा जो नेशनल फ्लैग है तिरंगा, हमारे तिरंगा को ये लोग हॉइस्ट करते हैं। कहां पर, इस पर्टिकुलर माउंट रेहनॉक पे। प्लीज नोट कर लीजिए, सिक्किम हिमालयाज में है ये। और ये जो करते हैं नेशनल फ्लैग, आप जो है जान रहे हैं, ये 75 केजीज इन वेट है और 7500 स्क्वायर फीट का इसका मतलब इसका डायमेंशन है। प्लीज नोट कर लीजिए, ठीक है। Sir this is not important for NDA perspective. Mantra, UPSC का एग्जाम है, कोशिश करो कि इस तरह से प्रेडिक्शन मत करो, है ना। सिंपल सवाल जो उसमें पूछ सकता है वो यही होगा। आपको लग रहा है कि ये current affairs के अंदर है, है ना, आप इतना ही सोचोगे, लेकिन मुझे लग रहा है माउंट रेहनॉक पूछ सकता है ज्योग्राफी के अंदर। माउंट रेहनॉक पूछ सकता है ज्योग्राफी के अंदर, it was recently in news. ऐसे ही पूछेगा, Mount Rhenock recently in seen in news is located in which state. बस वहां पर सवाल आप घूम जाओगे, जम्मू कश्मीर, हिमाचल, अरुणाचल, सिक्किम, और सिक्किम मार्क नहीं करोगे, ठीक है। तो मैं जो पढ़ा रहा हूं वो सिर्फ इस तरह से एंगल से नहीं होगा कि current affairs के अंदर ये ज्योग्राफी का स्टैटिक क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है ना, क्लियर है। तो यहां पर नोट कर लीजिए। ऐसे मत सोचो ये अगस्त का है, ये देखो डेट लिखी हुई है तेरह दिसंबर दो हज़ार तेईस, ये देखो दिसंबर की डेट लिखी हुई है, क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है यहाँ पर बात? तो इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये तो खाली एक बात हो गई, इसके अलावा यहाँ पर और भी चीजें लिखी हैं, वो ये the team also displayed the tricolour over the Mount Vinson peak which is the highest peak of South Pole. जब ये एंटार्क्टिक के मिशन पे गए थे, ठीक है, तो वहाँ पर आप देखोगे कि इन्होंने साउथ पोल पे भी इस टीम ने क्या किया था, डिस्प्ले किया था ट्राई कलर को। बट अभी जो है ये जो ट्रैकर्स हैं वो हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट दार्जिलिंग के हैं और ये लोग ट्रैक करके गए, इन्होंने माउंट रेनॉक सिक्किम हिमालयाज में नेशनल फ्लैग को होइस्ट किया। 75 किलो का ये फ्लैग, 7500 स्क्वायर फीट इसका डायमेंशंस। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. आगे आइए। अब देखिए, Indian Navy to reinduct ship gifted to D gifted and decommission by Maldives. अब इंडिया ने, आपको पता है इंडिया और मालदीव्स के बीच में अभी काफी ज्यादा पॉलिटिकल रो हुआ जब प्राइम मिनिस्टर की जो फोटोज गई थी टेलीग्राम उस पर ट्विटर पे, है ना, जहाँ पर प्राइम मिनिस्टर ने लक्षद्वीप की फोटो डाली थी, राइट, तो उस पर मालदीव्स के कुछ मिनिस्टर्स ने कमेंट किया था, है ना, कमेंट किया था and that became a very big political row. तो उसके बाद काफी कुछ इंसिडेंट्स देखने को मिले। हुआ ये कि इंडिया ने पहले क्या किया था, इंडिया ने मालदीव्स को एक शिप गिफ्ट करी थी, इंडिया ने मालदीव्स को एक शिप जो है वो गिफ्ट करी थी और ये शिप जो है अब वापस इंडिया आई है, तो इसको, इसको इंडिया ने क्या कर लिया है, दोबारा से ले लिया है नाम चेंज करके। देखो जब ये इंडिया से, जब इंडिया में थी ये शिप पहले, तो इसका नाम था आईएनएस तिलाछंग, तिलांछंग, ठीक है ना, आईएनएस तिलांछंग, ये आपको याद नहीं करना है। जब ये मालदीव्स पहुँची तो मालदीव्स वालों ने इसका नाम रख दिया था हुरावे, ठीक है, और ये अभी मई 2023 तक वहाँ पर थी, लेकिन उसके बाद अभी ये इंडिया वापस आई है तो इंडिया में इसका नाम रखा गया है आईएनएस तारमुगली। इंपॉर्टेंट है, आपसे आईएनएस तारमुगली करके पूछ सकता है। तो ये जो शिप है, Indian Navy to reinduct a ship, ship का नाम क्या है यहां पर, INS Tarmugli. Please important note कर लीजिए, इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए, आईएनएस तारमुगली, प्लीज इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए, ठीक है ना, आईएनएस तारमुगली प्लीज इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए, ठीक है। ये सब याद नहीं करना है, आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूं, थोड़ा सा आपको दिमाग में समझ में आसानी हो जाती है। एंड ये क्या है, ये ओल्ड पुरानी फास्ट अटैक क्राफ्ट है, ठीक है। तो क्या है क्या ये, ये एक्चुअली एक ओल्ड पुरानी फास्ट अटैक क्राफ्ट है। नाम क्या है, आईएनएस तारमुगली। इसको मालदीव से अपन ने वापस ले लिया, इसको डिकमीशन कर दिया उन्होंने, हमारे पास वापस आ गई, ठीक है। और अभी मतलब ये हमारे पास इनफैक्ट पहले ही वापस आ गई थी, नॉट अभी, वापस पहले ही आ गई थी, ठीक है। तो आप ये देखेंगे दिसंबर 13 की न्यूज है, ठीक है। चलिए अब इस शिप की खास बात भी यही है कि ये तारमुगली शिप है, ये दो नेशंस के अंदर सर्व कर चुकी है, है ना, under the flag of two nations, right, under the flag of two nations, Under the flag of two nations. Clear है, नोट कर लिया गया। चलिए आगे आ जाइए, नेक्स्ट आगे आइए। देखिए अगला जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है and that is Samar defence air defence system. चलिए देखिए जरा what is this Samar air defence system. देखिए एयरफोर्स ने क्या किया है, एयरफोर्स ने, या इंडिया टुडे का आर्टिकल है, air force carries out successful trials of Samar air defence system. I am sorry, Shaurya वालों को नोट करना है, नोट कर लो शौर्य वालों, कोई दिक्कत नहीं है, नोट करने में कोई बुराई नहीं है, आपको इजीली याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एयरफोर्स ने क्या किया है, इंडियन एयरफोर्स, उसने सक्सेसफुल ट्रायल किए हैं summer, Samar air defence system के। अब बेसिकली सवा-, सवाल ये है कि what is this Samar air defence system है क्या ये, है ना। अभी जो कि ट्रायल हुए हैं, अभी इंडक्शन ऐसे नहीं, ट्रायल हुए हैं अभी तो, तो ट्रायल्स पूरे हो गए, बट ये न्यूज मेकर हो गया, है ना। अब इंपॉर्टेंट है कि समर एयर डिफेंस सिस्टम है क्या। Samar stands for surface to air missile for assured retaliation. तो दो चीजें क्लियर हो गई। ये जो एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, नाम से पता चल रहा है कि अगर कोई दुश्मन हमारे ऊपर अटैक कर रहा होगा, है ना, कोई मिसाइल हमारे ऊपर दाग रहा है मान लीजिए, तो ये एक एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है। हम इस Samar air defence missile system से हम यहां पर अपना मिसाइल दाग कर इस दुश्मन के हथियार को खत्म कर सकते हैं, ठीक है। और इसीलिए ये एक सरफेस से मार करने वाला air missile surface to air मार करता है। तो एक तो ये चीज क्लियर हो गई कि ये सरफेस टू एयर काम करेगा, ठीक है। और ये हमारा मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, तो बेसिकली दुश्मन के जो आते अटैक्स को रोकने का काम ये करेगा, ठीक है। तो what is basically, what is Samar? Samar is basically an air defence missile system, ठीक है ना। एग्जामिनेशन में अगर आएगा कि Samar recently in seen in news है क्या समर, तो भाई समर क्या है, समर क्या है? समर कोई प्रकार का मौसम नहीं है भाई, समर है एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम। ध्यान रखना ये एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, प्लीज नोट कर लिया जाए। एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, प्लीज नोट कर लिया जाए, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना, क्लियर है, ठीक है, ठीक है। चलिए अब ये जो आप देख रहे हैं ये कहां से किया गया, ये जो टेस्ट है ये कहां से किया गया, ये किया गया था बेसिकली देखिए यहां पर Surya Lanka air force station, Sri Lanka नहीं है, सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन जो कि आपका आंध्र प्रदेश में है। तो ये कब किया गया? ये तब किया गया जब एक एक्सरसाइज थी जिसका नाम है, प्लीज नोट करिएगा, एक्सरसाइज का नाम है अस्त्रा शक्ति।
एक एक्सरसाइज है अस्त्रा शक्ति। तो एक्सरसाइज अस्त्रा शक्ति जब हो रही थी, उस एक्सरसाइज अस्त्रा शक्ति में ये टेस्ट फायरिंग करी गई है। प्लीज नोट कर लीजिएगा, ये जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज का नाम है अस्त्र शक्ति। तो ये तो ये पूछ सकता है कि अस्त्र शक्ति कहां पर हुई है, तो अस्त्र शक्ति जो है वो दोस्त आंध्र प्रदेश में हुई है, पहला तो ये ध्यान रखिएगा। तो एक्सरसाइज जो है अस्त्र शक्ति, इस एक्सरसाइज में एयरफोर्स ने एयरफोर्स ने इस समर एयर डिफेंस को, मिसाइल सिस्टम को ट्रायल किए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है ना, ठीक है। तो Samar system was a part of the Astra Shakti exercise in the Suryalanka Air Force Station for the first time and it successfully achieved firing trials objectives in different engagement scenarios, ठीक है। अब ये जो आपका सिस्टम है समर सिस्टम, इसके अंदर आप देखोगे तो it can engage aerial threats, हवा में आते थ्रेट्स को एंगेज कर सकता है with missile operating at a speed range of 2 to 2.5 Mach. जो इस समर एयर डिफेंस सिस्टम से मिसाइल दागी जाएगी वो मिसाइल इस पर्टिकुलर स्पीड में जा सकती है, इसको रटने की जरूरत नहीं है, एग्जाम में नहीं पूछेगा। Samar system consist of a twin turret, ध्यान रखना इसमें आपको मिलेंगे ट्विन टरेट। अब ट्विन टरेट का मतलब क्या है कि मान लीजिए समर सिस्टम कैसा होगा, एक ट्रक पे लदा हुआ तो उसमें दो मिसाइल्स दागने वाले हाथ होंगे, ठीक है ना, यहां से मिसाइल निकलेगी यहां से, तो इट हैज ट्विन टरेट्स, ठीक है ना। Launch platform with the capability of launching two missiles single and a salvo mode depending upon the threat scenario. Salvo mode मतलब समझ रहे हो कि भाई back to back without any halt आप मिसाइल फायर करते जा रहे हो, ठीक है। तो ये समर सिस्टम, समर जो एयर डिफेंस सिस्टम है, बहुत ही बेहतरीन सिस्टम है। इंडियन एयरफोर्स ने उसको ट्रायल कर लिया है। एक्सरसाइज जब हो रही थी अस्त्र शक्ति, उसमें ट्राई किया गया था। ये एक्सरसाइज आंध्र प्रदेश में हुई, क्यों? क्योंकि ये जो टेस्ट फायरिंग हुई है वो आपकी सूर्यलंका एयरफोर्स स्टेशन जो कि आंध्र प्रदेश में है वहां से हुई है। I hope this point is now clear to everyone. I hope this point is now crystal clear to everyone. हाँ, सीडीएस के लिए देख सकते हैं, बिल्कुल देख सकते हैं। I hope this point is clear to everyone. Clear हो गया। यहां पर नोट क्या क्या करना है सर, देख लीजिए। पहली चीज तो आपको जो नोट करनी है वो आपने नोट कर ली होगी समर को लेकर। समर क्या है, इसका फुल फॉर्म आप लिख लीजिएगा, पहले चीज तो मैं लिख नहीं रहा हूं, आप लिख लीजिएगा। फिर दूसरा पॉइंट लिख लीजिए कि ये एक एयर डिफेंस सिस्टम है, ठीक है ना, ये एक एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम है, ठीक है। फिर उसके बाद जो इसमें इंपॉर्टेंट है वो ये इंपॉर्टेंट है कि ये, ये सरफेस टू एयर का सिस्टम है, सरफेस टू एयर सिस्टम है, ठीक है ना। ये जो समर सिस्टम है इसको इंडियन एयरफोर्स ने टेस्ट फायर किया है, ठीक है ना। इंडियन, इंडियन एयरफोर्स ने इसके ट्रायल्स किए हैं। ये ट्रायल्स कहां पर हुए हैं वो नोट कर लीजिएगा, तो वो आपका मिलेगा सूर्यलंका, सूर्यलंका। अब आपको इसका एयरबेस याद, याद नहीं करना है, आपको याद रखना है कि ये हुए हैं आंध्र प्रदेश से, ठीक है, बस आपकी नॉलेज के लिए, याद भी नहीं करना है इनफैक्ट। ठीक है, आपको इसमें जो याद रखना है वो ये कि ये टेस्ट टेस्ट किया गया है इन दी अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज, इन दी अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज, प्लीज नोट कर लीजिए, तो आपको ये भी क्लियर हो जाएगा कि अस्त्र शक्ति क्या है। क्लियर? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है भाई सीडीएस 1 2024 के लिए। Ritisha Venkataraman, it is very very equally important because जो डिफेंस अपडेट्स हो रहे हैं वो सारे आपके एनडीए, सीडीएस, एफकैट, एनीथिंग के लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, India's Akash missile engagement engages 4 targets at once. अब देखो यहां पर फिर से समझ लीजिए इंपॉर्टेंट क्या क्या है। देखिए हुआ क्या है कि इंडिया का जो आकाश मिसाइल है, इंडिया की जो आकाश मिसाइल है वो एक बार में 4 टारगेट्स को इंगेज कर सकती है एट 25 किलोमीटर। ऐसा पहली बार हुआ है 17-18 सालों में। ऐसा नहीं बोलना है, आपको याद रखना है कि ऐसा पहली बार हुआ है जब आकाश मिसाइल इंडिया की एक बार में 4 टारगेट्स को एक बार में हिट कर रही है। वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज नोट कर लिया जाए। As you can see here कि आपकी यहां पर अगर डिप्लॉयड है ये, तो यहां से अगर आपके अलग-अलग ये एनिमी आ रहे हैं, ये आ रहा है आपका, ये एनिमी एक आ रहा है, ये एनिमी आ रहा है, ये एनिमी है, ये एनिमी है, तो भाई ये सारे एनिमी जो है ध्वस्त हो जाएंगे, खत्म कर दिए जाएंगे। ठीक है ना, यहाँ पर कहीं आके खत्म हो जाएंगे। ऐसा करने वाला इंडिया जो है वो पहला कंट्री बन चुका है। ठीक है, so India becomes the first country to have such a capability using a single firing unit. एक फायरिंग यूनिट से आप 4 मिसाइल दाग रहे हो और ये करने वाला आपका इंडिया की आकाश मिसाइल ने ये चीज अचीव कर लिया है। क्लियर है? क्लियर है? ठीक है, क्लियर है, नोट कर लीजिए। सर अगर मैं पूरे सर अगर मैं पूरा क्लास होने के बाद पीडीएफ से क्वेश्चंस नोट कर लूं, हाँ कर सकते हो, उसके बाद क्वेश्चंस पूरा क्लास करके नोट कर लेना पीडीएफ, लेकिन सुनते जाओगे तो याद भी रहेगा। पहले का स्टार्टिंग एक घंटा जरूर कर लो, क्योंकि डिफेंस के एग्जाम के अंदर आपको यहाँ से सवाल डेफिनेटली मिलने वाला है, डेफिनेटली। ठीक है, अब ये जो है इसको टेस्ट फायर किया था defence research development organisation DRDO. Please note कर लिया जाए, सब लोग डीआरडीओ जानते होंगे, defence research development organisation, please note DRDO. तो which country has become the first to have to engage 4 targets in one single firing unit? India.
ठीक है ना, प्लीज नोट कर लीजिए। अब इस पर्टिकुलर जो आप देख रहे हो इसको टेस्ट फायर किया गया है किसके द्वारा, डीआरडीओ के द्वारा, लेकिन इसको बनाया किसने है, बीडीएल ने बनाया है। प्लीज नोट करिए, इसकी फैसिलिटी आपको मिलेगी कंचन बाग में। नोट नहीं, याद नहीं करना है, बस आप नोट कर लीजिए। एंड अगेन ये जो भी चीज करी गई यहाँ पर इंडिया के आकाश मिसाइल को फायर करके, वो अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज में करी गई। तो अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज में दो चीजें समझ में आती हैं। अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज के अंदर इंडियन एयरफोर्स ने एक चीज तो टेस्ट फायर कर, करके चेक करी, that is the Samar air defence missile system, और दूसरा अस्त्र शक्ति एक्सरसाइज के अंदर दूसरी चीज जो हुई वो क्या, वो ये कि आकाश जो मिसाइल है हमारी उसको चार टारगेट्स को at a distance of 25 kilometres मार गिरा सकता है, इस चीज को टेस्ट किया गया, ठीक है ना। प्लीज यहां पर इसको नोट कर लिया जाए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, प्लीज नोट कर लीजिए। बीडीएल का full form Bharat dynamics limited यार, प्लीज नोट कर लीजिए। तो मैं और क्या मैं बोल रहा हूं, सरफेस टू एयर ही तो बोल रहा हूं मैं, मैंने कहा कुछ बोला, short range surface to air missile, तो मैंने कहा कुछ बोला। The Akash with a range of up to 25 kilometers is a short range surface to air missile primarily used for protecting vulnerable areas and points from air attack. Surface to air missile है तो इसमें क्या दिक्कत है भाई, ये अलग है और ये जो समर सिस्टम है वो अलग है। Samar system is a surface to air weapon system, ठीक है ना, ये एक वेपन सिस्टम है। इसमें क्या हो रहा है, आप एयर डिफेंस, एयर में आते हैं अपने उसको मार सकते हो, किससे, Samar air, Samar air defence system के थ्रू। ये अलग न्यूज हो गई, बट ध्यान ये रखना है कि एक्साइज अस्त्र शक्ति के अंदर ये भी हुआ था। और दूसरा आकाश मिसाइल, यानी कि आप एक सिंगल फायरिंग यूनिट से आप चार चार मिसाइल दाग सकते हो, ये अलग चीज है। क्लियर है? अस्त्र शक्ति किसी के बीच में नहीं हुई, ये हमारी खुद की करी हुई वो होती है, ठीक है। हमारी आर्म्ड फोर्सेज एक्सरसाइज करती हैं अपने अलग अलग, भाई नाम से पता चल रहा है ना, अस्त्र शक्ति, तो अपने अस्त्रों को, वेपन्स को, उसकी शक्ति दिखाने का यहाँ पर ये एक्सरसाइज होती है। अगर आप थोड़ा सा उससे देखो तो अस्त्र शक्ति आपको समझ में आ रहा है, अपनी अस्त्र वेपन्स को दिखाने की, शक्ति दिखाने की एक्सरसाइज होती है, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए <clears throat> बढ़े आगे, नेक्स्ट, चलिए आगे देखिए। अब यहां पर क्या एक अवार्ड का नाम है जिसको हम बोलते हैं गोल्डन आउल अवार्ड। ये जो अवार्ड है दोस्तों, ये श्रीलंका की गवर्नमेंट देती है। हमारे कुछ ऑफिसर्स, आर्म्ड फोर्सेस ऑफिसर्स यहां पर श्रीलंका जाके ट्रेनिंग जो है कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं, और इस बार हमारे ऑफिसर्स को इस गोल्डन आउल अवार्ड के लिए वहां पर चुना गया है, ठीक है। तो जो इस वक्त श्रीलंका के प्रेसिडेंट है Ranil Wickremesinghe, awarded the golden owl award to the three Indian to the three Indian officers, ठीक है ना। सो बेसिकली ये जो अवार्ड है श्रीलंका की गवर्नमेंट देती है, गोल्डन आउल अवार्ड, आपको हेडिंग डालनी है गोल्डन आउल अवार्ड, ठीक है, गोल्डन आउल अवार्ड, ये जो अवार्ड है श्रीलंका की गवर्नमेंट देती है। दूसरा, ये अवार्ड मिलिट्री की फील्ड में दिया जाता है। तीसरी बात, हमारे तीन ऑफिसर्स को ये अभी दिया गया है, हमारे जो तीन इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिसर्स उनको दिया गया है, ठीक है। उनके नाम क्या क्या है? उनके नाम है विंग कमांडर सुमित महाजन, दूसरा major Rohit, and third is, third is lieutenant, lieutenant commander Sunny Sharma. तो ये तीन हमारे इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के ऑफिसर्स को ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। Clear? I hope clear. NDA 2 के लिए देख सकते हैं क्या? देखो दोस्त, NDA 2 के लिए अभी ये आपके लिए इतना रेलेवेंट नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो नॉलेज एनहांसमेंट ही होना है, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा देखो कोई और काम कर रहे हो तो वो कोई और काम कर लेना, ठीक है। I will not से कि यही देखो, कोई और काम कर रहे हो तो देख कर लो, लेकिन अगर नहीं कर रहे हो तो डेफिनेटली देख सकते हो, क्योंकि जीके या फिर GS over the period of time जितना सुनोगे, जितना देखोगे, जितना जानोगे, उतना नॉलेज बढ़ेगी, उतने चांसेस होंगे सिलेक्शन के, ठीक है ना। नाम याद करने की जरूरत नहीं है, बस ये याद करिएगा कि गोल्डन नाम देखो याद नहीं करना, पहचानना है। देखो गोल्डन आउल अवार्ड कौन दे रहा है? श्रीलंका की गवर्नमेंट दे रही है, ये एक चीज नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद ये अभी किसकी फील्ड में दिया जाता है यही पूछ सकता है, ये अवार्ड मिलिट्री फील्ड में दिया जाता, दे सकते हैं, दिया जाता है। तो आपसे सवाल ये भी हो सकता है golden owl award is given in the field of, option होगा ए फिल्म इंडस्ट्री, ऑप्शन होगा बी स्पोर्ट्स अवार्ड, ऑप्शन होगा सी मिलिट्री फील्ड, ऑप्शन होगा डी लिटरेरी फील्ड। तो आपको ध्यान रखना है कि golden owl award military field का अवार्ड है। इस बार तीन ऑफिसर्स को दिया गया है, तीन ऑफिसर्स के नाम याद कर लो, एक Sumit Mahajan wing commander, then Rohit major Rohit, then lieutenant commander Sunny Sharma. Clear है? क्लियर? एनडीए फाउंडेशन का ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन सेशन जल्दी होगा, ठीक है। पीडब्ल्यू फाउंडेशन चैनल पे भी चल के एक बार आपके साथ बातचीत करेंगे खूब, वहां भी आप लोगों को बताएंगे। चलिए आगे आइए, next next Indian Navy unveils new design of epaulets for its top rank officers. तो जो हमारे इंडियन नेवी के टॉप रैंक ऑफिसर्स हैं उनके जो एपॉलेट्स होते हैं, है ना, आपने देखा होगा कि जो शोल्डर पे लगे रहते हैं, राइट, वो चीज, तो वो ये है बेसिकली जो, जो एपॉलेट्स बनाए गए हैं, they are inspired by the Rajmudra of Chhatrapati Shivaji Maharaj, ठीक है। तो बेसिकली वो इंस्पायर्ड है, ये आप देख रहे हैं, this is basically the epaulets जो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। और ये इंडियन नेवी ने यहाँ पर इसको अनवील किया है अपने टॉप रैंकर ऑफिसर्स के उनके अपॉलेट्स को, ठीक है। तो ये जो भी अपॉलेट्स हैं, ठीक है, ये जो हमारा, अ, नेवी डे था, ठीक है, उस दिन ये चीज़ हुई थी, है ना। और ये नेवी डे आप देख रहे हो कहाँ पर, सिंधु दुर्ग में हुआ था, Sindhudurg which is in Maharashtra, यहाँ पर ये इवेंट जो है वो नेवी डे सेलिब्रेट किया गया। कहाँ पर हुआ था आर्मी डे और कहाँ पर हुआ था आपका एयरफोर्स डे, कौन कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताएगा।
कौन कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताएगा, इस चीज को बता दीजिए। मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपके लिए यहां पर दो सवाल हैं मेरे पास कि देखो नेवी डे तो हो गया, नेवी डे जो है वो आपने देख लिया कि ये मनाया गया है कहां पर, सिंधु दुर्ग में। कहां मनाया गया है? सिंधु दुर्ग में मनाया गया है, विच इज इन महाराष्ट्र, ठीक है ना। अब बताइएगा आर्मी डे कहां मनाया गया था इस बार का, यानी कि 2024 में हुआ है, जो 15 दिसंबर को, 15 जनवरी को। और इसके अलावा इंडियन एयरफोर्स डे कहां पर मनाया गया है, ठीक है। इन सब बार इन सब की जगह चेंज है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एनीवन? बहुत बढ़िया, देखो बहुत बढ़िया, आर्मी डे और एयरफोर्स डे कहां मनाया गया है? एनीवन? बहुत बढ़िया जवाब आप लोगों ने दिया है, इसका आंसर मैं आपको आगे दूंगा। तो फिलहाल के लिए यहां पर ही नोट कर लीजिए, ये जो आपके एपॉलेट्स हैं ये किस किस के लिए किए गए हैं? रैंक्स ऑफ एडमिरल, ठीक है, vice admiral and rear admiral, in post के लिए यहां पर ये अपॉलेट्स जारी किए गए हैं। यहाँ पर नए डिजाइन को अनवील किया गया है। प्लीज नोट कर लीजिए, Indian Navy unveils new design of epaulets for its top rank officers, ठीक है। इंपॉर्टेंट है कि ये इंस्पायर्ड किससे है? Inspired inspired by the Raj Mudra of Chhatrapati Shivaji Maharaj, Chhatrapati Shivaji, ठीक है। चलिए क्लियर है, नेवी डे कहां पर हुआ है? सिंधु दुर्ग इन महाराष्ट्र। चलिए आगे आ जाइए नेक्स्ट, देखिए नेक्स्ट यहां पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, लगा लीजिए तारा, बोलिए तारा रारा, फाइव स्टार क्वेश्चन। देखिए सुनिए यहां पर, Indian Navy, Indian Navy's commodore launches Mahabali tug advancing self reliance in ship building. दोस्तों यहां पर जो बात हो रही है वो हो रही है महाबली की। अब सवाल यह है कि महाबली है क्या? देखिए महाबली एक क्या है, it is a bollard tug. क्या है ये? ये एक बोलर्ड टग है, पुल टग, ठीक है, बोलर्ड पुल टग है ये, ठीक है। अब सवाल यह है कि बोलर्ड पुल टग क्या होता है? देखिए क्या होता है कि जब कोई शिप है, ठीक है, उसको एक पर्टिकुलर लॉ, एक पर्टिकुलर ऐसे इमूवेबल जगह से बांध के उसको खींचा जाता है, उसका ये देखा जाता है कि कितना ज़्यादा ये फोर्स लगा सकता है, है ना। मान लीजिए कोई शिप है, उसको अगर, उसको अगर लाना है अंदर की तरफ जहाँ पर पोर्ट है, है ना, उसे खींच के लाना है, तो कभी ज़रूरत पड़ गई उस शिप की, कोई चीज़ को आप समुद्र से खींच के लेके आना है, या फिर कोई शिप को अगर पोर्ट के अंदर अंदर एंटर कराना है और भारी शिप है, तो उसके लिए यहाँ पर बोलर्ड पुल टग का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। मैं आपको उसका चित्र दिखा देता हूं पहले, ये आप देखिए, दिस इज महाबली, ये है महाबली, ठीक है। और इसका काम क्या है? इसका काम ही यही है कि पुल करना, है ना। क्या काम इसका? पुल करना। तो इसका देखिए ना, क्या बोलते हैं इसको? पुल, पुल टग। लेकिन इसके आगे नाम क्या लगता है? बोलर्ड, ठीक है ना, प्लीज नोट कर लीजिएगा, बोलर्ड पुल टग, ठीक है। इसका काम क्या है? पुल करना, ठीक है। तो कोई भी चीज भारी है उसको खींच के लाना है तो ये इसका होगा। अब ये जो महाबली है इसको कहाँ लॉन्च किया गया है, प्लीज नोट कर लीजिएगा। ये जो लॉन्च किया गया है इंडियन नेवी ने किया है, important commodore launches Mahabali tug, ठीक है, advancing self reliance in ship building. अब ये जो है इसको किसने लॉन्च किया है? Commodore Sunil Kaushik, very very important, ये नाम कई बार आया चुका है न्यूज के अंदर, ठीक है। अब ये जो बुलेट पुल टग है 25 टन का है, ये 25 टन का है, प्लीज नोट कर लिया जाए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, प्लीज नोट कर लिया जाए। अब काम क्या क्या होंगे, जैसा कि मैं आपको बता रहा था, अब जरा इसका देख लीजिए, काम आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे काम क्या है कि भाई ड्यूरिंग बर्थिंग एंड अनबर्थिंग, है ना, जब भी हम शिप को बर्थ कर रहे हैं यानी प्लेटफॉर्म पे लगाते हैं ना, जैसे ट्रेन, ट्रेन प्लेटफॉर्म पे लगती है, तो वैसे ही यहाँ पर क्या होता है, इनके हार्बर्स होते हैं तो ये उसके अंदर लगती है। तो बर्थिंग एंड अनबर्थिंग के टाइम, या फिर as well as turning and manoeuvring in confined waters, मान लीजिए किसी वाटर में, कन्फाइंड वाटर में अगर हमको शिप मोड़नी है तो ये पुल करके उसको मोड़ सकती है, ठीक है ना। इसके अलावा fire fighting assistance to the ships, मान लीजिए किसी शिप में आग लग गई है ना, या फायर कुछ हो रहा है तो उसको वहां पर हेल्प कर सकती है, या फिर ये शिप जो है वो सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशंस भी कर सकती है। तो बोलर्ड पुल टग का ये सब काम होता है। इंपॉर्टेंट ये है कि आपको इसका क्या करना है, नाम याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। महाबली किसने लॉन्च किया है? महाबली को इंडियन नेवी ने इसको लॉन्च किया है, इंडियन नेवी ने इसको लॉन्च किया है। और कौन है वो जिन्होंने लॉन्च किया, व्यक्ति का नाम क्या है? कॉमोडोर सुनील कौशिक जो है इन व्यक्ति का नाम है। ये एक बोलोर्ड पुल टग है। आपसे पूछ सकता है Mahabali recently seen in news क्या है, Mahabali recently seen in news क्या है दोस्तों? वो बोलर्ड पुल टग है। क्या है वो? Bollard pull tug, very very important है, इसको नोट कर लिया जाए। आगे आ जाइए, ठीक है, कहां पर किया गया है वो भी नोट कर लीजिए, गुजरात में किया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट जगह देख लीजिए, ये लिखा हुआ है भरूच गुजरात, इंपॉर्टेंट है ये चीज, यहीं पर चाहे लिख लीजिए गुजरात, यहीं पर लिख लीजिए कहां पर किया है, गुजरात में किया है, इंपॉर्टेंट, प्लीज नोट कर लीजिए। आगे आ जाइए नेक्स्ट। अब देखिए यहां पर एक्सरसाइज हुई है काजिंद, ठीक है ना, सिर्फ लिख लीजिए मिलिट्री एक्सरसाइज काजिंद, किसके किसके बीच की है प्लीज नोट कर लीजिएगा। Indian army and Indian air force contingent departs to participate in India Kazakhstan joint military exercise 2023 Kazind, please note कर लीजिएगा। एक्सरसाइज का नाम क्या है? काजिंद, और साल कौन सा है? 23, 2023। तो लिखा हुआ है किसके किसके बीच की है ये, India and India and Kazakhstan, please note कर लिया जाए, इंडिया एंड कजाकिस्तान कहां पर हुई है वो नोट कर लिया जाए, प्लीज नोट करिएगा कहां पर हुई है, ये आपकी हुई है कजाकिस्तान में, प्लीज नोट करिएगा एट ओटार, ये कहां पर है? कजाकिस्तान, प्लीज नोट कर लीजिए इतनी इंफॉर्मेशन।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. देखिए यहां पर एक एक्सरसाइज है जिसको बोलते US air US air force blows up Minuteman three in test flight after post launch anomaly. अब देखिए एक मिसाइल का नाम है माइन्यूट मैन थ्री, ध्यान रखिएगा। यूएस क्या कर रहा था, यूएस का एयरफोर्स एक मिसाइल का टेस्ट कर रहा था और उसका नाम क्या है, माइन्यूट मैन थ्री इसका नाम है। जैसे ही लॉन्च हुआ, after the launch, post launch हुआ क्या, पोस्ट लॉन्च में कुछ एनिमोली देखने को मिली यूएस वालों को। यूएस के एयरफोर्स को लगा कुछ कुछ घपला हो गया, कुछ मतलब कुछ दिक्कत आ गई है उसके अंदर, तो उसको पैसिफिक ओशन के ऊपर ही उड़ा दिया। तो US air force said on Wednesday it had blown up, उसने उड़ा दिया a Minuteman three missile over the Pacific Ocean. ठीक है, after an anomaly was detected following its launch from the Vandenberg Space Force Base in California. तो कैलिफोर्निया में इसको लॉन्च करने के बाद उनको लगा कुछ इसमें दिक्कत आ गई है, तो यूएस ने बताया कि उन्होंने इस पर्टिकुलर मिसाइल को, that is Minuteman three missile, उसको पैसिफिक ओशन में ही ब्लो कर दिया। ठीक है, तो वैसे ही थोड़ा सवाल मुश्किल लगता है पूछा जाए, लेकिन ये बात यहाँ से क्लियर हो सकती है कि हाँ, हो सकता है कि आ, ऐसा सवाल आ जाए कि माइन्यूट मैन थ्री एक्सरसाइज या Minuteman three recently seen in news है क्या। तो ये एक मिसाइल था, यूएस का मिसाइल था, ठीक है, जो टेस्ट कर रहे थे और उसको उड़ा दिया गया। ठीक है ना, क्लियर है। चलिए आगे आ जाते हैं, moving on to the next. देखिए यहाँ पर अब यहाँ क्या हुआ, गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, उन्होंने क्रेस्ट अनवील किया है एक वॉरशिप सूरत का, प्लीज नोट कर लीजिए। तो यहां पर हमारी वॉरशिप्स है, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट ऐसी वॉरशिप है जो एक सिटी के ऊपर नेम करी गई है। ठीक है, ये फर्स्ट वॉरशिप है जो सिटी के ऊपर नेम करी। वॉरशिप्स की बात कर रहे हैं तो यहां पर हम वॉरशिप्स अगर डिटेल देखें, अगर हम वॉरशिप्स की डिटेल देखें दोस्तों, इसमें यहां पर अभी नीचे कहीं आएगा, अभी इसमें नहीं है, एनीवे चलिए देखिए अब this is the first warship to be named after a city Gujarat. In a first the unveiling of the crest of a warship was held in the very city after which it has been named. तो बेसिकली खाली उसका ये क्रेस्ट का अनवीलिंग हुआ है, क्रेस्ट कैसी जो डिजाइन है वो अनवील किया गया है, है ना, और उसको गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं भूपेंद्र पटेल, उन्होंने इसको अनवील किया गया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो रिसेंटली अनवीलिंग हुई है यहाँ पर आपकी द फर्स्ट वॉरशिप, ये वॉरशिप की, that is INS सूरत, यहाँ पे इसका नाम सूरत, ठीक है ना, सूरत नाम है इसका। क्लियर, ठीक है, नोट कर लिया जाए। नेक्स्ट देखिए, Saab's becomes first foreign defence company to get Indian government nod for 100% FDI, very important.
अब देखो क्या हुआ है पहले वो बता देता हूं। देखो अभी तक क्या था दोस्तों कि अच्छा, आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के बारे में जानते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा एक लाइन बता देता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखो क्या होता है दोस्तों, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एफडीआई की जब बात होती है तो this is basically foreign direct investment, यानी कि जो फॉरेन कंपनी है वो डायरेक्टली इंडिया में आकर अपना बेस बनाकर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकती है और प्रोडक्शन कर सकती है, ठीक है ना। मतलब यहाँ पर फिजिकली कंपनी को आना पड़ेगा। दो तरीके होता है इन्वेस्ट करने के, एक कंपनी अपने होम टाउन से, जैसे मैं हूँ यहाँ से बैठ के मैं अमेरिका के अंदर इन्वेस्ट कर सकता हूँ, ठीक है, but that is not FDI. लेकिन अगर मान कोई कंपनी अगर मेरी होती फॉर एग्जांपल तो, लेकिन अगर मैं कहीं और जाकर, ठीक है, मैं वहां पर अपना कंपनी स्टैब्लिश करके अगर मैं वहां पर कुछ चीज़ें खोलूंगा तो स्टार्ट करूंगा, तो that will be La foreign direct investment. तो एफडीआई क्या होता है, जब दूसरा कंट्री सीधे अपने यहाँ आके इन्वेस्ट कर रहा होगा, फिजिकल एसेट्स बना के इन्वेस्ट करेगा। तो अभी तक इंडिया में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट 100% नहीं था, it was near about 74%, 74% तक का आप अलाउड था कि आप इतना हमारे अंदर ऐसे इन्वेस्ट करेंगे कि आप जब कोई चीज़ आके सेटअप करेंगे इंडिया में 74% ओनरशिप आपकी रहेगी, बाकी 26% ओनरशिप इंडिया वाले रखेंगे, ठीक है। ये चीज़ इस तरह का सेटअप रहता है। लेकिन अभी क्या हुआ था कि इंडिया ने अलाउ कर दिया था रिसेंटली कि डिफेंस के अंदर 100% एफडीआई, यानी कि कोई दूसरी कंपनी बाहर से इंडिया में आ सकती है, इंडिया में आके वो अपना सेटअप करेगी और हमारे यहाँ चीज़ों का प्रोडक्शन करेगी। बेसिकली मैन्युफैक्चर इन इंडिया को बढ़ाने के लिए ये काम यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ है, साब जो है, साब ये स्वीडन की कंपनी है, ठीक है ना, ये एक स्वीडन की कंपनी है, ये लिखा हुआ है स्वीडन कंपनी। ये पहली कंपनी हो चुकी है जो फॉरेन डिफेंस कंपनी है जो इंडिया में आती है, इसको इंडियन गवर्नमेंट ने 100% एफडीआई के लिए नॉट दे दिया है। यानी अभी तक इंडिया ने अलाउ तो कर दिया था, ओपन टू ऑल कर दिया 100%, लेकिन अभी तक कोई भी कंपनी ये 100% का जो अलाउ है वो कोई अचीव नहीं कर, मतलब ले नहीं पाया था इंडियन गवर्नमेंट से। अलाउ तो कर दिया हमने, एक बना दिया कि भाई ठीक है ये कानून है, 100% आप कर सकते हैं, लेकिन कोई कंट्री, किसी की कंपनी अभी तक आज तक इसको किसी ये, ये ऑफर या फिर ये, अ, राइट मिला नहीं था। तो अब वो फाइनली साब को यहाँ पर जो है वो मिल गया है। तो साब एक स्वीडन कंपनी है जो फर्स्ट कंपनी हो चुकी है जो इंडियन गवर्नमेंट ने इसको अलाउ किया है, आप 100% एफडीआई यहाँ पर जो है वो कर सकते हैं। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर ये जो साब है अभी कैसे करेंगे, व्हाट इज द प्रोसीजर, क्या वो साब सीधे यहाँ पर आके बच जाएगा? नहीं, यहाँ पर क्या होगा, साब ने क्या किया, साब ने स्टैब्लिश किया पहले एक सब्सिडरी इंडिया के अंदर। देखना क्या होता है, जुगाड़ पानी कैसे होता है। साब क्या करेगा, साब एक सब्सिडरी जो है वो यहाँ पर बनाएगा इंडिया के अंदर और उसका नाम रखा गया साब एफ एफ वी इंडिया। तो एक तरह से नया कंपनी स्टैब्लिश हो गया, लेकिन है ये साब का, ठीक है। वो यहाँ पर आएगा और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है मैन्युफैक्चरिंग करने की, फिर वो इंडिया में आके मैन्युफैक्चर करेगा, राइट। तो अभी यहाँ पर जो साब है वो पता क्या मैन्युफैक्चर करेगा, वो करेगा Carl Gustaf M four system.
पहली बार ऐसा होगा जब Carl Gustaf M four system Sweden के बाहर बनेगा, पहली बार, ठीक है। This marks the first time, पहली बार ऐसा होगा जब साब जो है वो इस Carl Gustaf M four system को आउटसाइड स्वीडन मैन्युफैक्चर करने वाला है। ये पहली बार ऐसा होगा। ये फैसिलिटी एक्सपेक्टेड है, ये फैसिलिटी मतलब ये एस एस साब एफ एफ वी इंडिया, ये एक्सपेक्टेड है कि हरियाणा के अंदर ये खुलेगा, ठीक है। अब ये जो Carl Gustaf M four system है, ये है क्या सर? ये किस चिड़िया का नाम है? ये बेसिकली शोल्डर पर रख के फायर करने वाला रॉकेट लॉन्चर सिस्टम है। प्लीज नोट कर लिया जाए। यहां पर आपने कंदूक रखा और धन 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 गोलियां बाजी मार रहे हैं। वो कहता है ना कि भैया दोस्त के कंधे पर रख के बंदूक चलाने वाली बात, तो समझ लो ये वही दोस्त है तुम्हारा जिस पे रख के, जिस पे तुम जो अपने कंधे पर रख के गोली चलाओगे, ठीक है। तो कार्ल गुस्ताफ, कल से तुम्हारे दोस्त का नाम हो जाएगा कार्ल गुस्ताफ। अभी उसको फोन करके बोल दो और अपने मोबाइलों में उसका नाम रख लो कार्ल गुस्ताफ, ठीक है। तो तुमको क्या घर या जिंदगी भर याद भी रह जाएगा, हमेशा याद रहेगा, हमेशा याद रहेगा, हमेशा कि सर तुम कार्ल गुस्ताफ हो, और कार्ल गुस्ताफ तुमको हमेशा याद रहेगा कि ये वो है। ये क्या है? This is a shoulder rocket launcher system, please note, shoulder fired rocket launcher, please note. Clear? Clear और नॉट क्लियर? क्लियर है? क्लियर? ठीक है। बलिदान बता दिया भाई, एफ डी आई तो मैंने बता दिया क्या है। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। I hope this is now very crystal clear. Next, अब यहां पर नोट कर लीजिए, इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो यहां पर कुछ एक्सरसाइज हुई है वो नोट कर लीजिए। सिंपली आपको यहां पर नोट करना है। पहला नाम क्या है? कॉर्पेट। क्या है? कॉर्पेट। कॉर्पेट जो एक्सरसाइज है कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल, प्लीज नोट करिएगा। कॉर्पेट का मतलब क्या हो गया? कोऑर्डिनेटेड, कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल। एक एक्सरसाइज ये हुई है और दूसरी हुई है एक्सरसाइज बोंगो सागर, एक्सरसाइज बोंगो सागर। ये दोनों ही एक्सरसाइज जो है वो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में हुई है, नोट कर लिया जाए। और ये बे ऑफ बंगाल के नॉर्दर्न एरिया में हुई है, बे ऑफ बंगाल के एरिया में हुई है, प्लीज नोट। हाँ मनीष, सीडीएस से current affairs भी है ये। एफडीआई एडी एजू फ्रेंड यार, एफडीआई बता तो दिया यार दोस्त। Foreign direct investment, foreign direct investment, foreign direct investment, ठीक है। और एफडीआई मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया, एक बार पीछे जाके देख लो। चलिए आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट ये लिख लिया इंडिया बांग्लादेश कॉर्पोरेट और, और एक्साइज बोंगो सागर। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, फिर लिख लीजिए यहां पर एक्साइज इंडिया श्रीलंका के बीच में, नाम क्या है उसका, मित्रा शक्ति 2023, प्लीज नोट कर लीजिए, मित्रा शक्ति 2023 कहां पर हुई है, नोट करिएगा, मित्रा शक्ति पुणे में हुई है, पुणे में हुई है, प्लीज नोट कर लिया जाए। अब इस मित्रा शक्ति की खास बात क्या रही इस बार कि दोस्तों इस एक्सरसाइज में ड्रोन्स और काउंटर अनमैन्ड एरियल सिस्टम्स, है ना, हेलीकॉप्टर के अलावा इन दो का, ड्रोन्स का और काउंटर एरियल जो आपके, अ, अनमैन्ड एरियल सिस्टम्स हैं उनको भी इंक्लूड किया गया है। Counter unmanned aerial systems plus drones, ये दोनों चीजें भी इस बार के एक्सरसाइज मित्रा शक्ति का पार्ट जो है वो बने हैं, प्लीज नोट कर लिया जाए। यानी क्या सवाल पूछ रहे हो, कितने घंटे कितने घंटे, मैं कैसे बोल दूं कितने घंटे दोस्त, डिपेंड कर रहा है, देखो कर ही रहे हैं, शुरू करो, अभी तो क्या ही हुआ है। चलिए आइए नेक्स्ट, देखो अब यहां पर इंडिया ने, इंडियन नेवी की fourth anti submarine warfare craft Amini launch हुई है। अब जरा सुनिए यहां पर क्या है, देखो नाम से सुनना, नाम से रटना है, पता सीखना है। नाम है anti submarine warfare, sorry submarine warfare craft. अब ये जो है एंटी सबमरीन वाटरफेयर क्राफ्ट, यानी कि ये एंटी सबमरीन है, एंटी सबमरीन यानी कि सबमरीन के जवाब में ये शिप उतारी गई है, यानी कि सबमरीन से लड़ने के लिए बना उतारी गई है, दुश्मन सबमरीन से लड़ने के लिए। और वाटर क्राफ्ट है, है ना, यानी कि पानी के अंदर कुछ ना कुछ हरकतें करेगी, वो यहां पर लॉन्च करी गई है। इसका नाम है आमिनी, प्लीज नोट करिएगा, अमीनी या आमिनी, ठीक है ना, क्लियर है। तो इस बार ये आमिनी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये नाम जो रखा गया अमीनी या आमिनी व्हाट एवर इट इज, ये नाम लक्षद्वीप के उस आइलैंड के ऊपर रखा गया है। और चूंकि प्राइम मिनिस्टर मोदी की विजिट लक्षद्वीप हुई थी, है ना, इसलिए हो सकता हो लक्षद्वीप के जिस आइलैंड पे गए वो ना पूछे, लेकिन उसके अलावा चूंकि ये लक्षद्वीप न्यूज में आया तो ये लक्षद्वीप का वो आइलैंड भी एक तो इंपॉर्टेंट हो गया और ऊपर से शिप भी उसके नाम की लॉन्च हो गई है। तो basically this ship has become a named, has named been Amini to signify the strategic maritime importance accorded to the island of Amin, uh, Amini at Lakshadweep.
which is located about 400 kilometers west of Kochi. तो बेसिकली कोची के 400 किलोमीटर के वेस्ट में जो यहाँ पर एक आइलैंड है, इसका नाम है आइलैंड ऑफ एमिनी, उसके नाम पे ये शिप जो है यहाँ पर रखी, नाम इसका रखा गया है। तो नेवी की ये फोर्थ है एंटी सबमरीन वाटरक्राफ्ट, ठीक है ना। यस, अब ये आपकी अर्नाला क्लास ऑफ शिप में आती है, मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे तो ये आपकी anti submarine warfare shallow water aircrafts बोली जाती है। क्या बोला जाता है इनको? Anti submarine, submarine warfare shallow water aircraft, shallow watercraft, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में इसको लिखा जाता है anti submarine warfare shallow watercraft. अब देखिए इसमें दो क्लासेस हैं, दो क्लास ऑफ शिप्स है, यानी कि दो तरीके से यहाँ शिप्स बनाई जाती हैं। पहला तरीका होता है, पहला जो है वो बोला जाता है माहे क्लास ऑफ शिप्स, शिप्स क्या है? माहे क्लास ऑफ शिप्स। और दूसरा जो है वो है आपका अर्नाला क्लास। दो क्लास हैं दोस्तों, अर्नाला क्लास और माहे क्लास, ठीक है, दो क्लास। अब देखो अर्ना, इस वाले क्लास में जो आपका अर्नाला क्लास है, जो माहे क्लास है बाद में देखेंगे, पहले अर्नाला क्लास देखो। इसमें पहली जो शिप थी वो थी अर्नाला, दूसरी जो शिप थी दैट इज अंजदीप, ठीक है। फिर उसके आप दिख रहा है यहाँ पर दिख रहा है अमिनी, एक कोई मिसिंग है यहाँ पर, ठीक है, एक कोई यहाँ पर मिसिंग है, ये फोर्थ शिप है, यहाँ पर एक कोई मिसिंग है, कोई बात नहीं। बट आपको मैं ये बताना चाहता हूँ, देखो आप अमिनी को देखो, ये लेट डाउन कब की गई? 2022 जून में। खैर लॉन्च कब हुई ये आप देख सकते हैं, 16 नवंबर 2023 को ये लॉन्च करी गई है, ठीक है ना, 16 नवंबर 2023 को लॉन्च करी गई है। फिर अभी देखो डिलीवरी नहीं हुई है, कमीशनिंग नहीं हुई है, बट हाँ यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि नेवी की शिप को लॉन्च किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर लॉन्च करना अलग होता है, डिलीवरी अलग होती है, कमीशनिंग अलग होती है। क्या होता है प्रोसेस ये रहता है, कोई पहले मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होती है शिप की, शिप की मैन्युफैक्चरिंग होने के बाद जब मैन्युफैक्चर हो जाती है तो उसको फिर क्या किया जाता है, उसको लॉन्च किया जाता है कि ये शिप आ गई है, ठीक है, लॉन्च कर दिया। फिर उसके बाद वो शिप नेवी को डिलीवर की जाएगी कि अब आप ले लीजिए। फिर नेवी उसको क्या करेगी, उसके ट्रायल्स करेगी कि ठीक है कि नहीं ठीक है। जब ट्रायल सक्सेसफुल हो जाएंगे तब नेवी उसको कमीशन करेगी। कमीशन करने का मतलब ये होता है कि अब उस शिप को हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, उसको हम इस्तेमाल जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। I hope this point is now crystal clear to everyone. तो बेसिकली अमीनी यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है। अभी एंड्रॉथ भी देखिए हुई है, ये भी पूछा जा सकता है, क्यों? क्योंकि एंड्रॉथ देखिए ये लॉन्च की गई है 21 मार्च दो, अच्छा ये तो नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत पुरानी लॉन्च है, लास्ट ईयर का है, है ना, लास्ट ईयर का है। लेकिन देखो दिसंबर 2023 में अर्नाला प्लान थी डिलीवरी के लिए, अभी कोई अपडेट नहीं है तो अभी छोड़ दीजिए। बट हाँ ये आपको ध्यान रखिएगा कि अमीनी जो है, अमीनी ये 16 नवंबर 2023 को क्या करी गई है, ये इसको लॉन्च कर दिया गया है। ये नोट कर लीजिए, ये नोट कर लीजिए।
ठीक है। अभी हम जब जनवरी में आएंगे तो और भी चीजें करेंगे। जैसे आप देख रहे हो ना, ये देखो, देखो माहे, मालवान, मंगरोल, मालपे और मुल्की। अभी देखो दिसंबर की बात है, दिसंबर 8 दिसंबर 2023 को जब आपकी ये शिप्स को क्या किया गया, लेट डाउन किया गया। तो लेट डाउन पे हम कोई भी सवाल नहीं पूछेगा, इस पे सवाल नहीं पूछा जाएगा, सवाल पूछा जाएगा लॉन्चिंग पे। तो यहां पर देखिए माहे को लॉन्च किया गया, माहे, मालवान और मंगरोल, ये जो तीन शिप्स हैं इनको यहां पर क्या किया गया है, नोट कर लीजिएगा। एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स हैं ये, एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स है, ध्यान रखिएगा, दो सेट में याद रखना है आपको। एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स दो सेट में है, एक तो माहे क्लास और दूसरा अर्नाला क्लास। माहे क्लास में याद रखिएगा कि आपकी माहे, मालवान और मंगरोल, ये तीन को अभी रिसेंटली लॉन्च कर दिया गया है 30 नवंबर 2023 को, ठीक है ना। तो एक तो ये रखिएगा कि भाई ये तीनों जो है लॉन्च कर दी गई हैं, ये आपकी माहे क्लास की एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स है। नाम पूछेगा क्या है, what is Mahe, what is Malvan, what is Mangrol, तो पता होना चाहिए कि ये आपकी एंटी सबमरीन वॉरफेयर्स हैं, ध्यान रखिएगा, very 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 important, ठीक है। और दूसरा जब अर्नाला क्लास की बात करेंगे तो अभी अमिनी जो है उसको रिसेंटली लॉन्च किया गया है 16 नवंबर, तो ये आपसे यहां पर पूछ सकता है, ठीक है। I hope ये बात यहां पर क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो नेवी का fourth anti submarine warfare craft Amini को लॉन्च कर दिया गया है। आगे आ जाते हैं नेक्स्ट, बढ़े आगे, देखिए जरा अब यहां पर अगला क्वेश्चन क्या है। अब अगला देख लीजिए यहां पर क्या है। अगला यहां पर यह है कि हम लोग प्रेसिडेंट ने क्या किया है, president Draupadi Murmu presents president's colour to armed forces medical college Pune. अब प्रेसिडेंट्स कलर दिया जाता है, ठीक है ना, प्रेसिडेंट्स कलर दिया जाता है क्यों? एक, एक तो ये इंपॉर्टेंट है कि प्रेसिडेंट्स कलर किसको दिया गया है, आर्म्ड फोर्सेस के मेडिकल कॉलेज को जो पुणे में है। और इसके अभी यहां पर प्लैटिनम जुबली, यानी कि ये इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो प्लैटिनम जुबली हुई है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है, क्लियर। हाँ, एक अंजदीप है यहां पर मेंशन नहीं है, है ना, सेकंड is Anjadip. Anjadip आपकी थर्ड जून, थर्टीन जून को हुई है 2023, तो थर्टीन जून वाली छोड़ दो, अमिनी इज इंपॉर्टेंट। चलिए यहां देख लीजिए, तो president Draupadi Murmu said that the armed forces medical college AFMC Pune has done commendable, commendable work in providing medical service in the country and abroad in its glorious history of 75 years. तो बेसिकली ये जो आपका AFMC है, यानी कि आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज, ये जो कॉलेज है आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज, ये आपका पुणे में है, ध्यान रखिएगा। और आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल कॉलेज जो है इसके 75 इयर्स यहाँ पर पूरे हो चुके हैं, ठीक है, तो इसलिए अभी ये इंपॉर्टेंट हो गया। और इसको इसी में प्रेसिडेंट्स कलर मिला है, प्रेसिडेंट्स कलर जो है वो दिया गया है। भाई आज से कर लो, कल को कोई और कराएगा ना यूट्यूब पे, तो यहाँ से देख लेना क्या कंटेंट मैंने पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया, ठीक है ना। चलिए, प्रेसिडेंट कलर एक तरह का दोस्तों अवार्ड है, ये वैलर के लिए दिया जाता है, ब्रेवरी, वैलर या ब्रेवरी के लिए दिया जाता है, या फिर for contribution to the world, for contribution to medicals, providing medical, मतलब अलग अलग फील्ड में, ठीक है। तो इसको हम लोग राष्ट्रपति का निशान भी कहते हैं, नोन एज दी राष्ट्रपति का निशान। This flag is the highest honour given to a military unit. This flag is the highest honour given to a military unit. Please note कर लिया जाए, मिलिट्री यूनिट को दिया जाने वाला ये हाईएस्ट ऑनर होता है, किसी एक मिलिट्री यूनिट को दिया जाने वाला हाईएस्ट ऑनर, ठीक है ना। अनमैंड का मतलब होता है जिसमें कोई व्यक्ति ना हो, अनमैंड, क्लियर। चलिए आगे आ जाइए, moving on to the next. चलिए देखिएगा, वज्र प्रहार, ये एक्सरसाइज है आपकी इंडिया और यूएस के बीच की, प्लीज नोट कर लीजिएगा। इंडिया यूएस के बीच की एक्सरसाइज है वज्र प्रहार, कहां पर हुई है? मेघालय में। ये नाम नोट करिए, उमरोई कई बार आएगा, उमराव जान नहीं है, उमरोई है, है ना, उमरोई है, पता चला कोई लिख दे उमराव जान, वो नहीं है भाई, देख लो। इंडिया यूएस की यहाँ पर एक्सरसाइज हुई है, उसका नाम है वज्र प्रहार, कहां पर हुई? उमरोई में। उमरोई जो है बढ़िया जगह है, वहां पर बार बार एक्सरसाइज होती है। फिर आप देखिए सिमिलरली इंडिया और बांग्लादेश की भी एक्सरसाइज हुई, यहां पर उन्होंने एक्सरसाइज करी, क्या? सांप्रति इलेवेंथ एडिशन, ये भी कहां पर हुई? उमरोई में। प्लीज नोट कर लिया जाए, please everyone note, please everyone note. India again, India Bangladesh का फिर से नोट कर लीजिए, इंडिया बांग्लादेश का फिर से नोट कर लीजिए। सांप्रति हुई है और ये भी कहां हुई है? उमराव जान, यानी कि उमरोई मेघालय में, ठीक है ना, प्लीज नोट किया जाए। तो उमरोई मेघालय यहाँ पर भी है, यहाँ पर इंडिया और यूएस के बीच की हुई, नाम क्या है? वज्र प्रहार। ऐसे ही इंडिया बांग्लादेश की, नाम क्या है? सांप्रति, नोट किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, देखिए यहाँ पर कई सारी एक्सरसाइज है, प्लीज नोट कर लीजिए जल्दी जल्दी। एक्सरसाइज का नाम है एक्सरसाइज ऑस्ट्रा हिंद, ऑस्ट्रा हिंद, ठीक है ना। अब ये जो एक्सरसाइज है ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच की एक्सरसाइज है, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया की बीच की एक्सरसाइज है ऑस्ट्रा हिंद। कहां पर हुई है ये? ऑस्ट्रेलिया में हुई। देन देखिएगा इंडिया और नेपाल के बीच की एक्सरसाइज है दोस्तों, सारी एक्सरसाइज लिख लीजिए एक बार में। इंडिया और नेपाल की एक्सरसाइज है, नाम है उसका क्या? इंडिया नेपाल का क्या है? सूर्य किरण। प्लीज नोट कर लिया जाए, सूर्य किरण, सूर्य किरण ही होती है ना, सूर्य किरण। तो ये ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ठीक है। ये कहां पर हुई? पिथौरागढ़ में, उत्तराखंड के। आपको ये बार बार ये नाम दिखेंगे over the period of years. Pithoragarh हो गया, उमरोई हो गया, है ना, यहाँ पर मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती रहती है, ठीक है ना। तो सूर्य किरण यहाँ पर हो गया, सनलाइट लिख रहा है देखो एक मुस्कान खान, चलिए यहाँ देखिए, सूर्य किरण, इंडियन नेपाल की कौन सी होती है? सूर्य किरण, या ठीक है। थोड़ा धीरे धीरे पढ़ाइए सर, ये सारा नोट करना है, इसमें कुछ भी नहीं है। देखो एक्साइज ऑस्ट्रा हिंद, नाम से पता चल रहा है ऑस्ट्रेलिया और हिंद, हिंद से हिंदुस्तान। ऑस्ट्रा हिंद कहां पर हुई है? ऑस्ट्रेलिया में। किस किस के बीच की है? India Australia. इंडिया नेपाल के बीच की एक्सरसाइज का नाम क्या है? नोट करिए, सूर्य किरण। क्या नाम है? सूर्य किरण इसका नाम है, ठीक है ना। फिर उसके बाद कहां पर हुई है? नोट कर लीजिएगा, Pithoragarh that is in Uttarakhand, Pithoragarh that is in Uttarakhand, note करिए, ठीक है ना, क्लियर है। चलिए अब देखिए तीसरा, यहां पर इंडिया फ्रांस का सेकंड फेज है। इंडिया फ्रांस के बीच की एक्सरसाइज जिसका नाम है वरुण। क्या नाम है इसका? वरुण। प्लीज नोट कर लीजिए। इसका सेकंड फेज हुआ है अभी, ठीक है ना, इसका सेकंड फेज अभी हुआ है। फर्स्ट फेज इसका जनवरी में हुआ था 2023 में, 16 से 20 जनवरी के बीच में पहला फेज हुआ था, लेकिन अभी वरुण का जो है वो सेकंड फेज हुआ है, ठीक है ना, उसका सेकंड फेज हुआ है। क्लियर? क्लियर? समथिंग डिफरेंट, तुमने बहुत कुछ डिफरेंट किया है। वो लिख रहा है सर मैंने थोड़ा सा भी current affairs नहीं पढ़ा है, संभाल लेना। मैं तो संभाल लूंगा, पर तुमने जैसा नाम लिखा है ना अपना समथिंग डिफरेंट, तुमने सच में बहुत डिफरेंट काम किया है। चलो कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए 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 आइए, चलिए कोई बात नहीं। चलिए इनकी डेट याद नहीं रखनी है, देख लो भाई, इंडिया फ्रांस के बीच में जो एक्सरसाइज हुई है दैट इज वरुण, ठीक है, ये इनका सेकंड फेज है। अब एक बार ध्यान रखना कि आपको पता है एक्सरसाइज अगर हम बात करें शक्ति, शक्ति जो होती है वो भी आपकी इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है, इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है, ये आपकी लैंड एक्सरसाइज है। मैं अगर बात करूं आपसे वरुण, ये आपकी नेवल एक्सरसाइज है, ये आपकी नेवल एक्सरसाइज है, अगेन ये भी इंडिया फ्रांस के बीच में होती है। ये आपकी आर्म्ड फोर्सेस आर्मी एक्सरसाइज है, ये आपकी आर्मी एक्सरसाइज है, ये आपकी नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है ना। वरुण पानी का देवता, देन गरुड़, देन गरुड़, ये गरुड़ पंछी, ठीक है ना, गरुड़ अगेन ये इंडिया फ्रांस के बीच में होती है, दिस इज इंडियन, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, ये हमेशा ये होती है इंडिया। लेकिन अगर शक्ति के आगे आप जोड़ दोगे मित्रा शक्ति, तो वो किसके किसके बीच में होती है? मित्रा शक्ति श्रीलंका, ठीक है ना, श्रीलंका, ध्यान रखना। राज प्रधान सर मीनिंग बताइए एक्सरसाइज का। दोस्तों बता चुका हूं, एक्सरसाइज का मतलब ये है कि ये दो कंट्रीज, जैसे मान लो इंडिया फ्रांस कर रहा है, या फिर यहाँ पर इंडिया ऑस्ट्रेलिया कर रहा है, या यहाँ पर इंडिया नेपाल कर रहा है, इसका मतलब ये है कि मान लीजिए कभी इनके बीच का कोऑपरेशन ये बात कर लेते हैं। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल किसी कंट्री ने अटैक कर दिया, ठीक है, तो अगर किसी कंट्री ने हम पे अटैक कर दिया तो हम नेपाल से हेल्प मांग सकते हैं, ठीक है, हम फ्रांस से हेल्प मांग सकते हैं। या फिर अगर हम दोनों की आर्मीज, हम दोनों की नेवल फोर्सेस कभी एक साथ लड़ाई लड़े किसी और के खिलाफ, तो वो कैसे कोऑर्डिनेटेड मैनर में लड़ सकते हैं, इसलिए यहाँ पर ये कंट्रीज रेगुलर बेसिस पे एक्सरसाइज करते हैं, है ना। कि भैया कभी मान लीजिए कभी इंडिया और फ्रांस को किसी तीसरे मुल्क पे भड़क पकना पड़ना है, मान लीजिए कभी पाकिस्तान पे हमला बोलना है, तो इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने एक तरफ से मिलाया नेपाल को, इंडिया ने एक तरफ से मिलाया ऑस्ट्रेलिया को, इंडिया ने एक तरफ से मिलाया फ्रांस को, इंडिया ने एक तरफ से मिलाया और लोगों को, और, सा, और सारे लोगों को पता है कैसे लड़ना है एक दूसरे के साथ, और सब भड़क पड़ेंगे पाकिस्तान के ऊपर। तो Karachi washed out from the map, Islamabad will go beneath the map, घुस जाएगा जमीन के अंदर पूरा। मतलब कुल मिला के एक्सरसाइज का मतलब ये है कि जब आपको दो कंट्रीज, भाई दो अलग कंट्रीज है ना, हम इंडिया वाले अलग है, फ्रांस वाले अलग है, लेकिन कभी अगर हम दोनों की आर्मीज को एक साथ काम करना पड़ा तो कैसे कोऑर्डिनेटेडली कर पाएंगे, इसलिए एक्सरसाइजेस करी जाती है। क्लियर है? ठीक है ना, हाँ, इसीलिए एक्सरसाइज होती है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर और भी देखिए, मित्रा शक्ति बोल चुका हूं, श्रीलंका, मित्रा शक्ति 2023 इंडिया और श्रीलंका के बीच की होने वाली एक्सरसाइज है, नोट कर लिया जाए। कहां पर हुई है? पुणे में हुई है, नोट कर लिया जाए। फिर उसका देखिए एक्सरसाइज हरिमाऊ शक्ति, सब एक जगह लिख के ले आया हूं, इंडिया और मलेशिया के बीच की एक्सरसाइज है, प्लीज नोट किया जाए। हरिमाऊ शक्ति इंडिया और मलेशिया के बीच की है। फिर उसके बाद देखिए सिम्बेक्स, सिंगापुर और इंडिया के बीच की एक्सरसाइज है, सिम्बेक्स, प्लीज नोट किया जाए, प्लीज नोट किया जाए, सिम्बेक्स ये लिखा हुआ है, Singapore India maritime bilateral exercise SIMBEX. आपको मैंने बहुत सारी जो है हैशटैग कार्तिक हैशटैग, बहुत बढ़िया <laughs> ठीक है। चलिए देखिए, क्लियर है, क्लियर क्लियर, यहां पर क्लियर है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिए, Mitra Shakti India Sri Lanka, SIMBEX India Singapore, Singapore में हुआ है, और हरिमऊ शक्ति इंडिया मलेशिया, और ये कहां पर हुआ है, ये हुआ है आपका उमरोई में। फिर से फिर से नोट कर लीजिए उमरोई। अब बार बार इतना उमरोई आएगा कि आपको याद हो जाएगा कि मेघालय में है, इसलिए बार बार मैं बोलता भी हूं, इतनी बार बोलता हूं, अपने सीनियर से पूछना, वो यही कहेंगे कि सर इतनी बार बोलते हैं एक वर्ड को, इतनी बार बोलते हैं कि कान में घुस घुस के इतना घुस जाता है कि वो निकलना भी चाहे तो निकल नहीं सकता, है ना। इसलिए जब आप लोग भी पढ़ रहे हो ना मेरे साथ, जैसे आप लोगों ने स्क्रीन लगा रखी होगी सामने, कॉपी रख रखी होगी, उम्मीद यही कर रहा हूं, तो आप जब लिख रहे हो तो बोलते रहो मन में, उमरोई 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 मेघालय उमरोई, अच्छा ये यहाँ पर हुई, यहाँ पर हुई, पलट पलट के देखते रहो, अच्छा ये यहाँ बोला, ये सर ने ये बोला, ये बोला, ठीक है ना, ठीक है। विनबैक्स इज विनबैक्स वियतनाम, उसके साथ, वियतनाम के साथ हनोई में हुई, सब एक साथ हो जाएगी। सर पाकिस्तान के साथ साथ नहीं होती एक्सरसाइज, उनके साथ एक्सरसाइज नहीं होती बेटा, उनके साथ एक्सरसाइज नहीं होती बेटा, उनके साथ फाइनल टेक होते हैं हम लोग, उनके साथ सर्जिकल स्ट्राइक होती है। चलिए, जरूरत ही नहीं पड़ती है, कभी एक साथ नहीं लड़ेंगे ये लोग।
एक बार ऐसी हुआ था कि इंडिया की तरफ से कुछ मिसाइल जो है वो दाग दी गई थी, मतलब बटन दब गए थे। पीएम मोदी साहब ने इस बात को बोला भी पार्लियामेंट के अंदर कि दैट वाज अ मिस्टेक, और वो गलती से बटन दब गए थे तो मिसाइल जो है वो शूट हो गई, पाकिस्तान में गिरी थी आके। मैं तो कहता हूँ इस तरह की कम से कम 20-25 बटन दब जाए, धन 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 धन, खत्म। चलिए आगे आ जाइए, नेक्स्ट नेक्स्ट। चलिए देखिए अब यहां पर एक्सरसाइज है, इसका नाम क्या है प्लीज नोट करिएगा। एक्सरसाइज का नाम है nat pol rex 9, very important, nat pol rex 9। अब ये नैट पोल रेक्स 9 है क्या? देखिए ये आपकी नेशनल पॉल्यूशन रिस्पॉन्स एक्सरसाइज है, है ना, national level pollution response exercise, इसको हम लोग बोलते हैं nat pol rex, nat pol rex. अब ये किस लिए है एक्सरसाइज? ये एक्सरसाइज किस लिए है? ये एक्सरसाइज इसलिए है कि भाई मान लीजिए कभी ऑयल स्पिल हो गया समुद्र के अंदर, कोई डिजास्टर हो गया, पॉल्यूशन हो सकता है, तो बेसिकली ये जो एक्सरसाइज है ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए है। कहीं पॉल्यूशन उस ऐसा हो जाए तो उसके रिस्पॉन्स में ये एक्सरसाइज करी जाती है कि मान लीजिए मैरीन पॉल्यूशन हो रहा है, कहीं ऑयल स्पिल्स हो गए हैं, तो बेसिकली अगर कभी ऐसा रियलिटी में हो गया तो कैसे हमारी फोर्सेस उसको डील करेंगी, उसके लिए जो एक्सरसाइज होती है उसका यहाँ पर नाम है nat pol rex exercise. Please note कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। कहां पर हुई है ये? गल्फ ऑफ कच्छ गुजरात में हुई है, प्लीज नोट कर लीजिए, गल्फ ऑफ कच्छ गुजरात में हुई है, प्लीज नोट कर दिया जाए, गल्फ ऑफ कच्छ गुजरात में हुई है। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं, नोट कर लिया। नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए अब अगेन फिर से हमारे यूनियन मिनिस्टर अजय भट्ट जी ने क्या किया, फ्लैग ऑफ अस्त्र मिसाइल, अस्त्र मिसाइल का फ्लैग ऑफिंग करी गई है for supply to Indian air force. तो इंडियन एयरफोर्स को सप्लाई करने वाली बात करी गई है कि भैया ये जो मिसाइल है ना अस्त्र मिसाइल, ये इंडियन एयरफोर्स को यहां पर दे दी गई। अब ये अस्त्र है क्या? अस्त्र बेसिकली एक beyond visual range, BVR, beyond visual range है ये missile, air to air missile है, ध्यान रखना। अगर जो एनिमी हमारे रेंज के बियॉन्ड भी है, हम नहीं देख पाएंगे, लेकिन हमारी मिसाइल देख लेगी अस्त्र, तो इसलिए इसको बियॉन्ड विजुअल रेंज बोलते हैं। It is an air to air missile. आप कोई प्लेन से उड़ रहे हैं उस प्लेन से उड़ के ही आप मार सकते हैं, और दुश्मन जो मिलेगा आपको, ठीक है ना, उस पर जाके मार सकते हैं आप। क्लियर है? उड़ता हुआ जो होता है ना, उड़ता हुआ तीर, तो वही वाला है ये उड़ता हुआ तीर जो है। तो Astra is a beyond visual range air to air missile. इसको इंडिजिनसली हमारे डीआरडीओ ने यहां पर इसको क्या किया है, डेवलप किया है, ध्यान रखना, डेवलपमेंट इज बाय डीआरडीओ। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग करी है किसने, BDL, that is Bharat Dynamics Limited. इसकी रेंज क्या है अस्त्र की, 100 प्लस किलोमीटर्स ये यहां पर क्या कर सकता है, हिट कर सकता है। प्लीज नोट कर लिया जाए, क्लियर।
<clears throat> क्लियर है? Beyond visual range, clear. Astra missile के बारे में सवाल हो सकता है। अस्त्र मिसाइल को किसने डेवलप किया है? डीआरडीओ। कौन इसको मैन्युफैक्चर कर रहा है? बीडीएल। क्या इसकी रेंज है? 100 किलोमीटर। इंडियन एयरफोर्स को ये दे दिया गया है, ठीक है ना। और क्या है ये? ये बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल है। और ये कैसे है? ये एयर टू एयर मिसाइल है। सारी इंफॉर्मेशन एक जगह क्लियर हो गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। अब देखो यहां पर कुछ चीजें मैंने आपके इंफॉर्मेशन की लेके आया हूं, जरा देखिएगा। इंडियन एयरफोर्स की डे की बात करेंगे तो इंडियन एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को होता है, इंडियन नेवी डे 4 दिसंबर को होता है, इंडियन आर्मी डे 15 जनवरी को होता है, है कि नहीं? ये तीनों चीज यहां पर नोट कर लीजिए। अब इसके अलावा अगर पूछा जाए कहां कहां पर हुआ है तो इंडियन एयरफोर्स डे प्रयागराज में यूपी में हुआ था, Indian navy day Sindhudurg Maharashtra में हुआ है, Indian army day Lucknow UP में हुआ है। क्लियर है? अब इंडियन एयरफोर्स डे की बात करेंगे तो इस बार इसका थीम क्या है? थीम था air power beyond boundaries. Please note किया जाए, एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज, ठीक है। इंडियन नेवी डे की बात करेंगे, बहुत लंबा चौड़ा थीम है इसलिए एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन एयरफोर्स डे का थीम पूछा जा सकता है, air power beyond beyond boundaries. Clear है? अब इंडियन आर्मी डे की बात करेंगे तो इंडियन आर्मी डे जो है ये सेकंड टाइम है जब दिल्ली से बाहर हुआ है। वैसे अक्सर आपको ये जो देखने को मिलेगा वो हमेशा आपको दिल्ली, मतलब आपको दिल्ली कैंटोनमेंट में इंडियन आर्मी डे मिलेगा, लेकिन फर्स्ट टाइम आउटसाइड दिल्ली कहां पर हुआ था? ये लास्ट ईयर बंगलुरु में हुआ था। लास्ट ईयर है 2023 का जो था, 2023 का बंगलुरु में हुआ था इंडियन आर्मी डे। और सेकंड टाइम अभी जब दिल्ली से बाहर जो हुआ है वो हुआ है लखनऊ में, ठीक है ना। 2024 का कहाँ हुआ है? लखनऊ में। अभी ये देखो 15 जनवरी को हुआ है, मैं अपडेट आपको अभी 15 जनवरी का भी लेके आ गया हूं, ठीक है ना। 15 जनवरी का भी अपडेट लेके आ गया हूं, ठीक है। इस बार का थीम क्या है? इन सर्विस ऑफ नेशन, ठीक है। नोट कर लिया जाए, ये वेरी इंपॉर्टेंट साइट है, ठीक है। अब साथ में ध्यान रखिएगा कि ये जो आप देख रहे हो इंडियन आर्मी डे, ठीक है, ये ये अभी देख रहे हो, ये लास्ट ईयर का आर्टिकल है, दैट इज 15 जनवरी 2023, लेकिन अभी हम 24 में हैं, है ना। तो इस बार इसका 75 इयर्स कंप्लीट हो चुके हैं, ठीक है। मतलब बेसिकली इस साल इसका 76th ईयर होगा, लेकिन कंप्लीशन हुआ है 75 इयर्स का। 76th आर्मी डे है, कंप्लीट इतने हुए हैं। तो बेसिकली ये क्यों मनाया जाता है, ये हम आर्मी डे क्यों मनाते हैं? To commemorate the achievements of first Indian commander in chief of the Indian Army, General Marshal K M, General K M Cariappa, later on Field Marshal K M Cariappa. Please note, ठीक है। अभी रुक जाओ, कोई ब्रेक नहीं, महेंद्र प्रताप बेफालतू की यहां पर वो मत चलाओ, अभी लहर मत चलाओ, ठीक है। क्लियर।
क्लियर है? चलिए, आई होप आप लोग ने ये नोट कर लिया होगा अच्छे से। इंडियन एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर, 4 दिसंबर, 15 जनवरी, सबकी जगह है, सबके थीम्स। ध्यान रखना कि इंडिया आर्मी ने seventy fifth army day celebrate किया था लास्ट ईयर, इस बार सेवेंटी सिक्स्थ है, इस बार सेवेंटी सिक्स्थ है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता था उसमें। आगे आ जाइए, नेक्स्ट देखिए इंडियन एयरफोर्स डे, अभी हम बात कर रहे थे कि ये इंडियन एयरफोर्स डे है जो कब होता है, जो आपका होता है एट्थ ऑफ अक्टूबर को, राइट। एट्थ अक्टूबर को जो इंडियन एयरफोर्स डे हुआ, उस इंडियन एयरफोर्स डे की परेड की बात अगर हम करेंगे तो उस Indian air force day parade में आप देखोगे, अरे पता नहीं क्या हो गया, खैर तो उसकी परेड में पहली बार ऐसा हुआ है, एक वुमेन ऑफिसर, उन्होंने इसको यहां पर फर्स्ट टाइम लीड किया है और उनका नाम क्या है आप ये देख सकते हैं, ये है वो, her name is, her name is captain Shaliza Dhami, in fact group captain Shaliza Dhami, ठीक है, will command the Indian Air Force Day parade for the first time in Prayagraj to mark the services 91st anniversary. Please note किया जाए, ठीक है ना, क्लियर है, क्लियर, बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलिए moving on to the next. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लगा लो उस पर 5 सितारे, एग्जाम में आएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, 5 स्टार क्वेश्चन है ये आपका। कंट्री का ओल्डेस्ट थिंक टैंक, कंट्री का वह थिंक टैंक 1870 में बना था, इसका नाम क्या है? USI, that is United Service Institution, USI. Please note किया जाए, ठीक है। अब देखिए यहां पर हुआ क्या है, कंट्री का सबसे oldest think tank, oldest think tank वो क्या है? यूएसआई। इसने होल्ड किया है first Indian military heritage festival. कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली। प्लीज नोट किया जाए, वेरी इंपॉर्टेंट। ऐसे ही पूछेगा ये सवाल, ऐसे ही पूछेगा ये सवाल। नाइन्टी फर्स्ट एनिवर्सरी थी वो, क्लियर है? प्लीज नोट किया जाए, सवाल ऐसे ही आएगा, सवाल ऐसे ही आएगा। First military heritage festival First military heritage festival वो आप देखोगे तो कहां पर हुआ है? न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली में हुआ है, नोट किया जाए, ठीक है। ये आपकी जो ओल्डेस्ट थिंक टैंक है दैट इज यूएसआई, वो 1870 से काम कर रही है। मैंने कहा ना बहुत पुराना ये ट्राई सर्विसेज थिंक टैंक है, तीनों सर्विसेज के अंदर आती हैं। आप आर्टिकल भी देख सकते हैं, द हिंदू का ये आर्टिकल है, आप आर्टिकल देख सकते हैं, द न्यू इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, India's oldest think tank to hold country's first military heritage festival, please note किया जाए, ठीक है ना। अब इसमें पार्टिसिपेंट्स कौन कौन थे? आपको इसमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ भी देखने को मिले, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी देखने को मिले, चीफ ऑफ एयर स्टाफ भी देखने को मिले, एज वेल एज जो हमारे जी ट्वेंटी के शेरपा थे अमिताभ कांत, वो भी आपको यहां पर देखने को मिले। क्लियर? थिंक टैंक मतलब वह बॉडी जो प्लानिंग करती है, थिंक टैंक जो डीप डाइव करके प्लान करेगी कैसे होना चाहिए, कैसे हम स्ट्रैटेजी बनाएं, that is the think tank, ठीक है ना। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आइए नेक्स्ट, एनुअल हर साल होने वाली एक ज्वाइंट एच ए डी आर का मतलब होता है ह्यूमन असिस्टेंस डिजास्टर रिलीफ। कोई डिजास्टर अगर हो गया, कोई भूकंप आ गया, कोई बाढ़ आ गई, उस डिजास्टर में रिलीफ पहुंचाने के लिए किसको? ह्यूमन को, इसलिए इसको कहा जाता है human assisted assistance disaster relief exercise. इसका नाम रखा गया है चक्रवात 2023, है ना। साइक्लोन आ गया, साइक्लोन की वजह से रिलीफ मतलब लोग फंस गए, तो ह्यूमन असिस्टेंट, ह्यूमन को असिस्ट करने के लिए डिजास्टर से रिलीफ दिलाने के लिए एक्सरसाइज करी जाती है कि मान लीजिए कभी ऐसा डिजास्टर हो गया तो उस वक्त कैसे हम लोग लोगों को बचाएंगे, उसके लिए एक्सरसाइज करी गई जिसका नाम है चक्रवात, ठीक है ना। तो ये चक्रवात जो है प्लीज नोट करिएगा, इंपॉर्टेंट हो गया। तो ये एनुअल आपका ज्वाइंट, ज्वाइंट आपका assistance human disaster relief exercise है जो आपकी कहां पर हुई है? गोवा, जहां पर आप कभी भी नहीं जा सकते, जहां पर आप कभी भी नहीं जा सकते। क्लियर? जहां पर आप कभी भी नहीं जा सकते वहां पर हुई है। क्लियर है? बस प्लान बनते हैं यहाँ के, तो जाया कहां जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए यहां पर अब third project 15B indigenous destroyer Imphal delivered to Indian Navy. अब देखिए यहां पर है आईएनएस इम्फाल, आईएनएस इम्फाल कमीशन्ड। अब इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये कमीशन हो गई है। देखो लॉन्चिंग फिर भी इतनी इंपॉर्टेंट हो सकता और ना हो, लेकिन कमीशनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब कोई एक पर्टिकुलर शिप वो उसने नेवी ने ले ली है और लेने के बाद उसकी ट्रायल भी कर ली है, और ट्रायल करने के मतलब लॉन्च हो गई, डिलीवरी हो गया, ट्रायल्स हो गए और अब कमीशन हो गई है। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए आईएनएस इम्फाल को कमीशन कर लिया गया है, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इसके लिए, ठीक है। और ये विशाखापट्टनम क्लास के अंदर आती है, विशाखापट्टनम क्लास ऑफ डिस्ट्रॉयर्स के अंदर ये शिप आती है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस शिप, इसके अंदर जो भी शिप बनाई जाती है विशाखापट्टनम क्लास के अंदर, ये प्रोजेक्ट 15B के अंदर बनाई जाती है।
प्रोजेक्ट 15 बी के अंदर बनाई जाती हैं, प्लीज नोट कर लीजिए, प्रोजेक्ट 15 बी के अंदर बनाई जाती हैं क्या ये आपकी ship Visakhapatnam class of destroyers, Visakhapatnam class of destroyers, please note कर लीजिए, प्लीज नोट कर लीजिए, ठीक है। तो विशाखापट्टनम क्लास ऑफ डिस्ट्रॉयर्स के अंदर आप देखेंगे तो शिप्स कौन कौन सी है, आईएनएस विशाखापट्टनम पहली थी, ये मिसाइल डिस्ट्रॉयर्स हैं, फिर आईएनएस मार्मुगांव, ठीक है, और फिर तीसरी हो गई आईएनएस इम्फाल। तो अभी इसको भी कमीशन यहाँ पर जो है वो कर लिया गया है, ये भी जो है वो कमीशन हो गई है। Please note, please note, please note, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं नेक्स्ट। अब देखिए यहां पर एक्सरसाइज हुई है, इसका नाम क्या है, मिलान, मिलान 2024 कहां पर हुई है, आंध्र प्रदेश, बस नोट किया जाए। अब मिलान क्या है, मिलान बेसिकली एक मल्टीनेशनल नेवल एक्सरसाइज है। मल्टीनेशनल मतलब कई सारे नेशन होंगे, मल्टीनेशनल नेवल एक्सरसाइज है। ये देखिए यहां पर लिखा है Milan 2024 draws to a close with a grand ceremony on board of INS Vikrant. तो आईएनएस विक्रांत आपको पता है ये हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है, विक्रमादित्य है जो पहले वाला था जो हमने बाहर से लिया था, विक्रांत हमने इंडिजिनसली बनाया हुआ है। तो जो हमारा इंडिजिनसली बनाया गया ये एयरक्राफ्ट कैरियर है आईएनएस विक्रांत, इस आईएनएस विक्रांत पे सेरेमनी हुई और मिलान 2024 के एक्सरसाइज के बाद। तो ध्यान रखिएगा ये जो इसका थीम क्या है मिलान का, कैमडेर कोहेशन कोलैबोरेशन। पूछेगा नहीं, स्लाइड्स में रखिएगा अपने नोट्स में कि ठीक है ये चीज यहाँ पर थीम था। तो बस ध्यान ये रखना है कि ये मिलान क्या है, ये एक मल्टीनेशनल लेवल एक्सरसाइज है, 34 कंट्रीज के आसपास जो है, 34 कंट्रीज के आसपास यहाँ पर इसके हिस्सेदार हो गए, ठीक है। और ये कहां पर हुई है मिलान, आंध्र प्रदेश की कोस्ट पे हुई है, नोट किया जाए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, आर्मी लॉन्चेस प्रोजेक्ट उद्भव। बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन, बहुत उत्तम, अति उत्तम सवाल, अति उत्तम सवाल बनेगा, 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 इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट। भाई देखो जो फर्स्ट मिलिट्री हेरिटेज फेस्टिवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्ट उद्भव बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रोजेक्ट उद्भव, ठीक है ना। अब देखिए प्रोजेक्ट उद्भव क्या कहता है, प्रोजेक्ट उद्भव कहता है to rediscover what, what India, India का heritage of statecraft and warfare. देखो जिस प्रकार से हमारे एंशिएंट टाइम से आचार्य चाणक्य की जो नीति थी, आचार्य चाणक्य है ना, तो आपको पता होगा Acharya Chanakya whose real name was Vishnugupta, Acharya Chanakya Vishnugupta है ना, उन्होंने किस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य की मदद से है ना, नंदा या फिर चंद्रगुप्त मौर्य को गाइड करके नंदा के रूलर धनानंद को हराया था, है ना। तो इस तरह का जो स्टेट क्राफ्ट, इस तरह की जो वॉरफेयर की नीतियां क्या है, हमारे कल्चर जो हमारा है, हमारा, हमारी जो आर्म्ड फोर्सेस है वो आज की नहीं है, हमारी आर्म्ड फोर्सेस बहुत पुरानी है, मतलब हमारे कंट्री का एक मिलिट्री हेरिटेज भी है, उसी पे वो फेस्टिवल भी था, है ना। और प्रोजेक्ट उद्भव क्या करता है कि आज की जो हमारी नीतियां हैं उसको कैसे हम बनाएं, मतलब यहाँ हम कैसे पुरानी अपनी ancient heritage, ancient state craft, ancient आपका जो आपको पता है अर्थशास्त्र भी है, तो एंशिएंट जो हमारा हेरिटेज है मिलिट्री का, उसे हम कैसे यहाँ पर मिक्स, मतलब उसके थ्रू कैसे हम अपनी आज की नीतियां को बनाएं, ठीक है ना, आज की नीतियों को बनाएं। तो बेसिकली प्रोजेक्ट उद्भव क्या है, किसका ये प्रोजेक्ट है, ये इंडियन आर्मी का प्रोजेक्ट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये इंडियन आर्मी का प्रोजेक्ट है। इंडियन आर्मी ने उसको United Service Institution of India यानी कि प्लस यूएसआई के साथ मिलकर प्रोजेक्ट उद्भव चलाया है। प्रोजेक्ट उद्भव का मतलब है कि हम अपनी एंशिएंट स्टेट क्राफ्ट और वॉरफेयर जो तरीके हैं हमारे, उसको हम रीडिस्कवर करें, उसको हम ढूंढें, ठीक है ना। तो बेसिकली ये किया गया है इंडियन आर्मी ने with collaboration of USI, that is United Service Institution of India. अब इसमें क्या क्या है यहाँ पर ऑब्जेक्टिव, क्या क्या इसका ऑब्जेक्टिव है? ऑब्जेक्टिव है it aims to tap into ancient Indian treaties, treatises, यानी जो एंशिएंट इंडियन किताबें थी, ट्रेटाइसेस थे, वर्क्स थे, जैसे फॉर एग्जांपल आचार्य चाणक्य का अर्थशास्त्र हो गया, है ना, देन कमंदाका का नीति शास्त्र हो गया, देन थिरुक्कल, या आपने पढ़ा होगा थिरुक्कल के बारे में जब, जब आप संगम लिटरेचर पढ़ रहे होगे, जब आपने हिस्ट्री के अंदर संगम एज के बारे में पढ़ा होगा, जहां पर आप इट्टू टोक गई, पट्टू पट्टू, पतिनेन किल कनक्कू, मनी मेघलई, इस तरह की लिटरेरी सोर्सेज पढ़ रहे होंगे, तो वहां पर एक आया होगा थिरुकुलर, थिरुकुरल, ये भी यहाँ पर एक एंशिएंट संगम एज के पोएट थे, तमिल पोएट थे ये, ठीक है, तमिल राइटर थे ये। तो तमिल पोएट सेंट थिरुक्कल, इन्होंने भी नीतियां, स्टेट क्राफ्ट ये सब बताई है। तो बेसिकली यहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट उद्भव है उसका काम ये है कि जो हमारा एंशिएंट टाइम्स में जो हमारे लड़ाई लड़ने की नीतियां होती थी उससे हम सीखें और आज के टाइम में हमारी जो मॉडर्न आर्मी है उसको वो चीज़ बताएं और उसको इंकलकेट करें अपने आर्मीज के अंदर। ये चीज़ जो है वो यहाँ पर प्रोजेक्ट उद्भव का पार्ट है। आई होप ये बात सब लोगों को समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट, क्लियर क्लियर, चलिए चलिए नेक्स्ट देखिए जरा यहां पर first time Israel users uses iron sting. अब देखिए यहां पर व्हाट इज आयरन स्टिंग है क्या, ये पूछ सकता है किसका है, आइए किसका है, ये इजराइल का है, प्लीज नोट किया जाए। आपको पता है इजराइल और किस तरह से हमास, गाजा, इन सब की लड़ाई चल रही है, है ना। तो उस दौरान यहां पर देखिए क्या हुआ है कि इजराइल ने आयरन स्टिंग का इस्तेमाल किया है, मॉर्टर बॉम्ब है ये, it's Israel uses iron sting mortar bomb.
For first time against Hamas. तो बेसिकली हमास के साथ क्या चल रहा है, लड़ाई वड़ाई, कितने मर रहा है, ये सब आपको, आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, बट यहाँ पर ये पूछ सकता है कि आयरन स्टिंग किसका है, किस कंट्री का है ये, तो ये इसराइल का है। ये है क्या iron sting recently seen in news, what it is, it is a mortar bomb, ठीक है ना, मॉर्टर बॉम्ब। अब ये देखिए लिखा है यहाँ पर, वियॉन का आर्टिकल है, what is iron sting, what is iron sting, the system that can put Israel ahead of Hamas in the war. है क्या ये? ये एक तरह का यहाँ बोला गया है कि ये आप देख रहे हो किस तरह से यहाँ पर ये इजराइल का ये जो आयरन स्टिंग है वो आप फायर कर सकते हो, ठीक है। और इसके अंदर जो, जो मोर्टर होता है वो जब जाएगा ना तो बेसिकली बहुत बड़े एरिया में ऐसे धमाके नहीं होंगे कि पूरा पूरा तबाह हो गया, जहां जाएगा बस उसी में पेनिट्रेट कर जाएगा, ठीक है, इस प्रकार की चीजें हैं। तो इसलिए इसको बोला जा रहा है कि new level of precision and effectiveness है ये, है ना। आपको मान लो इतने एरिया पे अगर गिराना है कि आगे अगल बगल के तबाही ना हो, तो आप गिराए हो तो वहीं पर वो जाके पेनिट्रेट करेगा, है ना, इतना प्रिसाइज जो है वो यहाँ पर बोला गया है। सो बेसिकली यहाँ देखो फर्स्ट पॉइंट लिखा है, इसका रेंज क्या है, एक से लेकर बारह किलोमीटर का डिस्टेंस यहाँ पर हिट कर सकते हैं, ठीक है। लोडिंग टाइम सिर्फ पंद्रह सेकंड लेता है, नब्बे परसेंट से ज्यादा एक्यूरेसी इसकी होती है, ठीक है। तो बेसिकली ये इसके अंदर, इसके अंदर जीपीएस भी लगा हुआ है जो उसको क्या करता है, गाइड करता है। Its precision strike design causes minimal collateral damage, जो कोलैटरल डैमेज अगल बगल का डैमेज हो रहा है वो नहीं होगा, सिर्फ जहां हिट किया है वहीं पर होगा। ये है आपका आयरन स्टिंग जो आपको बहुत अच्छे से पता करना है, होना चाहिए। आपके लिए एक सवाल है कि आयरन स्टिंग तो मैंने बता दिया, अब आप बताइए कि आयरन डोम क्या है और आप बताइए आयरन बीम क्या है, ये दोनों ही बताइए आप लोग, ठीक है। Iron sting, iron dome, iron beam, बताइए जरा, बताइए। अलका जी अब क्या चाहती हैं, गाना ही गाने क्या अलका याग्निक का? धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सर इलेवेंथ ट्वेल्थ बर्बाद, एनडीए टू क्रैक कर सकता हूँ प्लीज़ सर। बिल्कुल कर सकते हो यार, ऐसा कहीं भी नहीं है कि आप एनडीए क्रैक नहीं कर सकते। ट्वेल्थ फेल देखे हो ना, ट्वेल्थ फेल देखे हो ना, किस सिचुएशन किस सर्कमस्टांसेस में वो आदमी था, वहाँ से वो अगर यूपीएससी क्लियर कर सकता है तो आप तो भी इलेवेंथ ट्वेल्थ के अंदर ही हो। बहुत कुछ है जीवन में, बहुत कुछ कर सकते हो। Don't lose hope, that is moral of the story. Try, try and try until unless आप सक्सीड कर जाओ। ट्राई करो बस, ठीक है। और बिल्कुल ये होप बना के रखो, वो जोश बना के रखो that you can do and one day you will definitely do. जज्बा चाहिए यार, बस जज्बा चाहिए, कुछ और अलग से नहीं चाहिए। इस इन एग्जाम्स को वही जीतता है जो इंटेंट दिखाता है पढ़ने का, जो इंटेंट दिखाता है कुछ कर गुजर जाने का, ठीक है। पढ़ने सब बैठ जाएंगे तो कैसे काम चलेगा, जो इंटेंट दिखाएगा रेगुलर पढ़ने का वही जीतेगा, है ना।
चलिए अभी आगे आते हैं, आप लोगों ने बहुत सारे किए हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताते रहिएगा इसका आंसर। चलिए आगे आ जाए, नेक्स्ट। चलिए नेक्स्ट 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 नेक्स्ट। अब ये देखिए यहाँ पर बड़ा ही कपल बहुत स्पेशल है, ये कपल बहुत स्पेशल है। क्यों ये कपल स्पेशल क्यों है, जरा सुनिए। यहाँ पर हुआ क्या है, ये लेडी जो है ये न्यूज में आई है, इनका नाम है एयर मार्शल साधना सक्सेना नायर। नाउ अभी ये इनको, अब इनको प्रमोट करके एयर मार्शल बनाया गया है, एयर मार्शल। और इनके जो हस्बैंड हैं उनका नाम है air marshal, his name is air marshal K P Nair. तो ऐसा पहली बार हुआ है 17-18 सालों में, ऐसा नहीं बोलेंगे हम लोग, तो ऐसा पहली बार हुआ है, मतलब ऐसा फर्स्ट टाइम है कि हस्बैंड वाइफ दोनों ही इस पोस्ट को शेयर कर रहे हैं, मतलब दोनों ही एक, एक ही पोस्ट पे हो, एयर मार्शल पे, ठीक है। So air marshal Sadhana Saxena Nair and her husband air marshal K P Nair have become the first and only air marshal couple in the Indian Air Force. तो बेसिकली यहाँ पर आपको इनका नाम जो है वो अच्छे से पता होना चाहिए। ये कपल इसलिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये इसलिए न्यूज में नहीं आई थी कि भैया दोनों हस्बैंड वाइफ एयर मार्शल, बच्चे भी जो है वो मार्शल मार्शल स्मॉल मार्शल हो जाए, ऐसा नहीं है। ये न्यूज में इसलिए आए क्यों? Because she becomes the first lady officer to hold this position. Which position? As the director general hospital services of the armed forces. Very important. She took charge as the director general hospital services armed forces की। क्लियर? अनुराग सिंह क्या चाह रहे हो भाई, क्यों लगे हो अनुराग सिंह? चलिए ठीक है। So she is holding the charge of director general of what? Of hospital services of the armed forces, and now she is the first lady officer basically to hold this position, इसलिए न्यूज में आई। और जब ये न्यूज में आई तो मैंने कहा आपको उनके हबी के बारे में बता देते हैं, who is air marshal K P Nair. कैसा लगा मेरा ये आप लोगों को? अरे ठीक है, जिंदा हो, इक्कीस लोग चैट कर रहे हैं, अच्छी बात तो यही है। एक हजार तिरपन लोग देख रहे हैं लेकिन इक्कीस लोग लिख रहे हैं। वेरी नाइस। मैं बहुत उन लोगों की तालियां बजाऊंगा, 21 लोग के लिए नहीं, जो 21 से 1052 से माइनस कर लो 21 का, तो वो लोग जो है वो लिख नहीं रहे हैं, जो कमेंट चैट नहीं लिख रहे हैं। भाई दो तरह के लोग हैं, एक वो जो चैट लिख रहे हैं, एक वो जो नोट्स लिख रहे हैं। तो उन नोट्स लिखने वालों के लिए तालियां। आते हैं आयरन डोम और आयरन बीम पर, क्यों भैया क्यों परेशान होते हो? Sir write in good hand writing, मालिक हैंड राइटिंग गुड नहीं है क्या? है? चलिए, दशेलू को एकदम दिल में चुभ गई, दोनों वाले में हूं सर, ऐसा मत बोलो सर, हैं सर गलत बोल रहे हो सर, आप इल्जाम गलत लगा रहे हो सर, हैं?
सर जी दोनों वाला हूं, दशेलू 18। कैलीग्राफी सीखो सर जी, हाँ आप सीखना ही पड़ेगा जैसे आपसे डिमांड तुम लोगों की आ रही है। नेक्स्ट आओ जल्दी जल्दी। देखो यहाँ पर गल्फ ऑफ गुआना में एक्सरसाइज हुई है पहली बार इंडिया और यूरोपियन यूनियन की, आज तक कभी नहीं हुई, पहली बार maiden joint naval exercise हुई है इंडिया और यूरोपियन यूनियन की। नाम मत पूछना क्योंकि कोई नाम ही नहीं है उसका, खाली इतना ही बोला गया कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन की मेडन जॉइंट नेवल एक्सरसाइज हुई है। कहां पर? गल्फ ऑफ गुआना में हुई है। गल्फ ऑफ गुआना कहाँ है? ये आप अफ्रीका कॉन्टिनेंट देख रहे हैं। तो दोस्तों ये जो यहाँ पर दिख रहा है ना, ये ये वाला portion, this is your Gulf of Guana, ठीक है ना। तो ये आपको गल्फ ऑफ गुआना की लोकेशन पता होना चाहिए कहाँ पर एग्जैक्टली है। और इंडिया और ईयू के बीच की होने वाली ये पहली बार it is a maiden joint naval exercise जो गल्फ ऑफ गुआना में हुई है। आगे आ जाइए, देखो पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडियन आर्मी ने क्या किया है, first vertical tunnel wind tunnel बनाया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसका नाम क्या रखा है, उड़ान। प्लीज नोट। अब ये वर्टिकल टनल कैसा है? वर्टिकल टनल इस प्रकार का है, यानी कि यहाँ पर यह सिखाया जा रहा है कि आप जंप करोगे जब, तो कैसे होता है ना कि आप जान रहे हो कि जंप करे ऊपर से पहाड़ आसमान में हवाई जहाज से जाने के बाद लोग कूदते हैं, जो जो पैरा जो आ, मैं वो कह सकता हूँ पैरा जो फोर्सेस होती हैं उनके लोग कूदते हैं, पैराशूट खुलता है। तो ऐसा थोड़ी है कि आसमान में ले आकर ट्राई कराते होंगे, अरे पहले उनको पहले सिखाना है कि कैसे कूदना है। कोई से बोलो ऊपर ले जाके चलो कूदो, है ना। तो भाई बेसिकली यहाँ पर क्या किया गया है उसके लिए, अब उन्होंने एक फर्स्ट वर्टिकल विंड टनल बनाई गई है। अब देखिए ये वर्टिकल विंड टनल है, ऊपर से वो कूदेंगे तो नीचे से हवा ऐसे आ रही होगी, तो वो हवा आपके डिसेंट को थोड़ा स्लो कर देगी, ठीक है ना। वो टनल कुछ इस प्रकार की है, ठीक है, कुछ टनल ऐसी होगी, वर्टिकल है, ऐसी टनल है, आप यहाँ से कूदेंगे तो यहाँ से हवा ऐसे आ रही होगी, ठीक है ना। ये हवा क्या करेगी, हवा आपके डिसेंट को थोड़ा स्लो कर देगी, ताकि अब ऐसा नहीं कि पता लगा यहाँ गिरे और फिर खत्म, खल्लास गया, tata bye bye finish. But यहाँ से क्या आएगा, जब हवा ऐसे ऊपर आएगी तो आपका डिसेंट स्लो हो जाएगा, तो आपको गिरने की प्रैक्टिस हो जाएगी। क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? ठीक है ना, क्लियर, बात क्लियर है कि नहीं? चलिए, तो इंडियन आर्मी की first vertical wind tunnel install कर दी गई है। कहां पर? एक स्पेशल फोर्सेस ट्रेनिंग स्कूल के अंदर, which is in Himachal Pradesh. Please note किया जाए, प्लीज नोट, ठीक है ना। तो इंडियन आर्मी ने इसको इंस्टॉल किया है हिमाचल प्रदेश में, और इस फर्स्ट वर्टिकल विंड टनल का नाम क्या है? उड़ान। प्लीज नोट किया जाए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अब देखिए एक और ट्रेनिंग है, एक्सरसाइज है यहाँ पर, एक्सरसाइज त्रिशूल। एक्सरसाइज त्रिशूल किसकी है? इंडियन एयरफोर्स की। इंडियन एयरफोर्स की एक्सरसाइज है एक्सरसाइज त्रिशूल। कहां पर हुई? ये बहुत लंबी जगह से हुई, लेह लद्दाख से शुरू कराया है, लेह इन कश्मीर से लेकर राजस्थान के नाल तक, ठीक है। तो बेसिकली ये बहुत बड़ी लंबी एक्सरसाइज है, त्रिशूल पूछना मुश्किल है क्योंकि इसका कोई लोकेशन भी नहीं है। बस ये हो सकता है कि हाँ त्रिशूल किसकी एक्सरसाइज है, तो इंडियन एयरफोर्स की ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, जो ट्रेनिंग कर दी जाती है, तो ट्रेनिंग देने के लिए एक्सरसाइज यहाँ पर ये है। तो इंडियन एयरफोर्स की ट्रेनिंग एक्सरसाइज है जिसका नाम है त्रिशूल, नोट कर लिया जाए, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, वर्ल्ड का हाईएस्ट फाइटर एयरफील्ड बना दिया गया है। वर्ल्ड का हाईएस्ट फाइटर एयरफील्ड, अब देखो हाईएस्ट बैटलफील्ड पता है आपको, हाईएस्ट बैटलफील्ड पता है आपको, ठीक है ना, लेकिन यहां पर वर्ल्ड का हाईएस्ट फाइटर एयरफील्ड, फाइटर लड़ने वाला और एयरफील्ड, ठीक है ना, to come up in Ladakh के न्योमा में, प्लीज नोट किया है, लद्दाख के न्योमा में होगा ये। और इसको कौन बना रहा है? ब्रो। कौन बना रहा है इसको? Bro. To be built by, to be built by ये ब्रो। अब ये ब्रो, ये कौन सा वाला ब्रो है ब्रो? ये वो वाला ब्रो नहीं है ब्रो जो आप बोलते हो ब्रो, ये दूसरा वाला ब्रो है ब्रो। सर कौन सा ब्रो है? ये ब्रो है सर बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन वाला ब्रो। तो लिख लो bro, border road organisation, border road organisation वाला ब्रो है ब्रो, लिख लीजिए ब्रो। तो वर्ल्ड का हाईएस्ट फाइटर एयरफील्ड कहां पर बन रहा है? लद्दाख में, ठीक है ना। कहां पर बन रहा है? लद्दाख में बन रहा है, लद्दाख के न्योमा में। कौन बना रहा है इसको? ब्रो बना रहे हैं ब्रो, ठीक है। ब्रो का आप यहां पर ट्विटर अकाउंट भी देख सकते हैं, ब्रो ने ट्वीट भी किया था अपने। Bro didn't even hesitate while telling all this, है ना, बस bro didn't even hesitate to explain this in this manner. यही जलवा है अपना, है कि नहीं? चलिए चलिए आगे आ जाते हैं, moving on to the next. अब बे सिस्टम्स पार्टनर्स, ओहो बे, ब्रो के बाद बे, बे समझते हो? कितने लोग हैं यहां पर जो बे समझते हैं? बहुत लोगों ने देखा होगा, इंस्टाग्राम चलाते होंगे, when bae does this, when bae does that, when this moment done by bae, ये बे बा क्या है? What is this bae? Anyone? क्या है ये? क्या है बे? क्या है बे ये? Anyone who can tell बे क्या है? महेंद्र प्रताप कह रहा है गलत बात, गंदी गंदी बातें कर रहे हो, क्या बे है? बे जानते हो कोई? Anyone who can tell what is bae? लिखते तो बहुत, एक लिख रहा है हनी। अबे ओ जी सुनते हो? अरे बे का मतलब पता क्या होता है? बे का मतलब होता है बिफोर एनीवन एल्स। इंस्टाग्राम देखते हो बस उसी में खुश हो जाते हैं मालिक, हमें मतलब ही नहीं, हमें तो अपनी वाली फीलिंग आ जाती है सर। अरे बे का मतलब होता है बिफोर एनीवन एल्स, तो वो किसी के लिए भी व्यक्त किया जा सकता है, कोई लड़के के लिए भी बोला सकता है, भाई लड़का बोल जाता है यू आर माय बे, तब तुम सबसे तुमसे तुमसे पहले कोई नहीं है, तुम्हारी सा, सारी इज्जत तुम्हारे लिए है कि नहीं? तो दैट इज बे, ठीक है ना। एक लिख रहा है पर्सनल गर्लफ्रेंड, जोर का पड़ेगा ना ठीक हो जाओगे, यही तो बात है, वही समझते हो बस एक ही चीज। चलो क्लियर, चलिए चलिए कोई बात नहीं। एक लिख रहा है term of endearment that is इधर, ओ भाई short for and acronym for. वैदवी ने लिखा है कि भाई शॉर्ट फॉर्म इसका है। चलो लेकिन आप उस दुनिया से निकल के आओ, यहाँ पर दूसरा हम बे की बात करने जा रहे हैं, उसको देख लेते हैं। तो Be Systems partners with L and T, L and T is an Indian company, ठीक है, to build what B V S ten all terrain vehicle in India. आप देख रहे हो नाम से पता चल रहा है ऑल टेरेन व्हीकल। अब एक ऐसा व्हीकल, ये देखिए आप, articulated all terrain vehicle A A T V, इसी को शॉर्ट फॉर्म में बी वी एस टेन कहा जा रहा है। अब आप जरा देखिए इसको, ये पूरा जो आप देख रहे हो ना, this is your A A T V, this is your all terrain vehicle. आप देखो कैसे है, अगर ऐसे जा रहा है तो ऐसे चल रहा है, एक, एक ऊपर भी आ गया फिर भी ये अपने नीचे से आराम से निकल के आ रहा है। कैसा भी टेरेन हो ये चीज चल जाएगी, ठीक है ना, कैसी भी टेरेन हो ये चीज जो है वो, ये क्या हो गया मालवीय को नंबर क्यों लिख रहा हो भैया, दो तीन चार पाँच छः सात एक, क्या हो गया है, कुछ नहीं ना, क्या हो गया। लक्ष्य जो इंडिया में काम करती है, इंडियन पार्ट ऑफ दैट, ठीक है, लक्ष्य माय बैड, इंडियन इंडिया में जो काम कर रही है, ठीक है, मैंने बताया ना बाहर से कंपनी आएगी तो उसमें इंडियन वर्जन होगा। क्लियर, क्लियर है भाई। चलिए, तो Be Systems partners L and T to build B V S ten all terrain vehicle in India, ठीक है। तो दिस वेरिएंट जो इंडिया में बनेगा उसको कहा जाएगा B V S ten Sindhu, B V S ten Sindhu. Clear, ठीक है, क्लियर, क्लियर है भाई। चलिए, इंपॉर्टेंट है यहाँ पर articulated all terrain vehicle, articulated all terrain vehicle A A T V, नाम क्या है इसका, बी वी एस एस टेन, और ये आपका किसने, कौन बना रहा है, Be Systems partnering with L and T. Please note करिए, ये इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछेगा what is B V S ten recently seen in news, ये क्या है, ये ऑल टेरेन व्हीकल है इंडिया, इन इंडिया, इंडिया के लिए बनाया गया है। क्लियर, तबीयत ठीक नहीं है भाई मेरी, थोड़ी सी आवाज से पता चल रहा होगा। आगे आ जाइए। नेक्स्ट, ऑपरेशन सजग किसने किया है? Indian coast guard. Please note कर लीजिए, बस इतना ही याद रखना है, सवाल सीधे पूछेगा। ऑपरेशन सजग किसने किया है? प्लीज नोट कर लीजिए। ऑपरेशन सजग किसने किया है? प्लीज नोट कर लीजिए, coastal guard, Indian coast guard. Clear? Love from Baaghi Ballia, Saransh, okay, love you all भाई, लव यू ऑल। चलिए चलिए, so Indian coast guard conducts operation Sajag coastal security drill to strengthen maritime safety and awareness. तो ऑपरेशन सजग काहे के लिए है? कोस्टल सिक्योरिटी एक्सरसाइज के लिए है, कोस्टल सिक्योरिटी ड्रिल के लिए, ठीक है। ऑपरेशन यहां पर सजग जो है वो किया गया इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा, नोट किया जाए, इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। नेक्स्ट आ जाइए, इंडियन नेवी ने यहां पर एक सेमिनार किया जिसको बोलते हैं स्वावलंबन 2023। अब ये जो सेमिनार है ना, इसका, इसको आप देखोगे है क्या ये, देखिए, this is basically, this is basically naval, naval innovation, मतलब कुछ नेवी जो है वो इनोवेशन की बात करेगी, एंड इंडिजनाइजेशन यानी जो चीजें खुद घर में बनाई हैं उसकी जो है चीजों के बारे में बताएगी। तो what is Swavlamban? What is Swavlamban? Swavlamban is basically naval innovation and indigenisation seminar, ठीक है। ये कहां पर हुआ है? ये न्यू दिल्ली में हुआ है, प्लीज नोट किया जाए, ये न्यू दिल्ली में हुआ है, प्लीज नोट किया जाए, प्लीज नोट किया जाए, ये न्यू दिल्ली में हुआ है, प्लीज नोट किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट आगे आ जाइए, सिंपली पूछेगा P seven heavy drop system क्या है, what is P seven heavy drop system, किसका है, ये पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पर ये मैंने डीआरडीओ की वेबसाइट से लिया है, डेवलप्ड बाय दी डीआरडीओ। तो basically it's an indigenous thing जो हमारे कंट्री में खुद बनी हुई है। पी सेवन से मतलब क्या हो गया, use for para drop of military stores, vehicle, ammunition, equipment, यानी कुछ भी चीज अगर बहुत ही भारी है और उसको आसमान से ड्रॉप करना है तो उसके लिए ये P seven heavy drop system आप यहाँ पर देख सकते हैं कैसा है। कुछ भी चीज ड्रॉप करनी है, कोई भी गाड़ी है, कोई व्हीकल है, कोई कोई लोड है, है ना, मान लीजिए किसी प्रकार का क्या है, कोई प्रकार का व्हीकल, कोई अम्यूनेशन, कोई इक्विपमेंट, ये सब चीजें कहां तक का, of seven tons, seven ton of weight, seven ton of weight class, ये है ना, ये P seven heavy drop system, ठीक है, ये पैरा ड्रॉप है मिलिट्री स्टोर्स का। मिलिट्री स्टोर पे जो, जो चीजें हैं उसको ड्रॉप करने के लिए यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है ना। ये डीआरडीओ के द्वारा डेवलप किया गया है, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लिया जाए। P seven heavy drop system please note कर लिया जाए, P seven heavy drop system please note कर लिया जाए।
क्लियर? नेक्स्ट आ जाइए, अगला देखिए, अब एक रेलवे स्टेशन है जिसका नाम जो है वो रख दिया गया है captain Tushar martyr captain Tushar Mahajan, captain Tushar Mahajan. So basically who was captain Tushar Mahajan, जिनके नाम पे जो उधमपुर रेलवे स्टेशन है ना वो चेंज कर दिया गया है। उधमपुर रेलवे स्टेशन का जो नाम है वो कर दिया गया है शहीद कप्तान तुषार महाजन रेलवे स्टेशन, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट है, इसको यहां पर नोट कर लिया जाए। Martyr captain Tushar Mahajan railway station, Udhampur railway station का नाम चेंज करके कर दिया गया। मैं बाकी के नाम ना भी बताता, लेकिन ये बता रहा हूं क्योंकि this is related to some armed forces officer, ठीक है ना। क्लियर है? क्लियर है? ठीक है। अब देखिए, who was captain Tushar Mahajan, कहां से इनके बारे में न्यूज पता चलता है? Basically he was in 9 para SF unit, ठीक है, also known as the 9 parachute commando. Captain Tushar Mahajan, ये ही gained recognition when and his respect for his bravery and leadership during a counter terrorism operation in Pampore in Jammu and Kashmir in February 2016। I think everyone knows about this thing, है ना। तो सबको यहाँ पर कैप्टन तुषार महाजन को के बारे में जान रहा है। कैप्टन तुषार महाजन के नाम पे ही शहीद कैप्टन, है ना, मार्टायर कैप्टन तुषार महाजन के नाम पे ये रेलवे स्टेशन का नाम जो है वो रखा गया। 9 पैरा एसएफ को ये थे, बिलोंग करते थे, ठीक है ना। चलिए moving on to the next, आगे आइए। अब ये देखिए यहाँ पर टाइम्स ऑफ इजराइल, इजराइल का अखबार है ये, इजराइल के अखबार का न्यूज है, advance sensors, hitech helmet, Israel's fifth generation battle tank revealed. अब देखो बैटल टैंक यहां पर रिवील किया गया है, फिफ्थ जनरेशन, भाई साहब फिफ्थ जनरेशन का बैटल टैंक रिवील किया गया है जिसका नाम है बराक। प्लीज नोट किया जाए। तो आपसे पूछेगा बराक क्या है? बराक एक फिफ्थ जनरेशन बैटल टैंक है। किसका? अरे भैया हट जाइए आप, किसका? ये है आपके इजराइल का। प्लीज नोट किया जाए, इजराइल का। तो ये आपका देख रहे हैं, ये आपका बैटल टैंक है। इस बैटल टैंक का नाम है बराक, प्लीज नोट किया जाए। बैटल टैंक का नाम है बराक, प्लीज नोट किया जाए। और ये जो बराक है बैटल टैंक, इसके अंदर आप देखिए जो लोग बैठा है इनको पूरा खोपड़िया पे इनके क्या हेलमेट पहने हुए हैं ये, ठीक है ना, पूरी खोपड़ी जो उनका पूरा मुंडी है उस पर पूरा हेलमेट लगा रहेगा। तो यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ना चश्मा जो लगा हुआ है, इस चश्मे से वो पूरा 360 डिग्री व्यू देख सकते हैं, बाहर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू 360 डिग्री जो है वो पूरा देखा जा सकता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू। तो बेसिकली यहाँ लिखा है कि एडवांस्ड सेंसर्स लगे हैं, है ना, हाई टेक हेलमेट है इसके अंदर। तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हेलमेट दिखा दिया मैंने, ठीक है ना। तो यही चीज जो है वो यहाँ पर भी मेंशन करी गई है। तो आपसे पूछ सकता है कि भाई fifth generation battle tank Israel का जो है उसका नाम क्या है? नाम है इसका बराक। या पूछ सकता है बराक क्या है? वो इजराइल का आपका फिफ्थ जनरेशन बैटल टैंक है, उसमें ये हेलमेट हेलमेट लगा है, उसका नाम भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। करनाल, कमल, लवी, क्लियर?
ठीक है, आगे आ जाइए। एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास, एक्सरसाइज युद्ध अभ्यास 2023 set to commence in Fort Wainwright. कहां पर है ये? यूएस में, अलास्का के यूएस में। तो भैया युद्ध अभ्यास जो है वो इंडिया और यूएस के बीच में होती है, प्लीज नोट कर लिया जाए। इंडिया और यूएस के बीच में होती है कौन सी युद्ध अभ्यास होती है, प्लीज नोट कर लिया जाए। ये यूएसए में होगी, ये कहाँ होगी? यूएसए में होगी। नेक्स्ट आ जाइए, देखिए इंपॉर्टेंट है, ये है C two ninety five aircraft. Now this aircraft is a game changer. ये एयरक्राफ्ट एक गेम चेंजर यहां पर हो रहा है। ये आप जो देख रहे हैं ये है आपका C two ninety five aircraft, please देख लीजिए, ये है आपका C two ninety five aircraft. अब ये जो एयरक्राफ्ट है ये बेसिकली नाइन टन्स का पेलोड कैरी कर सकता है और एज मैनी एज इसमें 71 ट्रूप्स कैरी हो सकते हैं at a speed of 260 knots. ठीक है, इसको बनाया किसने है? इसको स्पेन की कंपनी यहाँ पर Airbus defence and space manufacturers ने इसको बनाया हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है कि भारत ड्रोन शक्ति ये एक इवेंट था। ठीक है, भारत ड्रोन शक्ति ये एक इवेंट था, ठीक है, जो हुआ, और ये कहां पर हुआ था? ये हुआ था आपका भारत ड्रोन शक्ति गाजियाबाद में। ठीक है, गाजियाबाद में जो है ये भारत ड्रोन शक्ति इवेंट हुआ। राजनाथ सिंह जी जो हमारे हैं डिफेंस मिनिस्टर, वो यहाँ गए भी, और इसी के बाद यहाँ पर ये बोला गया कि ये जो सी ट्वेंटी टू नाइन्टी फाइव है, जो आपका ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ये इंडियन एयरफोर्स में क्या किया जाएगा? इंडक्ट कर लिया जाएगा। तो जब इंडक्शन होता है किसी भी चीज़ का तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर इस 295 का, ये जो आप देख रहे हो ना भारत ड्रोन शक्ति, भारत ड्रोन शक्ति कहाँ पर हुआ? ये आपका हुआ है गाजियाबाद, गाजियाबाद में। गाजियाबाद में आपको पता है कि हिंडन एयरबेस है, हिंडन एयरबेस गाजियाबाद का हिंडन एयरबेस है, तो वो गाजियाबाद में है वो, ठीक है। तो वहाँ पर ये भारत ड्रोन शक्ति भी हुआ, ठीक है, वहाँ पर ये ड्रोन्स का भी इवेंट हुआ, और उसके बाद राजनाथ सिंह जी ने C two ninety five transport aircraft को इंडक्ट किया था। अब ये है क्या? ये एक्चुअली अगर आप देखोगे तो ये एक मीडियम टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है, ठीक है। आपसे ये पूछ सकता है सी टू नाइन्टी फाइव है क्या? तो ये एक मीडियम टैक्टिकल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट है। ट्रांसपोर्ट से आप एक बात समझ पा रहे होंगे कि भैया ये क्या करेगा, ये नाइन टन्स ऑफ पेलोड, मतलब कुछ सामान अगर भेजना है तो वो इस ट्रांसपोर्ट से ले आ सकते हैं। मान लीजिए कोई वॉर हो रही है या फिर मिड ऑफ ओशन को सामान हमको भेजना है तो सी टू नाइन्टी फाइव से जो है हम लोग इससे जो है सामान भेज सकते हैं। इसके अलावा सेवेंटी वन ट्रूप्स भी हम इससे कैरी करके भेज सकते हैं। टू सिक्सटी नॉट्स की मैक्सिमम स्पीड से ये उड़ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात आई है कि भाई जो इंडिया का ये फर्स्ट है, इंडिया का ये फर्स्ट है, इसलिए और भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सी टू नाइन्टी फाइव एयरक्राफ्ट, इसको फॉर्मली अब इंडक्ट कर लिया गया है इंडियन एयरफोर्स के अंदर। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. देखिए थर्टींथ यहाँ पर तेरहवीं annual thirteenth Indo Pacific army chiefs conference, ठीक है, जिसको हम लोग ये बोल रहे हैं, क्या हो रहा है इसमें, इसमें ये थर्टींथ आपकी इंडो पैसिफिक जो नेशंस हैं उनके जो आर्मी चीफ्स हैं उनकी ये कॉन्फ्रेंस है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। क्या है ये कि जो आर्मी चीफ्स हैं वो सारे कंट्रीज जो इंडिया पैसिफिक के अराउंड हैं उन सारे कंट्रीज के जो आर्मी चीफ्स हैं उनकी ये कॉन्फ्रेंस है, ठीक है। और ये कॉन्फ्रेंस अभी न्यू दिल्ली में हुई है, इसलिए यहाँ पर ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। तो ये न्यू दिल्ली के अंदर हुई है, इसको ध्यान रखिएगा। पूछ सकता है कि भाई ये कहाँ पर हुई है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये thirteenth Indo Pacific army chiefs conference है, क्लियर। इसमें लगभग तीस कंट्री, तीस आर्मी चीफ्स यहाँ पर ज्वाइन करते हैं, थर्टी कंट्रीज के जो चीफ्स हैं वो ज्वाइन करते हैं। नाउ क्या हुआ, brought together army chiefs from thirty Indo Pacific nations, co-hosted by the Indian Army and the US Army Pacific. इसलिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, न्यू दिल्ली में हुई है, क्लियर है। एनडीए एस्पिरेंट गर्ल इंस्टा पर हो क्या तुम? एनडीए एस्पिरेंट यहाँ पर चल रहा है इंस्टाबाजी। अनुराग कह रहा है महेंद्र चौधरी वो रिप्लाई नहीं कर रही तो क्यों कर रहे हो मैसेज इतने, उसके लिए अपनी वैल्यू मत गिराओ यार, स्ट्रांग बनो ब्रो। लिख लीजिए भाई, आयुष कर, करवाल लिख लो। अभी मैं तुमको गैप दूंगा ना, बस खत्म हो रहा है, दस स्लाइड और है, डिफेंस खत्म हो जाएगा, गैप मिलेगा, पंद्रह मिनट गैप में नोट कर लेना जो नोट करना हो, फिर उसके बाद हम लोग फिर शुरू करेंगे, ठीक है ना, क्लियर। एनडीए फाउंडेशन जो आपका अभी चल रहा है ऑलरेडी वो फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो जाएगा, और जो नया बैच की बात कर रहे हो, नया बैच फर्स्ट ऑफ या फर्स्ट सेकंड या फिफ्थ अप्रैल के आसपास जो भी मंडे होगा वहां से शुरू हो जाएगा, ठीक है ना, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए नेक्स्ट। अब देखिए ये है आपका प्लेन और इसका नाम क्या है, डॉर्नियर डीओ 228। बस यही पूछ सकता है क्या है ये। तो ये आपका इंडियन एयरफोर्स ने इस पर्टिकुलर फ्लीट को, इस पर्टिकुलर एयर फ्लीट को यहाँ पर ऐड कर लिया है अपने अंदर, that is Dornier DO 228। इसको क्या किया गया, बना अपने अंदर ले लिया है, मतलब आ, अपने अंदर इंडक्ट कर लिया है। तो इसको बनाया किसने है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। प्लीज नोट किया जाए, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसको बनाया हुआ है, ठीक है ना। अभी ये पूछूंगा मैं कितने स्लाइड बन गए, मैं आपसे पूछूंगा कितने टॉपिक आपने ये लिख लिए। चलिए नेक्स्ट, ताइवान ने, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ताइवान ने रिवील किया है अपना पहला फर्स्ट डोमेस्टिकली बनाई गई सबमरीन को। ये है उसकी तस्वीर, डोमेस्टिकली बनाई गई ये सबमरीन है और ये ताइवान की है, चाइना के हट से, चाइना से हटके बनाई है, है ना। और इसका नाम क्या है, हाइकुन। प्लीज नोट करिएगा, पूछ सकता है हाइकुन क्या है, या फिर ताइ-, ताइवान ने जो अपनी फर्स्ट डोमेस्टिकली मेड सबमरीन है, ताइवान ने जो बनाई है, उसका नाम क्या है, दैट इज हाइकुन। या फिर पूछ सकता है हाइकुन क्या है, ताइवान की बनाई गई है। क्लियर है, नोट किया जाए, प्लीज नोट कर लिया जाए, प्लीज नोट कर लिया जाए। एनडीए फाउंडेशन का सिलेबस आपका जो अगर आकांक्षा त्रिपाठी, आकांश त्रिपाठी अगर जो, अ, लास्ट ईयर वाले बैच में जो भी बैच में हो जो चल रहा है उसकी बात पूछ रहे हो तो वो आपका by the month of April या मई तक खत्म हो जाएगा, ठीक है। फिर आपके लिए टाइम रहेगा, आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी, है ना, आप प्रैक्टिस सेशंस होंगे आपके लिए, ये सब चीज़ें आपके लिए प्लान करी गई हैं। चलिए आगे आ जाते हैं। Next, Indian air force gets Israeli Spike missiles. अब इजराइल की स्पाइक मिसाइल्स हैं, ठीक है, और ये आप देख पा रहे हैं, ये है वो तस्वीर स्पाइक मिसाइल्स की। तो बेसिकली या अगर कोई हमारा दुश्मन पहाड़ों के पीछे भी छुपा है, हिडन बिहाइंड माउंटेन्स, तो भी उसको ये मार सकता है। And can hit targets from short distance up to 30 kilometres, 30 kilometre तक हिट कर सकता है। तो पूछ सकता है कि स्पाइक मिसाइल्स किसके द्वारा बनाई गई हैं, इसराइल की है। इंडियन एयरफोर्स को ये मिसाइल मिल, मिसाइल्स मिल गई, ध्यान रखिएगा इंडियन एयरफोर्स को मिली है तो एयरफोर्स इसका इस्तेमाल करेगा। और अगर ठीक है फायरिंग और इसके ट्रायल्स जो है शुरू होंगे। खैर एनीवे, जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो ये, ये है क्या, ये आपका एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल्स है, ठीक है। और एन एल ओ एस का मतलब क्या है, non line of sight, non line of sight मतलब कोई अगर एनिमी हमारी साइट में नहीं है, हमको दिख नहीं रहा है, नॉन लाइन ऑफ साइट है, दिख नहीं रहा है, उसको भी ये मार गिरने का मादा रखता है, इसलिए हम इसको एंटी टैंक भी बोल रहे हैं। टैंक के खिलाफ ये मार कर सकता है, ठीक है। Can destroy enemy targets hidden behind mountains, इसी को बोला जा रहा है कि it is N L O S, that is non line of sight के बियॉन्ड है, फिर भी हम उसको मार सकते हैं, ठीक है ना, ठीक है ना। अपकमिंग बैच की बात कर रहा हूँ 2025 दोस्तों, उसका लॉन्च होगा सून अभी, और वो अप्रैल के फर्स्ट मंथ से दोस्तों यहाँ स्टार्ट होगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट, अब देखिए यहाँ पर इंडिया का anti tank guided missile Helina और दूसरा, दूसरा ध्रुवास्त्र कंप्लीट ट्रायल्स। तो अभी ट्रायल कंप्लीट हुआ है, ये आप देख रहे हैं, ये है वो हेलेना, वो मिसाइल है, ठीक है। और ये जो हेलेना है ये इंडिजिनसली बनाया गया है, इंडिजिनसली डेवलप किया गया है, ठीक है। डेवलप्ड हेलीकॉप्टर्स इसको लॉन्च कर सकते हैं। ये एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है, that is Helina. Please note किया जाए।
ठीक है ना। नाउ हेलेना का एक वेरिएंट है, हेलेना का एक वेरिएंट है जिसको हम क्या बोल रहे हैं, variant of Helina weapon system called Dhruvastra is also being inducted into the Indian Air Force. तो बेसिकली जो आपको यहां पर याद रखना है वो ये कि इंडिया का anti tank guided missile, India का एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल क्या है नाम है उसका, हेलेना नाम है उसका। दूसरा ध्रुवास्त्र जो एक अलग वेरिएंट है, ये ट्रायल कंप्लीट कर चुका है, ठीक है, और ये इंडिजिनसली बनाया गया है, हेलीकॉप्टर से लॉन्च हो सकता है। नाम याद रखना है आपको, हेलेना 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 हेलेना, ठीक है। ये दोनों चीजें यहाँ इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है, ये दोनों ही चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। क्लियर? चलिए moving on to the next, आगे देखिए। देखिए अब यहां पर स्वाति, ये कोई आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है, किसी को अपनी मैडम की याद आ गए तो मैं उसके लिए जिम्मेदार नहीं हूं। What is Swathi? देखिए स्वाति बेसिकली एक वेपन लोकेटिंग रडार है, ठीक है ना, बिल्कुल सही, जो काम आपकी मैडम ने किया वही है, आपको भी रडार पे ले आएंगी वो, आपको भी लोकेट कर लेती हैं और ये भी लोकेट कर रही है। याद करने का तरीका बड़ा कैजुअल है। तो स्वाति जो है वो क्या है, वेपन लोकेटिंग रडार है, ठीक है। अब क्या करना है इसका कि भाई ये स्वाति जो है ना, ये वैसे ही प्लेन्स में इस्तेमाल होता है या होती है, लेकिन ये जो स्वाति है ये अपने माउंटेन्स में इस्तेमाल होगा, ठीक है ना। ये माउंटेन्स में आप देख सकते हैं स्वाति को, बिल्कुल जैसे ही चढ़ चढ़ के एकदम खत्म हो जाओगे। सो इंडियन आर्मी ने लॉन्च कर दिया है, इंडियन आर्मी ने लॉन्च कर दिया है, induct not launch, in fact induct कर दिया है lighter and compact version of this weapon locating radar. एक इसका लाइटर वर्जन है स्वाति, वेपन लोकेटिंग रडार का नाम रखा गया है स्वाति, पर ये स्वाति हमारे प्लेन्स में भी इस्तेमाल होती है, ठीक है। पर ये जो स्वाति है इसको बोलेंगे हम लोग Swathi mountains, Swathi mountains. Website है देख लीजिए इंडियन डिफेंस रिसर्च विंग की, I D R W की ही वेबसाइट से निकाला हुआ है, ठीक है ना, ठीक है ना। रिपब्लिक डे की परेड में दिखाई गई थी। तो स्वाति माउंटेन्स बेसिकली क्या है, Swathi mountains, Swathi mountains W R W L R is an advanced, एक एडवांस है बिल्कुल, स्वाति एडवांस इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड, बहुत बढ़िया, फेज्ड एरे रडार, ठीक है ना, पूरा रडार में स्कैन कर लेंगी कहां पर छुपाया है वेपन, समझ में आ जाएगा। It is specially designed for operations in the mountains and high altitude area. Clear है। इसको डेवलप किसने किया है, it is developed by BEL. Please note किया जाए, लिखा होगा The Indian Army has taken a हाँ, दूसरी बात ध्यान रखना, even tracks friendly fire trajectories. मान लीजिए कोई अगर ऐसा ना हो कि हमारी फ्रेंड, हमारे ही दो, भाई दो, दोस्त की कोई मिसाइल आ रही हो, पता चला उसी को दाग दिया, तो वैसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल यूज हो सकता है, बिल्कुल यूज हो सकता है, एसएसबी के लिए बिल्कुल हो सकता है। So even tracks friendly trajectories, even tracks friendly trajectories, ठीक है। So the Indian Army has taken a significant stride in bolstering its battlefield surveillance. क्या कर रहे हैं ये लोग? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने क्या किया है, यहां पर डेवलप किया है इस पर्टिकुलर चीज को। वेरी इंपॉर्टेंट है, नोट कर लिया जाए, Swathi mountains. I hope this is now crystal clear to everyone. चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया, यूएस, जापान, इन सब की मिलकर क्या होती है? पार्टी। और पार्टी कहाँ होती है? उस पार्टी को बोलते हैं मालाबार। चारों कंट्रीज मिलकर करते हैं बढ़िया पार्टी मालाबार। और पहली बार ये पार्टी ऑस्ट्रेलिया में हुई है, प्लीज नोट कर लिया जाए। कभी आज तक ये पार्टी ऑस्ट्रेलिया में नहीं हुई। चार दोस्त थे, तो ऑस्ट्रेलिया एक दोस्त था, वो कहता था भाई मेरे घर तुम लोग कभी नहीं आते हो, अपनी अपने घर में हमेशा पार्टी करने मुझे बुला लेते हो, आओ कभी हवेली पे। तो अपने जो तीन, उनके बाकी तीन दोस्त थे, इंडिया, जापान, यूएस, वो तीनों पहुंच गए ऑस्ट्रेलिया। देखा अब पार्टी होगी इस बार ऑस्ट्रेलिया में, प्लीज नोट कर लिया जाए। सर ये current affairs इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है? हाँ भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किस में इंपॉर्टेंट होंगे? तहसीलदार के एग्जाम में या लेखपाल के एग्जाम में? क्लियर? बिल्कुल भाई, बिल्कुल यूज, बिल्कुल इस्तेमाल हो सकते हैं। चलिए चले आगे बढ़े। Next, defence ministry to switch to locally built operating system Maya. क्या सर सारे मैडमों के नाम ले रहे हो, अब मैं क्या करूं, नाम ही ऐसे रखते हैं हमेशा ये लोग। एक्चुअली क्या है कि अभी तक जो ऑपरेटिंग सिस्टम इस्तेमाल किया जा रहा था डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा, है ना, ऐसा बोला गया है कि भाई बहुत ज़्यादा साइबर अटैक्स या फिर क्राइम्स उस पर कमिट हो सकते थे, है ना, हमारा बहुत सारा क्रिटिकल उस पर नॉलेज इंफॉर्मेशन पड़ा हुआ है। तो डिसीजन लिया गया कि भाई जो इंक्रीजिंग साइबर अटैक्स हो रहे हैं, मालवेयर अटैक्स हो रहे हैं ऑन डिफेंस, उसको देखते हुए उन्होंने कहा कि हम ये ऑपरेटिंग सिस्टम छोड़ देंगे, ठीक है, और हम अपना इंडिजिनसली बनाया हुआ, यानी कि लोकली मतलब क्या हो गया, इंडिजिनसली बनाया गया, हम अपना खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम पे अब काम करेंगे, ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करेंगे। उस ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम क्या है, लिखिएगा Maya. Please note, indigenously built है ये माया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये है Maya, please note, please note, clear.
क्लियर? ठीक है भाई, चलिए आगे आ जाइए। Next, India inducts new, new Heron Mark two drones. अब देखिए हिरॉन मार्क टू ये ड्रोन्स, इन ड्रोन्स को इंडिया ने इंडक्ट किया हुआ है। India inducts new Heron Mark two drones, can stay in the air for 36 hour, 36 घंटे तक उड़ सकता है। पाकिस्तान और चाइना दोनों की लंका लगा सकता है, है ना, बॉर्डर पे तैनात रहकर। तो इंडियन एयरफोर्स ने, भाई आपको पता है इंडियन एयरफोर्स का एक प्रोजेक्ट भी चल रहा है, इसको बोलते हैं प्रोजेक्ट चीता। और प्रोजेक्ट चीता के अंदर वो ड्रोन्स के थ्रू ही सब एकदम ऐसी करने को तैयार है। तो इंडियन एयरफोर्स का ये प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट चीता, जिसमें यहाँ पर ड्रोन्स की मदद ली जा रही है, है ना, सर्विलांस होगा, सब चीज़ें होंगी। तो इंडियन ने, इंडिया ने क्या किया है, इन हेरॉन मार्क टू ड्रोन्स को इंडक्ट कर लिया है या फिर, अ, इंडियन उसमें ले आए हैं, ठीक है। सो ये जो हेरॉन मार्क टू ड्रोन्स हैं, ये ड्रोन्स काफ़ी लंबे डिस्टेंस तक उड़ सकते हैं, 36 घंटे तक एट अ स्ट्रेच एक बार में, है ना। मल्टीपल मिशंस पे इनका काम हो सकता है। ये 24/7 सर्विलांस कर सकते हैं टारगेट्स का, राइट। मॉडर्न इसके अंदर आप देखोगे 35,000 की फीट की ऊंचाई पर उठ सकते हैं, 150 फीट की स्पीड से, सॉरी 150 नॉट्स की स्पीड से ये उड़ सकते हैं। क्लियर? क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, Prabal, very very important Prabal. Prabal, Prabal क्या है? प्रबल क्या है? इंडिया की first long range revolver, please note किया जाए, इंडिया की पहली long range revolver, please note किया जाए, ठीक है। अब ये जो आप देख रहे हैं, this is Prabal, this is Prabal. अगला सवाल आपके लिए ये है कि बताइए प्रबल दोस्तक ये एक्सरसाइज किस किस के बीच में होती है? प्रबल दोस्तक, चलिए बताइए। तो ऑल अबाउट प्रबल में आपको ध्यान रखना है कि ये इंडिया की फर्स्ट लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर है, ठीक है। अब इसका फर्क क्या है, यहाँ देख रहे हो, इसको देखो आप, ठीक है। ये क्या होगा कि आप ऐसे बंदूक लिए और ऐसे करोगे ना, तो ये रिवॉल्वर का जो ऐसे ऐसे रिवॉल्वर है उसमें से एक उसका गोला ऐसे निकल आएगा, फिर आप उसमें बढ़िया एकदम कारतूस डाल दो, फिर उसको ऐसे करें खट बंद हो जाएगा। तो आपने कभी देखा होगा कभी कभी कुछ ऐसी रिवॉल्वर होती है, इनको ऐसे करना पड़ता है, ऐसे करके, फिर उसमें आप वहाँ पर क्या करेंगे, आप उसमें जो कारतूस है वो उसमें डालेंगे, राइट। तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट प्रोसेस है, पता लगा। तो अभी इसमें क्या हो रहा है इस रिवॉल्वर में कि आप ऐसे करोगे, झटका देंगे, उसका गोला बाहर निकल आएगा, फिर उसके अंदर आप क्या करेंगे, डाल सकते हैं कारतूस जो भी डालनी होती है, क्या कहते हैं उसको, ठीक है। तो ये आपका इस प्रकार का है प्रबल, प्रबल। तो ये प्रबल जो है ये इंडिया की फर्स्ट लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर है, इसको A W E I L ने बनाया है। ये जो A W E I L है, कोई अगर कानपुर का रहने वाला होगा उसको पता होगा, कानपुर में आर्म्स फैक्ट्री भी है, है ना, ऑर्डिनेंस आर्म्स फैक्ट्री भी है। तो कानपुर की जो आर्मापुर में, आर्मापुर में कानपुर यहाँ पर ये लोकेटेड है A W E I L, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है advanced weapon and equipment India limited. तो ये एक स्टेट ओन्ड कंपनी है जो मैन्युफैक्चर करी हुई है प्रबल को, प्लीज नोट कर लिया जाए।
ठीक है, ठीक है ना। Prabal is the also the first revolver equipped with side swing cylinder. बताया ना, साइड स्विंग है, आप ऐसे करोगे तो ऐसे गोला निकल आएगा बाहर को, फिर उसमें छह गोले होंगे, भर दो आप उसमें कारतूस, ठीक है ना। फिर लिखा हुआ है making it easier to pull the trigger. The problem with the most earlier versions क्या थी, that they had to be folded, आपको उसको फोल्ड करना पड़ता था, तब आप डालते थे उसमें कार्ट्रिजेस, जिसको मैं अब क्या बोल रहा था, ठीक है ना। तो प्लीज नोट कर लिया जाए। दूसरी बात, इस रिवॉल्वर की फायरिंग रेंज क्या है, 50 मीटर्स। फायरिंग रेंज क्या है इसकी, 50 metres. That's twice the range of other revolvers available in the market. जो मार्केट में अवेलेबल है उससे कम से कम दुगुनी, ठीक है ना। चलिए next, that is C cat exercise. अब जो सी कैट एक्सरसाइज है, ये बेसिकली सी कैट एक्सरसाइज कहां पर हुई, सिंगापुर। प्लीज नोट कर लिया जाए, सिंगापुर में ये हुई है। सी कैट कहां पर हुई है, सिंगापुर। सी कैट कहां पर हुई है, सिंगापुर। इसमें जो हमारी इंडिया की, अच्छा दूसरी बात ये मैं क्या है, ये मैरिटाइम एक्सरसाइज है, यानी कई सारे नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है। उसके बाद इसमें 20 इंडिया पैसिफिक कंट्रीज इन्वॉल्व हुए। इसका मतलब ये सी कैट जो है वो मल्टीनेशनल है, ठीक है ना, मल्टीनेशनल हो गई, क्योंकि इसमें आप देखोगे तो क्या है, कई सारे कंट्रीज है, 20 Indo Pacific maritime forces, right, commences the twenty second C cat exercise. फिर इसमें जो इंडिया की आईएनएस कुलिश है उसने पार्टिसिपेट किया, और ये एक्चुअली गई थी सिंगापुर के सेवेंटी सेवेंथ इंडिपेंडेंस डे में पार्टिसिपेट करने। तो जब वहां पर थी तो उन्होंने क्या किया, फिर सी कैट करने गई थी तो वहां पर थी तो उन्होंने सिंगापुर का सेवेंटी सेवेंथ इंडिपेंडेंस डे भी सेलिब्रेट कर लिया। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा कि maritime forces from 20 Indo Pacific partner nations वो सब यहाँ पर मिलती है, और उन्होंने यहाँ पर C cat South East Asia cooperation and training C cat इसमें जो है पार्टिसिपेट किया सिंगापुर के अंदर। प्लीज नोट कर लिया जाए, सी कैट सिंगापुर, और इसमें 20 नेशंस है, यानी कि मल्टीनेशनल एक्सरसाइज हो गई, और नेवल एक्सरसाइज है क्योंकि लिखा हुआ है मैरिटाइम फोर्सेस के लिए है, ठीक है, और इंडिया की तरफ से आईएनएस कुलिश थी, ठीक है ना। चलिए विंध्यागिरी, प्लीज नोट विंध्यागिरी। अब देखो यहां दो न्यूज है एक साथ बताऊंगा, प्लीज नोट देख लीजिए। Vindhyagiri, president Draupadi Murmu launches advance stealth frigate. अब ये फ्रिगेट है, ठीक है ना, ये आपकी फ्रिगेट है, इंडियन नेवी के लिए प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने लॉन्च कर दी है। अभी देखो खाली लॉन्चिंग हुई है, ध्यान ये रखना, ठीक है। नाम क्या है उसका, विंध्यागिरी। विंध्यागिरी क्या है, it is a Nilgiri class frigate built under project 17A। Project 17A के अंदर ये नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स हैं। अब नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स में कई सारे यहाँ पर शिप्स हैं, मैं आगे बताऊंगा। फ्रिगेट क्या होता है कुछ लोग पूछेंगे, तो फ्रिगेट बेसिकली क्या है, ये इसमें फ्रिगेट्स में डिग्री ऑफ जो स्टेल्थ है, यानी कि रडार के अंदर पकड़ जाने की जो चांसेस है वो कम होते हैं फ्रिगेट्स के अंदर, ठीक है। ये फ्रिगेट का एक बेसिक जो आइडिया रहता है, degree of stealth and low radar observability आपको फ्रिगेट्स के अंदर मिलती है। तो बेसिकली जो विंध्यागिरी है ये भी फ्रिगेट है, और ये लास्ट ऑफ द फ्रिगेट्स है जो बननी थी, ठीक है ना। आप देखिए यहाँ पर एक दूसरा न्यूज और है, सॉरी ये लास्ट ऑफ द है, दैट इज महेंद्रगिरी। जैसे विंध्यागिरी हो गया, विंध्यागिरी हो गया, विंध्यागिरी के बाद देख लीजिए महेंद्रगिरी। इंडियन नेवी ने इसको भी लॉन्च कर दिया है, बैक टू बैक लॉन्चिंग कहां पर हो रही है, मुंबई में हुआ है, ठीक है। तो महेंद्रगिरी जो है ये सेवेंथ ऑफ द वॉरशिप्स में है, this is India seventh warship of project 17 A series, right. और जो महेंद्रगिरी नाम पड़ा हुआ है, आपको पता, पता है कि ईस्टर्न घाट का जो हाईएस्ट पॉइंट है, ईस्टर्न घाट का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो आपका महेंद्रगिरी ही है, राइट। तो यहाँ पर जो इंडियन नेवी ने क्या किया है, अपनी स्टेल्थ फ्रिगेट, दैट इज उसका नाम क्या है, महेंद्रगिरी, उसको लॉन्च कर दिया है। ये महेंद्रगिरी की तस्वीर है। यहाँ पर देख लीजिए एक बार आप, देखिए ये शिप में ये नीलगिरी क्लास शिप्स हैं दोस्तों। नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स के अंदर आप देखोगे, नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स के अंदर देखो तो पहली कौन सी थी, नीलगिरी थी, देन उदयगिरी, तारागिरी, महेंद्रगिरी देखो ये लिखा हुआ है, हिमगिरी, दूनागिरी और विंध्यागिरी देखो ये लिखा है। तो जो न्यूज़ है मैंने आपको एक साथ कर दिया, अगर आपने नोट किया हो तो ये जो न्यूज़ है ये कब की है, इसमें डेट आई नहीं है, ये बात की है, और ये न्यूज़ देखो अगस्त की है, ठीक है ना। ये जो न्यूज़ थी वो बात की थी, लेकिन मैंने दोनों को एक साथ कर दिया ताकि आपको ये याद रहे कि विंध्यागिरी भी क्या हुई है, विंध्यागिरी भी यहाँ पर लॉन्च हुई है, ध्यान रखना, विंध्यागिरी भी लॉन्च हुई है, और उसके अलावा यहाँ पर महेंद्रगिरी भी लॉन्च हुई है। दोनों आपको एक साथ दिखेगा तो आपको याद करने में आसानी रहेगी, ठीक है। दोनों ही लॉन्च हुए हैं और इसलिए मैंने आपको ये लिस्ट भी लगा दी। ये देखिए यहाँ पर ये नाम है, ये नाम है, और देखो कब लॉन्च हुई। अब जो भी 2023 में लॉन्च हुई उसके लिए इंपॉर्टेंट, वो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। कौन से देखो 2019 है छोड़ दो, 22 छोड़ दो, 22 छोड़ दो, ये देखो 1 सितंबर 2023 को हुई है। कौन सी है ये? ये है आपकी महेंद्रगिरी, ठीक है ना। एक तो ये हो गया, याद रखना है अपन को, ठीक है। कमीशनिंग इन सबकी बहुत दूर है, कोई भी कमीशनिंग है क्या? नीलगिरी की कमीशनिंग देखो बोल रहा है मिड 2024 के आसपास। तो जो NDA 2 देंगे ना, NDA 2 2024, उनके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगी नीलगिरी की कमीशनिंग। जब नीलगिरी कमीशन होगी तो न्यूज में आएगी फिर से, ठीक है ना। फिर उसके बाद देखो 2025 छोड़ दो, 26 छोड़ दो, 27 छोड़ दो, 25 25 25, किसी का भी कमीशनिंग इंपॉर्टेंट नहीं है। अगले साल जो NDA 2 होगा, NDA 2 2024 का जो एग्जाम है, जो आपका एक्चुअली होना है 1 सितंबर 2024 को, उनके लिए ये वाली शिप, ये वाला इंपॉर्टेंट होगा ये, क्योंकि नीलगिरी की कमीशनिंग डेट हो सकती है कहीं बीच में, in the month of June July, June July August के आसपास, तो एग्जाम में आ सकता है। लेकिन महेंद्रगिरी अभी खाली लॉन्च हुई है 1 सितंबर, देखो विंध्यागिरी लॉन्च हुई है 17 अगस्त 2023, तो ये आपको याद रखना है। ये 22 का 20 का है छोड़ दो, ये 22 का है छोड़ दो। क्लियर है? क्लियर क्लियर है?
बस ये तो खत्म ही हो रहा है डिफेंस तो ये नोट कर लिया महेंद्र की। मैं इसीलिए देखो जितना भी ऐसे मैंने सुमेधा का भी किया, आईएनएस सुमेधा की न्यूज़ अलग अलग टाइम पे आई है, बार बार अलग अलग टाइम पे, कभी वो मोजाम्बिक पहुंचती है, कभी वो इजिप्ट पहुंचती है, कभी वो किसी और ब्राइट एक्साइज ब्राइट स्टार पहुंच जाती है, राइट। इजिप्ट पहुंची, मोजाम्बिक पहुंची, कीनिया पहुंची, तो मैंने सारा आईएनएस सुमेधा एक जगह लेके आ गया। मैंने आपको बहुत सारी एक्सरसाइज लगातार कराई एक ही जगह, बल्कि वो अलग अलग मंथ्स की है, वो अलग अलग मंथ की थी, लेकिन मैंने एक ही जगह करा दिया, आपको सब पता होना चाहिए। वैसे देखो ये दो अलग अलग मंथ्स की है ना, आप सोचो ये आई थी न्यूज़ सितंबर में, ये न्यूज़ आई थी अगस्त में, अब अगस्त और सितंबर की न्यूज़ मैं एक साथ लेके आ गया। इंडियन नेवी ने लॉन्च की स्टेल्थ फ्रिगेट महेंद्रागिरी और दूसरा यहाँ पर देखो विंध्यागिरी। ध्यान रखना ये दोनों स्टेल्थ फ्रिगेट हैं, नीलगिरी क्लास को बिलोंग करती है और ये फ्रिगेट्स हैं, ध्यान रखना। ये पूछ सकता है what is, what is Mahendragiri, what is Vindhyagiri, सवाल ये आ सकता है what is Mahendragiri, what is, what is Vindhyagiri, answer हो जाएगा फ्रिगेट्स। क्या है ये? फ्रिगेट्स। नोट किया जाए, आंसर हो जाएगा frigate. Very very important. Clear, clear है? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, moving on to the next. अब देखो ये अब शुरू होगा यहां से आपका, यहां से आपका मैं दो स्लाइड में कवर करा दूंगा आपके सारे नोबेल प्राइजेस, ठीक है, जितने भी अभी आए हैं। अब देखो ये समझना नहीं है कि इसमें क्यों मिला, मतलब ये समझना नहीं है कि था क्या, लेकिन अभी आपको ये क्लियर होना चाहिए कि अगर हम एनडीए की बात कर रहे हैं तो वहां पर ये सवाल पूछा जाएगा कि किसको मिला और किस फील्ड में मिला, तो आपको उतना बस पता होना चाहिए फिलहाल के लिए, आपके लिए इस तरह डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सारे के सारे नोबेल प्राइजेस जो है वो एक बार में यहाँ पर लिखूंगा और आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि एक बार में आप भी लिख लीजिएगा नोबेल प्राइज विनर। जितना भी, जितना भी मिलिट्री एक्सरसाइजेस थी, जितने भी डिफेंस अपडेट्स थे, वो सब मैंने आपके ऑलरेडी पूरे कर दिए हैं, ठीक है। अगस्त से लेकर बताओ कितने हुए, यहां तक कितने मिलिट्री एक्सरसाइज हुए, एक बार कमेंट करके बता दीजिए जरा सब लोग कितने हुए, प्लीज कमेंट करके बता दीजिए। सत्तर हो गए होंगे ना लगभग। भाई मेरे पास स्लाइड ही हो गई है यहाँ पर सिक्सटी नाइन, और स्टार्टिंग की दो स्लाइड हटा दो सिक्सटी सेवन। और मैंने एक एक स्लाइड पे कई कई एक्सरसाइज कराई हैं आपको, तीन तीन एक्सरसाइज कराई हैं, राइट। तो मैं मान के चल रहा हूँ सेवेंटी तो हो गए होंगे, सेवेंटी हो गए होंगे, राइट। अब आप सोचो सत्तर अगर हो गए, भाई ये सत्तर ना बहुत इंपॉर्टेंट है, सत्तर के बाहर समझ लो कुछ नहीं आने वाला है अभी। अब देखो सत्तर टॉपिक्स आपने किए और कितने महीने के हुए ये, अगस्त से लेकर दिसंबर तक के हो गए डिफेंस के। अब जरा ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो जनवरी फरवरी भी आएगा, वो भी कराऊंगा, जितने भी कर लोगे भाई जनवरी फरवरी का मिला के मान लो बीस और बढ़ जाएंगे, तो आपके पास नाइन्टी टॉपिक्स ऐसे होंगे जो डिफेंस के होंगे ऑलमोस्ट डिफेंस के। और दोस्त इन नब्बे में से आपको कम से कम तीन सवाल तो देखने को मिल सकते हैं, दो से तीन तो आपको डेफिनेटली देखने को मिलता है। दस सवाल आएंगे current affairs के, दस सवाल आएंगे, इन दस current affairs में आपको इनमें से इतने तो मिल जाएंगे। और कुछ ऐसा बहुत टफ भी नहीं है, एक्सरसाइजेस कराई हैं, कुछ कुछ आपको वो कराई हैं कि भैया जैसे प्रोजेक्ट उद्भव, मिलिट्री फेस्टिवल है ना, उसके अलावा कुछ कुछ मैंने कंबाइन कर दिया, summer air defence system, Israel की कुछ मिसाइल्स, यहाँ वहाँ की मिसाइल्स, चाइना की, ताइवान की सबमरीन, ठीक है ना, बराक, ये सब चीज़ें कराई हैं। साठ लिखे कोई बात नहीं। अब आप ये सोचो, अब स्टूडेंट ये कहते हैं सर इतना करा देते हो, अब मालिक एक बार बताओ, किसी ने अगर साठ भी लिखे हैं मान लो, कितने महीने का, पांच महीने का, फाइव मंथ्स में सिक्सटी डिफेंस के current affairs डिवाइड कर लोगे तो ये होता है बारह, यानी कि एक मंथ में, वन मंथ में बारह current affairs भी नहीं पढ़ोगे क्या डिफेंस के? भाई वन मंथ में बारह current affairs का मतलब तीस दिन में, थर्टी डेज में बारह current affairs, एक पर डे भी एक करंट अफेयर नहीं बन रहा है, डेट्स नहीं पूछी जाएंगी। डिफेंस में नब्बे current affairs कर लिए तो आपको एग्जाम में दो तीन सवाल डेफिनेटली मिल जाएंगे, जैसे मैंने इतने में करा दिए, ठीक है, जैन और फेब और कर लेना इसके बाद, ठीक है, ठीक है। Current affairs, जय जय श्री राम सर, जय श्री राम सर। एनडीए कर, पूछ रहा है कब होगा current affairs स्टार्ट होगा, अब चार मार्च तुम लोग का बैच शुरू होगा तो current affairs वहां स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, मैं ही पढ़ाऊंगा आप लोगों को। क्लियर? अरे है कि नहीं, मान रहे हो कि नहीं मान रहे हो कुमार, नाम रहे हो कि नहीं मान रहे हो कि नहीं मान रहे हो? भाई अगर आपके साठ सवाल ही बनाए हैं आपने और ये सब मिला मिलू के, एक्सरसाइज मिला लो, जितना भी इफ एंड बट हुआ है सब मिला लो, भाई क्या बार, क्या क्या बताओ, हर महीने बारह करंट डिफेंस के current affairs याद करना भारी है क्या?
हर महीने अगर पढ़ रहे होते तो क्या बारह current affairs याद करना बहुत बड़ी बात है क्या डिफेंस के? नहीं ना। अरे सिंपल है, अभी मैं पूछूंगा आप लोग लिखना शुरू कर दो, बताओ अच्छा व्हाट इज समर, बता दो, अब रिवाइज करो ना। व्हाट इज समर सबको पता है sir, surface to air missile आपका जो डिफेंस सिस्टम है वो है फॉर एश्योर्ड रिहेबिलिटी, आपका रिटेलिएशन, फुल फॉर्म भी याद होगा sir, surface to air missile for assured retaliation. Sir ये क्या है आपको बता दिया, एयर डिफेंस सिस्टम है। फिर मैं पूछूंगा प्रबल क्या है, आपको पता है लॉन्ग रेंज रिवॉल्वर है। फिर मैं पूछूंगा बता दो महेंद्रगिरी क्या है, अब आपके दिमाग में है क्योंकि सर ने एक साथ पढ़ाया हुआ है, महेंद्रगिरी भी है और आपके साथ संध्यागिरी भी है, दोनों साथ एक साथ चीजें पढ़ी हैं। फिर हम लोग ने ऐसी और स्टार्टिंग में पढ़ा हुआ था, है ना, हमने अर्नाला, हमने हमने एंटी सबमरीन वॉरफेयर जो है वो एक साथ करी है। हमने देखा अर्नाला, आमनी, आपका एंड्रॉथ, सब एक साथ देखा, तो Amni was the fourth one, वो भी हमको पता है, है ना। I N S Sumedha हमने सब जगह देखा, लार्ज सर्वे वेसल हमने देखा I N S Sandhayak starting में, राइट। हमने इस तरह से बहुत सारी चीजें, हमने बराक देखा, हमने हाइकुन देखा, हमने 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 जो है इस तरह से बहुत सारी चीजें देखी, राइट। याद है कि नहीं भाई, याद है कि नहीं? आयरन स्टिंग देखा, हेरॉन ड्रोन देखे, बहुत सारी एक्सरसाइजेस देखी, यस और नो? चलिए तो अब जो है यहां से मैं आपको कराऊंगा, पहले ये चीज देख लीजिए, एक मैं टॉपिक कवर करूंगा चंद्रयान वाला, क्योंकि इंपॉर्टेंट है। अगस्त के महीने में चंद्रयान की लैंडिंग हुई थी, तेईस अगस्त के दिन लैंडिंग हुई थी, और तेईस अगस्त के जब लैंडिंग हुई थी तो उसके बारे में बताऊंगा आपको। उसको प्राइम मिनिस्टर मोदी ने नेशनल साइंस डे के रूप में मनाने की बात करी है, ठीक है। तिरंगा पॉइंट क्या है वो बताऊंगा, ठीक है। इस तरह की और इन्फॉर्मेशन दूंगा जो जनरली आपने नहीं सुनी होगी, वो बताऊंगा आपको, ठीक है। बट अभी के लिए फिलहाल यहाँ पर एक बार नोबेल प्राइजेस कर लेते हैं ताकि एकदम क्रिस्टल क्लियर यहाँ पर हो जाए। क्या आया है? अरे भाई भेज दो, दोनों आए हैं तो ब्रेक दे देंगे तब चले जाएंगे भाई। चाउमीन आया है और मंचूरियन आया है, तो इतना कर लो जल्दी से, और मेरे मुंह में पानी भी आ गया है, तो इतना कर लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। चलो आ जाओ, चलो देखते हैं। सिर्फ आपको ऑप्शन वाइज याद करना है, बिल्कुल भी नहीं आपको, बिल्कुल भी आपको समझना नहीं है, कल नहीं लगानी। देखो जरा यहाँ पर फिजियोलॉजी या फिर in the field of medicine किसको मिला हुआ है, बस नाम याद कर लो।
Katalin Kariko and Drew Weissman को मिला हुआ है। बस आपको ये टेबल हमेशा याद रखनी है, एग्जाम में यही पूछेगा किसको मिला है, Katalin Kariko and Drew Weissman को मिला है। डेट याद नहीं करनी है, मैंने खाली लिख दिया है कि इस सीक्वेंस में मिले थे, ठीक है। वो आपके दिमाग में होना चाहिए कि कौन, कभी ऐसा इंटरव्यू में बात हो गई कि चलो बता दो सर, आपने कहा अच्छा प्राइजेस पता है आपको, हाँ पहले कौन सा मिलता है, पहले कौन सा मिला था, तो वो आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, दो तीन चार ऐसे मिला हुआ है, ठीक है। अब ये क्यों मिला है? For the work on M R N A vaccines. बस आपको कभी ऑप्शन में ये चमक गया कि एम आर एन ए वैक्सीन्स पे कुछ वर्क के लिए मिला है, बस आपको इतना याद रखना है कि मेडिसिन की फील्ड में नोबेल प्राइज जो दिखा है मिला है वो मेडिसिन की फील्ड में एम आर एन ए वैक्सीन्स के काम जो काम किए गए हैं इसके ऊपर उसके लिए मिला है। ये आपको यहां पर याद रखना है, ठीक है ना, क्लियर है। आगे आ जाइए, नेक्स्ट फिजिक्स की फील्ड में क्यों मिला हुआ है। अब देखिए फिर किसको मिला है, पहले ये मिला है आपके पियरे ऑगस्टिनी को, देन फ्रैंक क्रॉस को एंड एनी एनी हॉलर को। यहाँ स्पेलिंग थोड़ी गलत लिखी है, एनी जी को ध्यान रखना। इन तीन लोगों को मिला है, नाम चमकना चाहिए, Pierre Augustin, Frank Krause and Anne Huller, ठीक है ना। अब ये क्यों मिला है ध्यान रखना, ये इसलिए मिला है कि जो हमने स्टडी करी है इलेक्ट्रॉन की, ठीक है, for the study of electron dynamics in matter regarding what, कि experimental methods that generate the attosecond pulses of light for the study of electron dynamics. ये सब चीजें ना मैंने एक्चुअली बैच के अंदर बहुत अच्छे से समझाई है। यहाँ पर अगर कोई स्टूडेंट है बैच का तो बताएगा कि हाँ मैंने चीज़ एक्सप्लेन करी है, बट अभी फिलहाल चूंकि हम शक्ति बैच में हैं और दूसरी बात समझने के लिए ठीक है, लेकिन आपके एग्जाम में ये तो पूछेगा नहीं कि क्या है बताओ पूरा लिखो उसके ऊपर। तो आपको एग्जामिनेशन में एक नंबर चाहिए ना, एक नंबर चलने के लिए आपको इतना पहचान में आना चाहिए कि इसमें फिजिक्स में क्यों मिला है, स्टडी ऑफ इलेक्ट्रॉन जो attosecond pulses of light generate कर रहे हैं, ठीक है, for experimental methods that generate attosecond pulses of light for the study of electron. Study of electron के लिए जो attosecond pulses of light generate हो रही है उसके लिए यहां पर मिला हुआ है, ठीक है, इतने में आपको पता होना चाहिए, क्लियर है, ठीक है। तो जहां पर जो बैच के स्टूडेंट्स हैं वो जान रहे हैं। नेक्स्ट, केमिस्ट्री के लिए क्यों मिला हुआ है, केमिस्ट्री के लिए मिला, किसको मिला है पहले देखो, मैं माउंगी जी ब्रेउंडी बावंडी, क्या हो गया इनको, क्या क्या उन्होंने पी लिया पता नहीं, बावंडी एकदम बावंडी हो गई है। Then Louis E Brus, then Alexei I Ekimov. तो इन तीनों को मिला हुआ है, नाम पहचान लीजिए, बस बरादरी के लगने चाहिए एग्जाम के टाइम पे कि अच्छा इनको इनको मिला है, ये नाम चमकना चाहिए आपके सामने, ठीक है ना। चलिए, तो किस लिए मिला है इनको, क्वांटम डॉट्स में जो स्टडी करी है, please note, for discovery and synthesis of quantum dots. कहीं भी वर्ड चमक गया क्वांटम डॉट्स तो भाई इन बावड़ी बेवंडी जी को दे दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको वर्ड चमक गया कहीं भी क्वांटम, क्वांटम डॉट्स तो तुरंत टिक मारना है अपन को, किसके लिए, केमिस्ट्री के लिए। यहां पर जरा भी वर्ड चमक गया क्या, attosecond, attosecond pulses ऑफ लाइट, या वर्ड चमक गया, स्टडी ऑफ इलेक्ट्रॉन। अब फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है लेकिन देख रहा हो इलेक्ट्रॉन की स्टडी में मिला हुआ है, ठीक है ना। फिर उसके बाद आइए क्या फिजियोलॉजी में जरा भी वर्ड चमक गया, एमआरएनए, वैक्सीन, तुरंत हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे आ जाते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट लिटरेचर में किसको मिला है? जॉन फॉस। अब लिटरेचर की फील्ड में अगर जरा भी मिल गया, for his innovative plays and prose which give voice to the unsayable, जो वॉइस जो उठा नहीं पाते हैं उनके ऊपर लिखी गई चीजें, for his innovative plays and prose, किसके ऊपर क्या इश्यू था? वॉइस ऑफ द अनसेबल, उनके लिए यहां पर जॉन फॉस को लिटरेचर के अंदर मिला हुआ है। पीस का अवार्ड किसको दिया गया है? नरगिस मोहम्मदी को दिया गया। एवरीवन नोज हर नेम, क्योंकि शी फाउट फॉट फॉर जो हिजाब वाला मामला हुआ था ईरान के अंदर भी, ठीक है, तो for her fight against the oppression of women in Iran and her fight to promote human rights and freedom for all, ठीक है, तो प्लीज नोट कर लीजिए, ठीक है, ये ऑपरेशन ऑफ वुमेन ईरान के ऊपर इनको मिला था, उनके अगेंस्ट फाइट लड़ने के लिए। फिर उसके बाद आपका ये जो रिस्क बैन प्राइज होता है इन इकोनॉमिक साइंस, ये मिला है क्लॉडिया को, क्लॉडिया गोल्डन को मिला हुआ है। किस लिए? बस आपको एक ध्यान रखना है, वुमेन्स लेबर मार्केट आउटकम्स, ये की की वर्ड्स जो है वो आपको बस यहां पर याद रखने हैं। सर नरगिस जी को दिखा दो एक बार, ऐसी कोई पर्सनल डिमांडें आप लोगों की पूरी यहां नहीं की जाएंगी। हिमांशु वर्मा क्लियर लिख लिया सबने? चलिए अब आ जाइए, मैं यहां पर थोड़ी बात करूंगा चंद्रयान की, चंद्रयान थ्री की। कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन जो शायद आप लोगों को नहीं पता होंगी, बाकी सब तो पता ही है। सबसे पूछूंगा, बताइए जरा चंद्रयान थ्री लैंड कहाँ किया था? Anyone in the comment box जो बता सकता है चंद्रयान थ्री की लैंडिंग कहाँ पर हुई थी, मून पे कहाँ लैंडिंग हुई थी ये बताओ। सर खोपड़ी फटने वाली है, महेंद्र प्रताप कह रहा है, खोपड़ी को बांध लो बेटा, फटे ना एकदम। बहुत बढ़िया, साउथ पोल, ठीक है ना। तो चंद्रयान थ्री की जो लैंडिंग है, Chandrayaan three lands on moon, और मून में आपको पता है कि ये साउथ पोल की तरफ लैंड हुआ था, क्योंकि वहां से काफी प्रॉस्पेक्ट्स आ रहे थे वाटर के मिलने के, और इंडिया ये करने वाला फोर्थ कंट्री हो चुका है to land on the lunar surface.
मून पर उतरने वाला है, लैंड करने वाला है, इंडिया फोर्थ कंट्री यहाँ पर हो चुका है, एवरीवन नोज। तो जो लैंडर था इस चंद्रयान में वो था विक्रम, और जो रोवर था वो था प्रज्ञान, ठीक है ना। So lander was Vikram, rover was Pragyan. What is lander? जो उतरेगा वो लैंडर होगा, जो लैंड करेगा मून पे that was that was Vikram, और जो उतरने के बाद निकलेगा वहां से, उसके अंदर से, लैंडर से, और टहलेगा मून, मून के सरफेस पे, वॉक करके आते हैं, that is rover is Pragyan, ठीक है। तो पीएम मोदी साहब ने ये कहा कि ऐसा है, इस दिन को हम लोग अगस्त तेईस को नेशनल स्पेस डे मनाएंगे। ये आप लोगों को पता था कि नहीं, बता दो पहले। ये आप लोगों को पता था कि नहीं पता था, बता दीजिए। हमारे यहाँ चाउमीन कहा जाता है, बहुत लोग दिल्ली वासी होते हैं और स्पेशली साउथ दिल्ली के होते हैं, मतलब थोड़ी अंग्रेजी वाले लोग जो होते हैं वो नूडल्स कहते हैं उसको, है ना। तो भैया शौर्य वाले लोग भी इसको लिख लेना, ठीक है। मैंने जब इसको और देखा थोड़ा सा, आज मैं दोबारा से बना रहा था तो कुछ चीज़ें ऐड ऑन करके लेके आया हूँ, ठीक है, उसको लिख लेना। इंडिया जो है तेईस अगस्त को नेशनल स्पेस डे मनाएगा। दूसरी बात, जहां पर चंद्रयान थ्री का लैंडर उतरा था उस जगह को बोला जाएगा, लिख लीजिएगा, Shiv Shakti, very very important. और जहां चंद्रयान टू लास्ट टाइम वाला लैंड किया था, जो जिसका कनेक्शन टूट गया था एंड द मिशन फेल्ड, जहां चंद्रयान टू लैंड किया था उसको कहा जाएगा Tiranga point, very very important दोनों ही चीजें। और ये ऑफिशियली, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूं, it is officially designated by the prime minister Modi ji. Clear clear clear? ये दोनों पॉइंट पता थे, नहीं पता थे तो लिख लीजिए, ठीक है। जहां चंद्रयान थ्री का लैंडर लैंड किया, that was, that is called as Shiv Shakti. और जहां चंद्रयान टू टच डाउन किया था, भाई ऑब्वियसली लैंड नहीं किया था, मैं गलत बोल गया कि जहां चंद्रयान टू लैंड किया था, चंद्रयान टू जहां टच किया था that was, that will be called as Tiranga point, ठीक है। और जहां चंद्रयान थ्री लैंड किया that is called as Shiv Shakti. Clear? Sir I am JEE aspirant, I am going to NDA two because अभी स्टेट बोर्ड चल रहे हैं, ठीक है। एनडीए टू की तैयारी करना, और अच्छा तुम स्टेट बोर्ड पार हो जाओगे, तुम्हारे लिए एक मॉर्निंग बैच आएगा शौर्या का, शौर्या मॉर्निंग करके लेके आएंगे तुम्हारे लिए, ठीक है। तो तुम मॉर्निंग बैच भी पढ़ सकते हो, स्कूल जाना नहीं होगा। और एक शौर्या इवनिंग में चलेगा, शौर्या हमारा नॉर्मल चलता है, तो जो, जो स्टूडेंट स्कूल जाने वाले होंगे वो उसमें पढ़ सकते हैं। चलिए इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखिए यहाँ पर ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये है कैप्टन फातिमा वासिम, ठीक है, फर्स्ट फीमेल मेडिकल ऑफिसर, ये पहली फीमेल मेडिकल ऑफिसर है to be deployed on the Siachen glacier, please note कर लिया जाए। Captain Fatima Wasim marks history, Wasim नहीं है वसीम है, marks history as first female medical officer who is deployed as the Siachen glacier.
प्लीज मार्क कर लीजिए, सियाचिन ग्लेशियर्स, प्लीज मार्क कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए ये भाई बहन है, इनको सब लोग पहचानते हैं, ये आर प्रगन-, प्रगनंदा है, ठीक है, और इनकी जो सिस्टर है R Vaishali. Now R Vaishali becomes the grand master, joins R Praggnanandhaa to become world's first brother sister duo. तो ये पहले वर्ल्ड के फर्स्ट ब्रदर सिस्टर डुओ हो चुके हैं, भाई बहन जो आपके ग्रैंड मास्टर बन चुके हैं। तो right now R Vaishali has become the grand master and R Praggnanandhaa, तो आपको पता है कि मैग्नस कार्लसन को पता नहीं कितने बार हरा चुके हैं, मैग्नस कार्लसन को पता नहीं कितनी बार हरा चुके हैं ये, है ना, कई बार इनको हराया हुआ है। आर प्रगनंदा में बहुत छोटे से हैं ये, और अब इनकी सिस्टर भी जो है वो एकदम यहाँ पर, ठीक है। तो बस ये है कि हाँ, किस प्लेयर, किस आर प्रगनंदा या R Vaishali recently seen in news, किस फील्ड को बिलोंग करती है, किस, अ, स्पोर्ट्स को, तो ये चेस प्लेयर है, ये पूछा जा सकता है, ये चेस प्लेयर है, प्लीज नोट कर लिया जाए। नेक्स्ट, अभी इनके बारे में डिफी-, डिटेल है, इसको आप यहाँ पर याद कर सकते हैं, मैं इसमें नहीं जाऊंगा, हटा ही देता हूँ उसको। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। देखिए विजय हजारे ट्रॉफी कौन जीता है यहाँ पर 2003 की, 23 की, sorry, Vijay Hazare trophy is won by Haryana, please note करिए हरियाणा। और हरियाणा ने ऐसा करने में मेडन पहली बार जीता है, first title Vijay Hazare trophy. पहले जो है किस चीज की, क्रिकेट की, क्रिकेटर थे ना एक विजय हजारे, पहले कौन बनेगा करोड़पति आता था, तो कौन बनेगा करोड़पति में शायद उसके, उसका एक, अ, हाइप एड भी आता था, ये है मिस्टर विजय हजारे, और हजारे की जगह नाम बदल दिया था शायद, ये है मिस्टर विजय नजारे, क्रिकेट की दुनिया के उभरते सितारे, लाइफ में ना कभी मारा चौका, waiting for a loose ball ना मिला मौका, वन डे डूइंग झाड़ू पोछा, कोच ने पूछा कभी अंपायर बनने का देखा, फिर अंपायर बन के उन्होंने तबाही मचाई, हर अपील से पहले अपनी उंगली उठाई, आज भी हैं, आज भी हैं पकड़े ये उम्मीद की डोरी, don't lose hope is the moral of the story. तो इस तरह कुछ ऐड था जो उस वक्त चलता था। तुमको मेरे मंचूरियन और नूडल्स की बड़ी पड़ी है। चलिए आगे आ जाइए। तो यहाँ विजय हजारे ट्रॉफी की बात करें तो हरियाणा फर्स्ट टाइटल यहाँ पर जीत चुका है। तमिलनाडु ने मैक्सिमम 5 बार जीता हुआ है। मैक्सिमम टाइम्स कौन जीता है विजय हजारे ट्रॉफी? वो तमिलनाडु जीता हुआ है। Next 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 next, Meghalaya के, मेघालय का है ये, मेघालय का नाम है टर्मरिक का हल्दी, दैट इज लकाडोंग टर्मरिक, इसको जीआई टैग दिया गया है। तो आपसे खाली इतना ही पूछा जाएगा कि भाई ये लकाडोंग टर्मरिक कहाँ का है, और दोस्तों उसमें एक ऑप्शन बाई गॉड कह रहा हूं लद्दाख जरूर होगा। आप लद्दाख मार्क कर दोगे, टीचर ऐसे मार्क कर देगा, है ना, कट्टस लग जाएगा। तो लद्दाख लकाडोंग टर्मरिक कहाँ का है? मेघालय का है दोस्तों, इसको जीआई टैग मिल गया है, प्लीज लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके अलावा वैसे तो गारो चुबती, अब गारो चुबती ये एक अल्कोहल बेवरेज है, इसको भी जीआई टैग दिया गया है, लेकिन ये अपन को याद नहीं करना है क्योंकि पूछा नहीं जाएगा ना, ठीक है ना, ठीक है। अब देखो in addition to this Garo Dakmanda traditional dress है ये, लरनाई पॉटरी, ये भी इसको भी मिला है, इसको भी मिला है जीआई टैग, ठीक है ना। सर अल्कोहल क्या है? शीलू बेटा इतना शरीफ तो तुम नहीं हो, द शीलू 18, जिसका कभी सेवन करके अगर तुम घर पहुंचे तो उसके बाद फिर तुम घर कभी नहीं पहुंच पाओगे, ये वो चीज होती है। चलिए नोट किया जाए। नेक्स्ट, लार्जेस्ट अंबेडकर साहब की मूर्ति, लार्जेस्ट अंबेडकर साहब की मूर्ति स्टैचू वो अनवील करी गई है, हैज बीन अनवील्ड कहाँ? नॉर्थ अमेरिका में, प्लीज नोट किया जाए, ठीक है ना। तो 19 फुट स्टैचू ऑफ 19 foot statue named statue of equality has been made by renowned artist sculptor Ram Sutar. किसने बनाई है? Ram Sutar, who also built the statue of Sardar Patel. इन्हीं ने, राम सुतार जी ने स्टैचू बनाई थी सरदार पटेल जी की अहमदाबाद गुजरात में। तो अभी बेसिकली नॉर्थ अमेरिका में यहाँ पर लार्जेस्ट अंबेडकर साहब की स्टैचू जो है वो अनवील करी गई है, बनाई गई है राम सुतार जी के द्वारा, ये लगी है वो स्टैचू। प्लीज नोट कर लीजिए, प्लीज नोट कर लीजिए, बस दे रहे हैं ब्रेक दे रहे हैं, डोंट वरी। हाँ जी, बांग्लादेश को पहला, बांग्लादेश को फर्स्ट, फर्स्ट यूरेनियम शिपमेंट मिला है रशिया से, ठीक है। अब बांग्लादेश का एक ही न्यूक्लियर पावर प्लांट है जिसका नाम है Rooppur national power, Rooppur, Rooppur, Rooppur nuclear power plant. तो ये रूपपुर न्यूक्लियर पावर प्लांट है, ये बांग्लादेश का इकलौता पावर प्लांट है, ठीक है। और इसको जो वो मिला है, यूरेनियम मिला है, वो अभी इसको मिला है बांग्लादेश को, किससे मिला है? फर्स्ट यूरेनियम शिपमेंट रशिया से। किससे? रशिया से, ठीक है। नोट कर लिया जाए। आपको बस खाली यहाँ पर फिलहाल अभी ये याद रखना है कि रूपपुर नेशनल ना जो है ये रूपपुर, रूपपुर बांग्लादेश का फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट था ये, ठीक है।
और इसको जो फाइनेंसिंग कर रहा है कौन कर रहा है? रशिया कर रहा है। तो Russia is basically financing 90% of this project to build the Bangladesh first nuclear power plant in Rooppur. Please next. अब इसके बारे में जरूरी नहीं है जानना, आगे आ जाइए, इसको भी छोड़ दीजिए। यस, ये देखिए, अब एक यहां मिसाइल है, इसका नाम है बुरवेस्टनिक। ये रशिया की न्यूक्लियर मिसाइल है जो कि बीस-बीस हजार किलोमीटर भी डिस्टेंस हिट कर सकती है, 20,000 किलोमीटर भी डिस्टेंस को हिट कर सकती है, 20,000 किलोमीटर डिस्टेंस भी हिट कर सकती है। नाटो कंट्री जिसको स्काईफॉल बुलाते हैं, ध्यान रखिएगा, नाटो कंट्री जिसको स्काईफॉल बुलाते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो यहां पर बुरेवेस्तनिक ये रशिया की न्यूक्लियर मिसाइल है, प्लीज नोट कर लिया जाए, रशिया की न्यूक्लियर मिसाइल है, प्लीज नोट कर लिया जाए, ठीक है। अब इसकी जो स्पीड है वो है सबसोनिक। सबसोनिक, सुपरसोनिक, इन सब का मतलब पता है, बता देता हूं, लिख लिया है मैंने। अगर जो स्पीड ऑफ साउंड है क्या है वो आपको पता है, 343 मीटर पर सेकंड की होती है स्पीड ऑफ साउंड। अगर कोई भी मिसाइल या कोई भी ऑब्जेक्ट अगर इस स्पीड पे चल रहा है, इससे कम में चल रहा है, तो उसको हम लोग बोलते हैं सबसोनिक। 343 मीटर पर सेकंड से कम की स्पीड है तो सबसोनिक बोलते हैं। अगर इसकी ट्वाइस द स्पीड होती है तो उसको हम सुपरसोनिक कहते हैं। अगर इसका अबव दैट यानी कि 4 टाइम्स एंड अबव दैट होता है तो उसको हम हाइपरसोनिक कहते हैं, ठीक है ना। तो इसको नोट कर लीजिए, बस दे रहे हैं, ब्रेक दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट, एस जयशंकर साहब ने क्या किया है, उन्होंने अनवील किया है व्हाट, रविन्द्रनाथ टैगोर जी की bust in Vietnam. Please note कर लीजिएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर साहब का एक बस्ट, मतलब एक तरह से उनकी प्रतिमा, एक आइडल, ठीक है। Bust is different from statue, क्योंकि बस्ट में सिर्फ इतना ही पोर्शन धड़ होता है, धड़, ठीक है, वो खाली लगाया जाता है। तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी का जो बस्ट है वो अनवील किया गया है वियतनाम में बाय एस जयशंकर साहब। ये तस्वीर भी आप इनकी यहाँ पर देख सकते हैं, ये है वो बस्ट, ठीक है ना, जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, दिस इज दी बस्ट, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं आयरन बीम, जिसको आप लोग पूछ रहे थे। देखिए जरा, आयरन बीम, आयरन स्टिंग देख लिया, ठीक है। आयरन बीम, आयरन बीम देख रहे हैं अब ये लेजर टेक्नोलॉजी पे चलता है। ऐसे निकलेंगे यहाँ से गोलियां, अगर स्क्विड गेम देखा होगा आपने, और आदमी को मार गिराएगी, ठीक है ना। तो बेसिकली इसराइल का ये डेडली लेजर टेक्नोलॉजी है that can be used against Hamas missiles. How it works वो समझने के लिए, तो इवन मिसाइल भी गिरा सकता है। So iron beam will complement, will that will complement, not replace the iron dome. Iron dome को ये रिप्लेस नहीं करेगा बल्कि कॉम्प्लीमेंट करेगा, यूजेस फाइबर लेजर। तो आयरन बीम में लेजर का इस्तेमाल होगा, ये ध्यान रखना।
आयरन बीम में लेजर का इस्तेमाल होगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। क्या होगा इससे? उससे होगा कि जो एयरबॉर्न टारगेट्स हैं, यानी कि सॉरी जो आपके हवा में टारगेट्स हैं उनको मार गिराने के लिए आप आयरन बीम का इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है ना। तो आयरन बीम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि ये, अ, जो है एक तो एक्टिव चीज़ है, चली रही है। आयरन बीम किसकी है? इसराइल की है, ये नोट कर लीजिएगा। आयरन बीम किसकी है? इसराइल की है। आयरन बीम की टेक्नोलॉजी क्या है? लेजर टेक्नोलॉजी। क्या है? लेजर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके यहाँ पर चीजें जो है वो चलती हैं, ध्यान रखिएगा। आयरन बीम, तो आयरन स्टिंग हो गया, आयरन स्टिंग हो गया, आयरन बीम हो गया। आयरन बीम जो है ये लेजर टेक्नोलॉजी है, लेजर टेक्नोलॉजी, ठीक है ना। आयरन स्टिंग क्या था बता दीजिए, और अभी भी आयरन आयरन डोम बचा हुआ है। शक्ति बैच चलेगी टेंथ अप्रैल तक, ठीक है। चलिए, what was iron sting? Mortar bomb, right, यही था ना। वो जाके खाली उसी जगह गिरेगा और पूरा विदाउट कोलैटरल डैमेज, है ना, विदाउट कोलैटरल डैमेज काम करेगा। और ये हो गया आपका लेजर टेक्नोलॉजी पे आयरन बीम। नेक्स्ट, अब आयरन बीम के बारे में यहाँ लिखा हुआ है कि iron beam designed to destroy what? Short range के rockets, artillery and mortar bombs, इन सबको डिस्ट्रॉय कर सकता है। ये अनमैंड होता है, इसमें कोई आदमी नहीं होता, एंड सेवन किलोमीटर का डिस्टेंस यहाँ पर ये हिट कर सकते हैं, ठीक है ना। मतलब सॉरी, इस ये अनमैंड नहीं, मतलब ये किसी भी अनमैंड एरियल व्हीकल यानी ड्रोन्स को भी मार गिरा सकता है, ठीक है। तो इसराइल का ये new laser based iron beam missile system है। It is a laser based iron beam missile defence system, please note कर लीजिए। मिसाइल्स जो आ रही हैं उनको ये गिरा सकता है लेजर्स के थ्रू, ठीक है। मिसाइल्स जो आ रही है उन पर गिरा सकता है लेजर्स के through. Next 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 next, इसको हटा दीजिए, इसको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। जापान ने रेल गन टेस्ट फायर करी है, बस ये पूछ सकता है कि who has made rail gun, Japan ने बनाई है, बस इतना नोट कर लीजिए। जापान ने क्या बनाई है? रेल गन। फोटो दिखा देता हूँ, ये है रेल गन, ठीक है। तो जापान की, जापान फर्स्ट कंट्री है to launch an electromagnetic rail gun, please note कर लीजिए। Japan first country, Japan is now the first country, first country to launch To launch what? Railgun. To launch what? Railgun. Please note कर लिया जाए, यही आपसे सीधे पूछा जाएगा कि रेलगन किसने यहाँ लॉन्च करी है, जापान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब ऑब्वियसली जैसे आप देख सकते हो एनिमी को धुआँ चटाने में काम आएगा, धूल चटाने में, और धुआँ, धुआँ तो चाट नहीं सकते आप, ठीक है ना। सर एरियल व्हीकल का क्या मतलब है? एरियल व्हीकल मतलब हवा में उड़ने वाला कोई भी आपका ऐसा, अ, व्हीकल हो गया, ठीक है। तो रेलगन बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी है, ठीक है, जो कि इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन कह सकते हैं इसको हम लोग। Design to launch projectiles at incredibly high velocities reaching the speed of approximately 7 Mach. इस 7 मैक तक की स्पीड तक भी इससे पहुँच सकती है रेलगन से। तो रेलगन बेसिकली डिजाइन किया गया है, हम इससे लॉन्च करते हैं, इस रेलगन से। ये गन है ठाए ठाए करने काम नहीं आएगी, ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन जिसमें हम लॉन्च करते हैं कोई भी ऐसा प्रोजेक्टाइल मोशन, प्रोजेक्टाइल में कोई भी चीज़ लॉन्च कर सकते हैं और वो 7 मैक की स्पीड अटेन कर सकता है, which is 7 times the speed of sound. This technology is capable of targeting various objects including ships, इन सबको टारगेट कर सकता है। और ये, आ, मतलब समझ रहे हो आप, प्राइमरी गोल क्या है जापान के रेलगन, रेलगन प्रोग्राम का, is to integrate this technology with long range missiles. अब कोई लॉन्ग रेंज मिसाइल है, उसमें अगर हम एयर रेलगन लगा दें तो उसके साथ इंटीग्रेशन में जब ये काम करेगी तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकती है। क्लियर है? सायु लो जोश क्यों हो गया है सायु? वाई इज लो जोश सायु? चलो एक काम करते हैं, आप लोग गैप दे देते हैं, थोड़ा ब्रेक दे देते हैं, फिर उसके बाद आके वापस यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। इसके बाद एक सवाल कराएँगे जिसका आंसर आप लोगों से पूछूँगा, एफ ए टी एफ के बारे में है, ठीक है। तो यहाँ पर ब्रेक दे दें अभी, ऐप पर चलेगी आयुषी तिवारी, नोट्स इसके मिलेंगे आपको पीडब्ल्यू ऐप पर। अभी तो हम ब्रेक कर देते हैं, नो ब्रेक या ब्रेक? अ, ऐसा करें 20 मिनट 25 मिनट पढ़ के फिर ब्रेक कर लें, क्या करना है, कर लें? चलो चलो ठीक है, कर लेते हैं।
सवाल है इसको करके बताइए जरा। अरे पोल तो लगा ही नहीं है इस पे आज, कोई बात नहीं। Consider the following statements about Financial Action Task Force. FATF aims to stop terrorist financing and money laundering. B. India is a member of this task force. बताइए जरा करेक्ट आंसर क्या है इसका। वो बोल रहा है FATF, that is Financial Action Task Force. Financial Action Task Force. अब ये जो टास्क फोर्स है ये क्या काम करती है? इसका काम है कि जो टेररिस्ट के लिए फाइनेंसिंग हो जाती है अनवांटेडली, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, उसको रोकना, ठीक है, और मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना। तो बेसिकली पहला स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। India is a member of this task force, India member है, जी हाँ इंडिया मेंबर है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट सही है, both one and two are correct. Clear है। अब देखो यहाँ पर न्यूज़ क्या आई थी, न्यूज़ ये आई थी कि जो एफ ए टी एफ है यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, उसने कुछ टाइम पहले पाकिस्तान को भी ग्रे लिस्ट से हटा दिया था। तो जिन भी कंट्रीज़ में मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है या फिर जिन भी कंट्रीज़ के अंदर आपको मिलेगा देखने को कि यहाँ पर, अ, जो है फाइनेंसिंग हो रही है टेररिस्ट के लिए, तो उनको ग्रे लिस्ट में डाल देते हैं। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ है, removes offshore tax haven Canyon can Cayman Islands, Cayman Islands को ग्रे लिस्ट से यहाँ पर एफ ए टी एफ ने हटा दिया है। अब बेसिकली देखो यार, ये ना हटाते हैं, निकालते हैं, रखते हैं, फेंक देते हैं, ये सब बहुत कुछ करते हैं। तो इस पे सवाल आना मुश्किल है किसको निकाला किसको फेंका, है ना। अभी देखो रिसेंटली अब इनको फेंक दिया निकाल के केमैन आइलैंड्स को, लेकिन एट द सेम टाइम देखो बल्गेरिया को ऐड कर दिया, ठीक है। तो बल्गेरिया को ग्रे लिस्ट में ऐड कर दिया है अभी recently, Bulgaria is added in the grey list, ठीक है। केमैन आइलैंड्स को हटा दिया, तो ध्यान ये रखना। लेकिन पॉइंट ये है कि जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा, सवाल उस पर हो सकता है कि एफ ए टी एफ है क्या, एक तो वो, और दूसरा इंडिया उसका मेंबर है कि नहीं। हाँ इंडिया भी उसका मेंबर है, ठीक है। तो वो दो पॉइंट्स जो है वो मैंने बताए थे मैंने, वो जरूर यहाँ पर लिख लेना, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो इसराइल का एक और आ गया स्पॉन्ज बॉम्ब्स। जितना भी लड़ाई लड़ी है यहाँ पर इसराइल ने हमास के साथ, इसराइल ने अपने सारे पत्ते खोल दिए, जितना कुछ हथियार उनके पास सब निकाल के फेंक दिया उन्होंने। तो भैया अभी इन्होंने क्या किया, इसराइल ने यहाँ पर सीक्रेट वेपन, यहाँ पर, अ, इसराइल का ये सीक्रेट वेपन है स्पॉन्ज बॉम्ब्स। अब ये ऐसे स्पॉन्ज बॉम्ब्स है ना, वो जाएँगे और अगर, जैसे आपको पता है कि हमास क्या कर रहा है, हमास ज़मीन के अंदर सुरंगे पे सुरंगे खोदे हुए हैं, अंदर ही अंदर पूरा इनका सिस्टम चल रहा है। तो ये स्पॉन्ज बॉम्ब्स वहां जाके पूरा एक दीवार बना सकते हैं, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसराइल का न्यू सीक्रेट वेपन है जिसके तहत क्या हो रहा है, to block Hamas tunnels. Hamas की टनल्स ही ब्लॉक हो जाएँगी, वहां गिरेगा तो पड़ा हुआ दीवार बन गई, ठीक है। तो बेसिकली ये पूछ सकता है कि स्पॉन्ज बॉम्ब्स किसके हैं, ये भी आपके इसराइल के यहाँ पर हो जाएँगे, ठीक है। तो ये आपको पता है ये सुरंगें हैं, ये सुरंगें हैं, ये सुरंगों में गिरेगा ना जब तो पूरा पता चला बंद हो जाएगा रास्ता, ठीक है। नेक्स्ट, अब इनको मैं हटा देता हूं, इन सब की जरूरत यहाँ पर नहीं है।
नेक्स्ट आ जाइए, Mahatma Gandhi birthday, happy birthday, prime minister Narendra Modi inaugurated the country's first hitech sports training centre for दिव्यांगजन। देखिए यानी कि 2 अक्टूबर के दिन हमारे प्रधानमंत्री साहब ने देश का पहला हाईटेक यानी टेक्नोलॉजी से लैस एक स्पोर्ट्स ट्रेनिंग सेंटर खोला है दिव्यांगजनों के लिए, यानी कि जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं, ठीक है, उनके लिए खोला है, दिव्यांगजन के लिए। कहां पर? ग्वालियर के मध्य प्रदेश में। कहां खोला हुआ है? प्लीज नोट किया जाए, ग्वालियर के, ग्वालियर जो कि मध्य प्रदेश के ग्वालियर में, मध्य प्रदेश के ग्वालियर में, मैं ग्वालियर के मध्य प्रदेश में बोल रहा हूं, प्लीज नोट किया जाए। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में ये फर्स्ट कंट्री का पहला hitech, hitech sports training centre जो है वो यहां पर खोला गया है, प्लीज नोट कर लिया जाए। क्लियर? क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. ये तस्वीर आप देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं, जो दिव्यांग हैं, जो स्पेशली एबल्ड हैं, उनके लिए हाईटेक यहाँ पर इस प्रकार से लिया खोला गया है। नेक्स्ट आ जाइए, ऑपरेशन अजय। अब ऑपरेशन अजय चलाया गया था काहे के लिए? इजराइल और जब हमास की लड़ाई शुरू हुई तो जो भी इंडियंस वहां पर थे उनको रेस्क्यू करने के लिए ऑपरेशन अजय चलाया गया था, ठीक है ना। तो जो हमारे नेशनल्स थे इजराइल में, उनको वहां से रेस्क्यू करने के लिए, एवैक्यूएट करने के लिए उन इंडियंस को ऑपरेशन अजय जो है वो चलाया गया था। सिर्फ यही पूछेगा कि ऑपरेशन अजय या फिर इंडियंस को वहां से इवैक्यूएट करने के लिए इजराइल से कौन सा ऑपरेशन चलाया गया था? ऑपरेशन अजय चलाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, which state UT is the host of 37 national games 2023? बताइए जरा। आपको पता है कि अभी रिसेंटली नेशनल गेम्स हमारे 2023 के वो यहाँ खेले जा रहे थे और थर्टी सेवेंथ जो नेशनल गेम है वो कहाँ पर हुआ? आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गोवा या न्यू दिल्ली? तो आपको पता है ये वो जगह हुआ जहां पर आप कभी जा ही नहीं सकते हो, है ना। तो थर्टी सेवेंथ वाला कहाँ हुआ है? गोवा में हुआ है, प्लीज नोट कर लिया जाए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट एक न्यूज है, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, C is the correct answer. Clear है, सी इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। तो यहां देखिए आप न्यूज देख सकते हैं कि पीएम मोदी साहब ने इनॉग्रेट किया है thirty seventh edition of the national games in Panaji या पंजिम गोवा के अंदर किया गया है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट यहां पर हो जाता है, थर्टी सेवेंथ एडिशन है, ध्यान रखिएगा। अब इसमें यहां पर और भी चीजें हैं, कई कई नई, कई कई नई चीजें हैं जो यहां पर एड ऑन हुई हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कौन कौन से इवेंट हैं, स्पोर्ट्स हैं जो नए ऐड हुए हैं, जैसे कि आप देखोगे, अ, बीच फुटबॉल ये नया ऐड हुआ है नेशनल गेम्स के अंदर, ठीक है। रोल बॉल ये नया ऐड हुआ है, गोल्फ पहले नहीं था, ठीक है। देन आपका सेपाक तराक तकरा, देन आपका स्क्वे मार्शल आर्ट्स, देन आपका कलियारी पट्टू, ये एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि कलियारी पट्टू आपको पता है एक मार्शल आर्ट है केरल का। देन पेंकैक सिलाट हो गया, है ना। क्या है कलियारी पट्टू? कलारी पट्टू क्या है, कहाँ का मार्शल आर्ट है? एनीवन?
दीक्षा, अब बस हम ब्रेक करते हैं थोड़ी देर में ना, ट्वेंटी मिनट्स हमने बोला है, पाँच मिनट हो चुके हैं, पंद्रह मिनट बाद ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। सो गोवा के chief minister Pramod Sawant facilitated the prime minister with Kunbi shawl. अब कुनबी शॉल जो है उससे फैसिलिटेट किया, आप लोगों के एग्जाम में नहीं आएगा, बट कुनबी शॉल एक बेसिकली साइन है स्टेट के रिच कल्चर का, हेरिटेज का। एनीवे, ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली ये कुछ है जो आपके लिए आपको पता होना चाहिए कि नए नए स्पोर्ट्स कौन से हैं, और उसमें कलारी पट्टू जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये एक मार्शल आर्ट है, ठीक है ना। तो नोट कर लिए जाए इन सब चीज़ों को। नेक्स्ट आ जाइए, नाउ इंडस्ट्रीज बॉडी टू, देखो यहाँ पर एक इवेंट है भारत टेक्स 2024। अब ये टेक्सटाइल का इवेंट है, बस ध्यान ही रखना है कि ये टेक्सटाइल का इवेंट है और टेक्सटाइल का ये इवेंट कहाँ पर हुआ है वो नोट कर लीजिए, न्यू दिल्ली में हुआ है, दैट्स इट. इससे ज़्यादा इसमें और कुछ भी यहाँ पर नहीं पूछेगा। भारत टेक्स 2024 क्या है, ये एक ग्लोबल लेवल का है, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें अदर कंट्रीज भी इन्वॉल्व है, इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ये ग्लोबल लेवल का मेगा टेक्सटाइल इवेंट है, ठीक है, और ये न्यू दिल्ली में यहाँ पर जो है वो हो रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। अब इसको आप देख ही रहे हैं, इसको मैं अब यहाँ से स्लाइड से हटा देता हूँ ताकि आपकी जो वो है वो बड़ी ना हो जाए। पीपीटी पीडीएफ। नेक्स्ट देखिए, अब यहाँ पर इंडिया की फर्स्ट इंडिया की फर्स्ट आरआरटीएस सर्विसेज, इसके बारे में आप बहुत सुन रहे होंगे कि जो ये मेरठ को कनेक्ट करेगी दिल्ली से, गाजियाबाद से, उसके बारे में बात हो रही है। तो दिल्ली गाजियाबाद मेरठ जो कॉरिडोर है, दिल्ली गाजियाबाद मेरठ आरआरटीएस कॉरिडोर, इसके लिए यहाँ पर भारत की ये पहली, इंडिया की first regional rapid trans train service जो है उसको प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने फ्लैग ऑफ कर दिया है, है ना। तो यानी कि इसको अब नमो भारत बोला जा रहा है, ध्यान रखिएगा ये नमो भारत कहला जा रही है। ये नाम आपको बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि नाम ही है जो आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि भाई what is the name of the India's first regional rapid train service, जिसको शॉर्ट फॉर्म में आरआरटीएस कहा जा रहा है। तो आपसे ये पूछा जाएगा फर्स्ट आरआरटीएस सर्विस जो शुरू हुई है दिल्ली गाजियाबाद मेरठ के बीच में, उसका नाम क्या है? नाम है उसका नमो भारत। आपको ऑप्शन में वंदे भारत ये सब देखकर आपको कंफ्यूज करा जा सकता है। चलिए आगे आ जाते हैं। ये है वो ट्रेन जो आप देख सकते हैं, दैट इज आपकी नमो भारत ट्रेन है ये वाली, ठीक है। तो इस नमो भारत ट्रेन को पहले हम लोग रैपिडेक्स कहते थे, क्या बोलते थे? रैपिडेक्स, ठीक है। नमो भारत ये इंडिया की पहली, ये इंडिया की first semi high speed regional train service है यहाँ पर, जो कि इस एनसीआरटीसी के अंदर चलाई जाती है, ठीक है ना। बाकी सब चीजें आपको यहाँ पर पता चल सकती हैं। अच्छा, दूसरा, इसकी टॉप स्पीड यहाँ पर 180 किलोमीटर पर आवर यहाँ पर हो जाएगी। तो ये डिफरेंट है मेट्रो से भी, और ये आरआरटीएस यहाँ पर इसलिए बोली जा रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर उससे और डिटेल में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। वैसे तो उसमें ये बताया गया है कि इसके अंदर आपको छः कोचेज़ मिलेंगे, छः कोचेज़ के अलावा हर, हर कोच में बहत्तर सीट्स होगी, है ना। Normal coach large, seventy two seats, normal coaches the largest. Premium coach के अंदर आपको जो है बासठ सीटें मिलेंगी, जो कि आपको लिखने लिखने की ज़रूरत नहीं है, है ना। एक ट्रेन जो है सत्रह सौ लोग यहाँ पर होल्ड कर सकती है, है ना। इसके अलावा आप देखिए कि यहाँ पर आ, क्या कहते हैं और भी चीज़ें हैं। Namo Bharat will take less than an hour to cover 82 kilometre between Delhi and Modipuram in Meerut. एक घंटे से भी कम का समय लगेगा और आप बयासी किलोमीटर जो है वो आप ट्रैवल करके आ जाएंगे। तो ये सब चीज़ें जो है वो लिखनी नहीं है, बस मैंने आपको यहाँ मेंशन कर दी है ताकि आपको पता रहे, ठीक है। तो इसके लिए मैं इसको हटा भी देता हूँ ताकि वो चीज़ आपके लिए कहीं भी हटा दूँ, लिखा रहने दूँ, जैसा बोलो, क्योंकि ये पॉइंट नहीं है, एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन फिर भी इफ you want मैं लिख सकता हूँ, ठीक है, जैसा बोलो, बताइए जरा। रिमूव कर दे, कोई फायदा नहीं है इसका। नेक्स्ट, अब देखिए इंडियन एयरफोर्स, अभी आपको पता है हमने इसकी बातें खूब कर ली कि इंडियन एयरफोर्स का क्या था, आपका नाइन्टी फर्स्ट एनिवर्सरी भी था, और उस नाइन्टी फर्स्ट एनिवर्सरी पे क्या हुआ है कि नए नए जो एनसाइंस हैं वो अनवील किए गए हैं as the force marks ninety first anniversary. तो हमने यहाँ पर आपको बताए थे अबाउट द एपुलेट्स, है ना, कि एपुलेट्स यहाँ पर जो बनाए गए हैं एंड they are there, है ना, right. But Indian air force chief unveil किए हैं यहाँ पर न्यू एनसाइंस। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। अच्छा, इसकी बात मैं कर चुका हूँ आपसे कैप्टन, ग्रुप कैप्टन शैलजा, शैलजा धामी की, इनकी तस्वीर मैंने आपको दिखाई है कि इस बार का जो Indian air force day parade था ये पहली बार ऐसा हुआ है जब उसको वुमेन ऑफिसर ने कमांड किया है, है ना, commanded by a women officer, her name was captain Shailaja Dhami. Very important information है, बार बार लिखी जा रही है। देखिए पहले भारत का इस तरह का एनसाइन हुआ करता था। एनसाइन का मतलब क्या होता है? एनसाइन का मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं फ्लैग, है ना, हम कह सकते हैं एक निशान, ठीक है, साइन। तो ये एनसाइन है। पहले कुछ ऐसा होता था कि ब्रिटिश फ्लैग था, पहले ये आपका ब्रिटिश फ्लैग था जिसको हम लोग यूनियन जैक कहते हैं, यूनियन जैक बोलते हैं इसको, ब्रिटिश फ्लैग, ठीक है। और ये वाला देखिए, इसमें रेड, वाइट और ब्लू कलर थे, ये इस प्रकार से था। फिर उसको चेंज किया गया, हमारा तिरंगा आ गया। और यहाँ पर आप देखिए सैफरन, वाइट और ग्रीन के इस तरह के यहाँ पर निशान जो है वो इस तरह का यहाँ पर ये बनाया गया राउंड्स, राइट। लेकिन अभी क्या हुआ, जो रिसेंट अनवीलिंग हुई है आठ अक्टूबर को, जिस दिन हमारा इंडियन एयरफोर्स डे था, उस दिन आप देखोगे तो यहाँ पर एक तरफ तिरंगा दिख ही रहा है, इसके अलावा यहाँ पर आपको ये जो राउंड्स हैं वो भी यहाँ दिख रहे हैं, लेकिन उसके अलावा आपको ये वाला पोर्शन देखिए, यहाँ पर आपको एक ईगल देखने को मिल रहा है, राइट, ये एक ईगल देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपको दिखेगा ये लिखा है भारतीय वायुसेना इस पूरे राउंड के अंदर, ठीक है, ये भी चीज़ है। और यहाँ पर ऊपर आपको ये कैपिटल भी देखने को मिल रहा है। तो इसी सब चीज़ों की जानकारी जो है वो आगे यहाँ पर दी गई है। देखिए Indian air force crest, crest consist of Ashoka lion on the top, ये मैंने आपको दिखाया Ashoka lion on the top as you can see here, ये है Ashoka lion on the top. Then लिखा है विद द हिमालयन ईगल, वो ईगल ही मैंने आपको दिखाया with its wing spread below, denoting क्या है, इससे क्या डिनोट हो रहा है, fighting capabilities of the air force. तो ये जो आपका शो कर रहा है, ये, ये शो कर रहा है fighting capabilities of the Indian air force, right. इसके अलावा a light blue ring encircles the eagle with Bharatiya Vayusena written on it in Hindi. Hindi में आपको ये लिखा हुआ दिख रहा है, सॉरी हिंदी में आपको लिखा हुआ दिख रहा है ये भारतीय वायुसेना, ठीक है ना, ये अंदर अंदर आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा द इंडियन एयरफोर्स का जो मोटो है नभ स्पर्शदम दीप्तम, that is touch the sky with glory, ये भी यहाँ पर लिखा हुआ है, is inscribed below the eagle in the golden Devanagari. तो गोल्डन देवनागरी में यहाँ आप देख रहे हैं इधर इसमें जो है वो इसको इंस्क्राइब किया गया नभ स्पर्शम दीप्तम, ठीक है। तो ये भी है, दैट इज आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। क्लियर है? क्लियर है? चलिए आगे आ जाते हैं, moving on to the next. अब इसके अलावा मैं और भी चीजें यहाँ पर अब नहीं लिख रहा हूं, ठीक है। अच्छा एक चीज और है जो यहाँ पर बता देता हूं मैं आपको, इसको हटा देते हैं। <clears throat> ये वाला पोर्शन देखिए, देखिए the Indian air force crest has the national symbol the Ashoka lion on top with word Satyamev Jayate in Devanagari below, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा बाकी तो बता ही दिया मैंने, हिमालय, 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 भारतीय वायुसेना, ठीक है, ये सब तो हो चुका है, ये सब तो हो ही चुका है, हटा दिया। नेक्स्ट, अब खाली इसमें ये याद रखना है कि आपका made in 360 degree appraisal system in the Indian navy, भाई जो अप्रेजल सिस्टम है इंडियन नेवी के अंदर, अप्रेजल कैसे होगा, लोगों की तनख्वाह कैसे बढ़ेगी। अप्रेजल मतलब इंडियन नेवी के अंदर जो अप्रेजल सिस्टम है, मतलब कैसे यहाँ पर अप्रेज किया जाएगा, सैलरी कैसे ऐसे इंक्रीज होगी, ये सब चीज सिस्टम कहाँ पर आया है, ये कौन सा सिस्टम है, 360 डिग्री अप्रेजल सिस्टम, ठीक है ना। मतलब ऐसा नहीं कि जो सीनियर है वही खाली सीनियर मोस्ट और ऊपर जाएगा और ऊपर जाएगा, अगर कोई जूनियर भी है और अगर बेटर परफॉर्मेंस वो कर रहा है थ्रू 360 डिग्री अप्रेजल सिस्टम के थ्रू, वो पह-, और जल्दी अप्रेजल उसका हो सकता है, और रैंक्स में not only in salary but in ranks also वो कैसे यहाँ पर ऊपर जा सकता है। मैं एक्चुअली ना इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ क्योंकि ये सही नहीं होगा इस पर लिखना, बट मैंने आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैंने यहाँ पर इसको लिखा हुआ है, ठीक है ना, इसलिए मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ। I hope you people will understand this, ठीक है। चलिए ठीक है, तो अप्रेजल सिस्टम जो है देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं 360 degree appraisal system, 360 degree appraisal system of Indian army, Indian navy. तो इंडियन नेवी का यहाँ पर जो है वो 360 डिग्री जो है, अ, जो है वो यहाँ पर आपको याद रखना है किसका अप्रेजल सिस्टम है ये, ये इंडियन नेवी का अप्रेजल सिस्टम है, ठीक है ना, ठीक है ना, क्लियर है।
क्लियर है? चलिए आगे आ जाते हैं, moving on to the next. आ जाओ भाई। चलिए, तो 360 डिग्री अप्रेजल सिस्टम का क्या, क्या तात्पर्य है? इंडियन नेवी का ये सिस्टम है, 360 डिग्री अप्रेजल मैकेनिज्म। ये बत-, मैंने आपको सम-, समझा दिया कि भैया इवैल्यूएशन जो होगा, जो प्रोसेस होगा, वो एम करता है सेल्फ इंप्रूवमेंट पे, अकाउंटेबिलिटी पे। जिसकी इंप्रूवमेंट हो, जिसका अच्छा इंप्रूवमेंट होगा, जो ज्यादा अकाउंटेबिलिटी लेगा भाई, उसके लिए बढ़िया अप्रेजल यहाँ पर जल्दी जल्दी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट, अब देखिए प्रेसिडेंट्स कलर की बात करने जा रहे हैं हम लोग। प्रेसिडेंट्स कलर, अब प्रेसिडेंट्स कलर मैंने बताया था स्टार्टिंग में भी कि वो आर्म्ड फोर्सेस के जो मेडिकल सर्विसेज हैं उनके लिए, आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल जो पुणे में कॉलेज है उसके लिए यहाँ पर दिया गया था, राइट। लेकिन यहाँ पर साथ में जो तीन नागा है ना, यंगेस्ट नागा बटालियन के जो लोग हैं उनको भी मतलब यहाँ पर जो, अ, अ, वो है जवान है उनको भी यहाँ पर दिया गया है, राइट। तो बेसिकली ऑल्सो कॉल्ड, ये प्रेसिडेंट कलर को हम लोग निशान भी कहते हैं। Presidential colours are military tradition and seen as the recognition of battalions feats. Feats मतलब उनके अचीवमेंट्स। तो बटालियन के अचीवमेंट्स को यहाँ पर देखते हुए है। कलर का सिंबल क्या होता है? Colour symbolises act of valour. President's colour मतलब एक्ट ऑफ वैलर, प्रेसिडेंट ये देते हैं, राइट। और इसको प्रेसिडेंट्स कलर यहाँ पर बोला जाता है। ये तीन नागा, अ, यंगेस्ट नागा बटालियंस को भी दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं आपको इनके नाम, इनके ये आप देख रहे हैं तीनों के मैंने आपको फोटो दिखाया, ये दिखाया, वो दिखाया और तीसरा यहाँ पर, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम इनकी बात करें नामों की, तो यहाँ पर ये सब चीजें अब आप लोग लिख लोगे। <coughs> अब सॉरी, देखिए, ठीक है, ठीक है, third battalion of the Naga regiment उनको मिला है, मतलब basically third battalion of Naga regiment इनको मिला है, ठीक है। प्लीज नोट प्रेसिडेंट्स कलर, ठीक है भाई, ठीक है। चलिए अभी यहाँ पर मैं होल्ड कर रहा हूँ, थोड़ा सा चाय को लेकर आऊँ, मैं थोड़ा छींक आ रही है और थोड़ा सा मुझे अब तबीयत थोड़ी डाउन लग रही है, but anyways no issues with that. इन सबको मैं तस्वीरों को हटा देता हूँ, छोटी रहेंगी स्लाइड्स। चलिए यहाँ पर अभी हम कर रहे हैं ब्रेक, ठीक है, यहाँ पर हम कर रहे हैं break. It is 6:35 now, और, अ, कुछ दस मिनट के आसपास का ब्रेक कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद जब हम आएंगे तो हम बहुत सारे और भी अदर अपॉइंटमेंट्स के ऊपर बात करेंगे, है ना। इसके बाद हम और भी ऐसे बहुत सारे स्पोर्ट्स को लेकर जो क्वेश्चंस आ जाते हैं, पर देखो एक आध स्पोर्ट्स पर क्वेश्चन मिलेगा मिलेगा तो अगस्त से लेकर दिसंबर तक के जो स्पोर्ट्स इवेंट्स हैं वो हम यहाँ पर कवर कर लेंगे, ठीक है। अपॉइंटमेंट्स कवर कर लेंगे, ठीक है, जिन पे सवाल यूजली बनते हैं, क्लियर है। तो इन सबको करने के बाद उम्मीद यही है कि भाई इतना जो कर लिया इसका दो महीने का और करेंगे हम लोग, है ना, जनवरी फरवरी नेक्स्ट क्लास में। तो जब इतना कर लोगे ना भाई तो दो से तीन सवाल आपको मिल जाएंगे आपके डिफेंस फोर्सेस के एक्सरसाइज एंड वगैरह वगैरह जो किया। उसके अलावा आपको एक आध सवाल स्पोर्ट्स का मिल जाएगा, एक आध सवाल ऐसे अपॉइंटमेंट्स का मिलेगा। तो कुल मिला के ऐसे आपके इन क्लासेस से ऐसे पाँच छः सात सवाल कवर होते हुए आपको मिल सकते हैं, ठीक है ना। फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक कर लेते हैं, चलो पंद्रह मिनट कर लेते हैं। अभी क्या होगा, यहाँ पर थोड़ा आपका स्क्रीन ब्लैक होगा क्योंकि इधर लगेगी यहाँ पर अब आपकी आई थिंक कुछ डार्क ब्लैक करेंगे, यहाँ लगेगी एक पीडीएफ दूसरी वाली, ठीक है ना। ये यहाँ पूरी कंप्लीट हो गई है, अब दूसरी वाली लगेगी तो उसको ऐड ऑन करने के लिए थोड़ा सा कोई मतलब वो पर्दे के सामने आना थोड़ा सा क्या ना वो नहीं है, सही नहीं रहेगा उन लोगों का, तो इसीलिए जो है वो उसको ब्लैक कर देंगे। वो मुश्किल से दो तीन मिनट पाँच मिनट के लिए होगा, ठीक है। तो आप लोग पंद्रह मिनट बाद यहाँ पर आइए, ठीक है, ठीक है। तो अभी फिफ्टीन मिनट्स का वेट कर लेते हैं, पंद्रह मिनट बाद मिलते हैं दोस्तों नए सिरे से, थोड़ा एनर्जी के साथ मैं भी आता हूँ, ठीक है, और थोड़ा चाय पी लेता हूँ और फिर हम लोग दोबारा से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। चलिए, मेडिसिन लेके आया था भाई, तब तो इतना चल गया मैं। एक्चुअली कल रात से मुझे बहुत तबीयत ख़राब हो गई थी, मेरी जो रिब्स हैं दर्द कर रही थी, पसलियाँ दर्द कर रही थी, है ना, और ये सब चीज़ें बहुत दर्द कर रहा था, मुझे बहुत ही डाउट लग रहा था मैं कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा क्लास, और मैंने बोल दिया था मैं क्लास ले लूँगा, है ना। बहुत टाइम से आपकी यूट्यूब पे क्लास नहीं हुई थी, current affairs की बहुत वो था, तो इसलिए मैंने कहा चलो, बट एनीवे चलिए यहाँ पर रोक देते हैं और टाइम दे देते हैं आपको पंद्रह मिनट का, पंद्रह मिनट बाद मिलते हैं, ठीक है। जितने लोग हो वापस आ जाना, ठीक है, क्या आज मिलते हैं हम लोग।
हेलो हेलो, हाँ जी, बस दो मिनट और दीजिए और इसके बाद शुरू करते हैं। बस दो मिनट और लगेगा, वापस आ जाइए, बुला लीजिए सब लोगों को। शुरू करते हैं। नहीं यार, <clears throat> मंचूरियन नहीं खाया क्योंकि गला थोड़ा ठीक नहीं है। देखा, बिना टीचर के आवाज़ आती है। टीचर के लिए बैक सून लिखा हुआ है, लेकिन टीचर इज ऑलरेडी बैक और अब बस शुरू होने की देर है। इसी के नीचे लगा दिया, ठीक है, बहुत बढ़िया। पानी चाय पी लिया सबने? हाँ स्टार्ट कर दो, रुको रुको।
आ गया, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, शुरू कर दो। हाँ भाई <clears throat> वापस आ गए सब, वापस आ गए। बड़ा लंबा ब्रेक हो गया था। चलिए काफी नीचे जाना है तो अपन शुरू करते हैं। ठीक है भाई, स्टार्ट करें, वापस से आ जाओ। <clears throat> नहीं खाया पिया कुछ नहीं है भाई, अलाउ नहीं कर रहा है। This is the Telegram channel, again join कर सकते हैं इसको स्कैन करिए, current affairs का टेलीग्राम चैनल है। चलिए शुरू करते हैं। स्पोर्ट्स न्यूज़ कुछ ले लेते हैं क्योंकि जो आपके एग्जामिनेशन में आ सकती है। देखो यार, दो इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स यहाँ पर सामने आए। एक है आपका एशियन गेम्स जिसके बारे में सवाल पूछा जा सकता है, और दूसरा है आपका नेशनल गेम्स जिसके बारे में आपसे सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, तो इन दो गेम्स को हम लोग अच्छे से कवर कर लेते हैं ताकि हम लोगों को सारी इंफॉर्मेशन इसकी यहाँ पर क्लियर हो जाए। ठीक है ना, क्लियर है? चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत लंबा समय हम लोग नहीं खींचेंगे। <clears throat> नहीं यार मैं नहीं गया था। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहली बात तो ये जो आप लोगों से मैं पूछूंगा कि एशियन गेम्स कहां पर हुए थे। दोस्तों लिख लीजिए, एशियन गेम्स चाइना में हुए, हांगझाओ, ठीक है, दैट इज चाइना। एक तो सीधे सीधे इंफॉर्मेशन ये आ सकती है। ध्यान ये रखिएगा कि दोस्तों ये आपके नाइनटीन्थ एशियन गेम्स थे, ठीक है। 2023 लिखा है, एक्चुअली ये एशियन गेम्स जो है ना वो आपके 2022 के थे, एशियन गेम्स 2022, लेकिन ये हुए हैं हेल्ड इन 2023। ऐसे थोड़ा क्लैरिटी से लिख लीजिएगा, ठीक है। अब इस एशियन गेम्स में क्या-क्या रहा हिसाब किताब वो समझते हैं। तो इंडिया जो है इसमें फोर्थ नंबर पे फिनिश किया है। एक तो आपको ये यहाँ पर अच्छे से पता होना चाहिए। इंडिया का पोजीशन फोर्थ रहा है एशियन गेम्स के अंदर, ठीक है ना। उसके अलावा आपको नंबर कहाँ पर हुआ है वो क्लियर होना चाहिए, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर ओनली फोर कंट्रीज ही ऐसे हैं जो हंड्रेड मेली के मेडल्स के टैली को क्रॉस किए थे, ठीक है। Only four countries were there जो इस मेडल को टैली को क्रॉस किए थे, ठीक है ना। इंडिया ने टोटल एक सौ सात मेडल्स यहाँ पर बनाए थे, हंड्रेड एंड सेवन मेडल्स जो है वो इंडिया को मिले थे, हंड्रेड एंड सेवन मेडल्स जो है वो इंडिया ने जीते थे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, सब नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो इंडिया जो है वो फोर्थ फिनिश किया, as I already told you in the overall Asian Games दो हज़ार तेईस। This is the country's best ever medal haul at the quadrennial event. तो ये इंडिया का कंट्री का बेस्ट एवर मेडल जो जीते हैं हम लोग वो यहाँ पर आया हुआ है। एक सौ सात मेडल यहाँ पर इंडिया ने जीते, जिसमें से अट्ठाईस गोल्ड है, अड़तीस सिल्वर है और इकतालीस ब्रॉन्ज है, ठीक है ना। तो आपको ये अलग-अलग याद नहीं करने हैं, बट मेनली आपको टोटल एक सौ सात फिर भी दिमाग में होने चाहिए। तो बेसिकली नाइनटीन एशियन गेम्स कहाँ पर हुए हैं वो पता होना चाहिए कि ये हांगझाओ चाइना में हुए हैं, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। दूसरा ये कि एशियन गेम्स दो हज़ार बाईस के थे लेकिन ये दो हज़ार तेईस में हुए हैं, ये यहाँ पर ध्यान रखिएगा। उसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि भाई नंबर वन पे कौन था, दैट वाज चाइना, ठीक है ना। नंबर वन पे भी आपको पता होना चाहिए कि एशियन गेम्स को टॉप किसने किया है, चाइना ने किया है, जहां पर ये हुए हैं। सिर्फ चार ही कंट्रीज हैं जिन्होंने हंड्रेड मेडल टैली क्रॉस किया है। इंडिया के नंबर ऑफ मेडल्स जो है वो एक सौ सात है, वो आपको भी पता होना चाहिए। क्लियर है। अब जो यहाँ पर न्यूज आई है वो देख लीजिए। ये देखिए एशियन गेम्स में India win gold in men's trap event. अब ये मेंस ट्रैप टीम आप देख रहे हैं, कुछ गन शूटिंग का ही स्पोर्ट्स होता है, ठीक है। उसमें आप देखोगे तो इंडिया ने गोल्ड जीता हुआ है। तो एक तो ये कि मेंस ट्रैप इवेंट में कौन गोल्ड जीता है, तो इंडिया ने जीता हुआ है। तो इंडिया के जो गोल्ड वाले इवेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऑब्वियसली हम अट्ठाईस के अट्ठाईस गोल्ड याद नहीं कर सकते, तो इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट और चुनिंदा इवेंट्स वो हम यहाँ पर जरूर देखेंगे। तो एक तो ये है कि इंडिया ने यहाँ पर गोल्ड जीता मेंस ट्रैप टीम का, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक तो ये चीजें याद रखिए। इनके नाम जो मेंस ट्रैप में आए हैं, एक देखिएगा जो आप देख रहे हैं दैट इज पृथ्वीराज टोंडाईमन, दूसरा चिनक्यान चेन्नई एंड तीसरा जोरावर सिंह संधू। ये तीन नाम आपको थोड़े से पता होने चाहिए कि किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। ऐसा आ सकता है कि Zorawar Singh Sandhu recently seen in news, ये किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये मेंस ट्रैप इवेंट से रिलेटेड है, ठीक है ना। मेंस ट्रैप इवेंट से रिलेटेड है। चैट नहीं चल, चल रही है क्या? एक बार रिफ्रेश कर लो। आवाज मेरी ठीक है ना? आवाज ठीक है ना? Gamer X is saying low voice, थोड़ा सा आवाज बढ़ा दो। बस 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 बस, अभी आवाज ठीक है? अभी आवाज ठीक है?
ठीक है, चलिए ठीक है, ये चीजें जो है आपको पता होना चाहिए। जोरावर सिंह संधू का नाम पता होना चाहिए, फिर आपको यहाँ पर पृथ्वीराज तोंडाईमन का नाम पता होना चाहिए, और फिर चौथा आपका चेन्नई, ये नाम रखो चेन्नई, चेन्नई क्यान चेन्नई, ठीक है, ये ऐसे आपको नाम पता होना चाहिए। चलिए उसके आगे देखते हैं, यहाँ पर एशियन गेम्स के हम इनको देखते हैं, ये आप देख रहे हैं, ये है इनका नाम ताजिंदर पाल सिंह, ताजिंदर पाल सिंह तूर। इनको यहाँ पर गोल्ड मिला है किसमें? शॉर्ट पुट में। किसमें? शॉर्ट पुट में। ये एक इवेंट हो गया, आपको पता होगा, शॉर्ट पुट इवेंट है, उसमें इन्होंने गोल्ड जीता हुआ है। गोल्ड समझते हो ना? गोल्ड समझते हो कि नहीं? हाँ भाई, आपसे अच्छा कौन जान रहा होगा गोल्ड क्या होता है। चलिए देखिए, एशियन गेम 2023 में शॉर्टपुट में इंडिया ने गोल्ड जीता। ताजिंदर पाल सिंह तूर का नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्लीज नोट कर लीजिए, ठीक है ना। ताजिंदर पाल सिंह तूर का नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्लीज नोट कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर दो अगेन अविनाश साबले, अविनाश साबले इन्होंने भी गोल्ड जीता हुआ है किसमें? इन 3000 मीटर स्टीपल चेज में। अब स्टीपल चेज क्या होता है वो समझ लेते हैं, ठीक है। स्टीपल चेज का मतलब ये होता है जब कोई रेस होती है, फॉर एग्जाम्पल ऐसे रेस हो रही है, ठीक है ना, ये आपका अंदर वाला गोला है जिसमें भागना है, तो क्या होगा कि बोलो इतने वाले एरिया में पानी भरा होगा, ठीक है, इतने एरिया में पानी भरा है, फिर उसके बाद यहाँ पर पानी भरा हुआ है, ठीक है, फिर यहाँ पर पानी भरा है। तो बेसिकली क्या है कि कुछ पोर्शन आपको ज़मीन पे भागना है, ठीक है, कुछ पोर्शन में आपको हर्डल्स दिखेंगे, ठीक है, हर्डल भी आएंगे, यहाँ पर हर्डल आएगा यहाँ, तो ये कुछ ऐसा स्टीपल चेज होता है जिसमें ऑब्स्ट्रक्शन अलग अलग होता है। सिंपली आपको भागना नहीं है, भागने के अलावा जैसे ऐसे ऑब्स्ट्रक्शन आए, यहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन आए कूदना पड़ेगा, फिर पानी में दौड़ना है, पानी में स्पीड ऑटोमेटिक कम हो जाती है, ठीक है, फिर उसका दौड़े, फिर स्पीड बनाई, लेकिन फिर दौड़ना है तो अकॉर्डिंगली स्पीड कम करनी पड़ेगी पहले से, फिर दौड़ना है, फिर कूदना है, फिर ऐसे दौड़े, फिर पानी आ गया स्पीड कम हो गई, फिर दौड़े, फिर कूदना पड़ा, इसको कहते हैं हम लोग स्टीपल चेस, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, एशियन गेम्स की बात करेंगे अगर हम लोग, तो एशियन गेम्स में जो अविनाश साबले हैं, अविनाश साबले जी को गोल्ड यहाँ पर मिला है इन मेंस 3000 मीटर स्टीपल चेस, ठीक है ना, और यहाँ पर ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है उन्होंने। चलिए Hangzhou Asian Games, Hangzhou Asian Games ये देख चुके हम चाइना में हो रहा है। नेक्स्ट आ जाइए, moving on to the next. अब देखिए यहाँ दो नाम दिख रहे हैं एशियन गेम्स में, ये दोनों नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक है यहाँ पर पारुल, एक है यहाँ पर पारुल, और दूसरा नाम है आपका अन्नू, अन्नू रानी। इनका पूरा नाम क्या है? अन्नू रानी, ठीक है ना, नोट किया जाएगा। देखिए अब यहाँ पर जो पारुल है वो क्या है, वो वो आपकी जावलिन थ्रोअर हो गई, ठीक है ना, और जो आपकी यहाँ पर ये है that is Annu Rani, Annu Rani जो आप देख पा रहे हैं ये आपकी एथलीट है, 5000 मीटर रेस में ये दौड़ी है, तो इन्होंने गोल्ड जीता है, 5000 वुमेन एथलीट है, and then here she is the javelin thrower, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। So for Parul Asian Games के अंदर इन लोगों ने दोनों ने यहाँ पर क्या उनको गोल्ड मिला हुआ है, ठीक है ना। तो मैंने आपको ऑलरेडी कितने गोल्ड दिखा दिए, दो लोग को यहां दिखा दिया अलग अलग इवेंट में, एक अविनाश साबले 3 हो गए, एक ताजिंदर पाल सिंह 4 हो गए, उसके बाद मैंने इंडिया का ये मेंस ट्रैप 5 मैंने गोल्ड आपको ऑलरेडी यहां पर बता दिए हैं, ठीक है। तो I hope ये आपको सब नाम जो है इतनी एटलीस्ट 5 तो इसमें से याद रहेंगे ही, ठीक है ना।
क्लियर है? तो बेसिकली यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ये, अ, जैवलिन थ्रोअर हो गए, ठीक है, Parul is javelin thrower and Annu Rani is here आपकी एथलीट हो गई वुमेन्स 5000 रेस। क्लियर है? ठीक है ना? Five thousand, five thousand, 5000 लिखा हुआ है for Parul it was a second medal at the continental championship after she had claimed a silver in women's 3000। Parul यहां पर 3000 में जीत चुकी हैं, ये इनका सेकंड था, ठीक है। जस्ट अ सेकंड, मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूं, not a, not a thing to be, बहुत टेंशन लेने की जरूरत नहीं है इसकी, है ना। ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा चेक कर लीजिए, एक मिनट, एक मिनट प्लीज, इसको थोड़ा सा एक बार रिकरेक्ट कर लीजिए, थोड़ा सा वो हो गया, उल्टा हो गया। अ, Parul, this is, this is Parul. Parul को हम पहचान नहीं पाए, पारुल मुझे नहीं पहचानेंगी। पारुल चौधरी इनका नाम है, पारुल चौधरी इनका नाम है, और ये 5000 मीटर की स्टीव गोल्ड में इन्होंने जीता हुआ है। अन्नू रानी ये है, ठीक है, प्लीज, पारुल एथलीट है, ठीक है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा गलत हो गया था, वेरी सॉरी फॉर दैट। तो Parul is, Annu Rani is a javelin thrower and Parul is an athlete. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अब देखिए पैरा ओलंपिक्स चैंपियनशिप के बारे में बात करेंगे। Para Olympic champion Sumit Antil wins javelin throw gold, breaks down own record. Now please see, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज हो गया। ये आपका जो वर्ल्ड पैरा, ये आपकी जो world para athletes athletics championship चल रही है पेरिस में, उसमें ये भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है क्योंकि ये पैरा एथलीट्स की चल रही है। तो वर्ल्ड की जो पैरा एथलीट चैंपियनशिप है वो कहाँ हो रही है, एक तो ध्यान रखिएगा कि वो पेरिस में हो रही है। उसमें आप देखिएगा यहाँ 25 ईयर ओल्ड जिनका नाम है क्या, इनका नाम है सुमित आंतिल, इन्होंने क्या किया है, इन्होंने गोल्ड जीता है, विंस गोल्ड, और ये जीता है जैवलिन थ्रो में, जैवलिन थ्रो में, ठीक है, अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा है, ठीक है ना। प्लीज नोट कर लीजिए, प्लीज नोट कर लीजिए। आकाश कुमार लिखना है सर जी क्लास 6 में हूँ, तो जाओ बेटा अभी तो खेलो, मोमोज खाओ, गोलगप्पे पियो, क्या करोगे अभी यहाँ पर आके क्यों परेशान हो रहे हो, चलिए, ये है सुमित आंतल जी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट देख लीजिएगा। नाउ ये भी इंपॉर्टेंट है, खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023। खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 कहां पर हुए? न्यू दिल्ली। प्लीज नोट कर लीजिएगा वेन्यू न्यू दिल्ली। अब यहाँ पर श्री अनुराग सिंह ठाकुर जो है उन्होंने लॉन्च किया खेलो इंडिया पैरा गेम्स का लोगो। अब लोगो और मैस्कॉट तो वैसे भी नहीं पूछ सकता है, तो आपको यहाँ पर इतना उसमें जाने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि Khelo India para games para games New Delhi 2023 के वहां पर हुए, ठीक है ना। प्लीज नोट कर लीजिए, प्लीज नोट कर लीजिए। नेक्स्ट देन, अब ये बहुत पुराना, बहुत आगे की बात है, इसलिए अपन इस पे नहीं जाएंगे। अभी 2034 का जो फीफा वर्ल्ड कप है भाई, 2034 पता नहीं है ना, तो ऑस्ट्रेलिया करने वाला था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ड्रॉप आउट हो गया वहां से। सऊदी अरेबिया जो है वो होस्ट करेगा 2034 का फीफा वर्ल्ड कप, ठीक है। तो ये बहुत दूर की बात है, 2034 का फीफा वर्ल्ड कप, 2024 की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना, 34 की बात यहाँ पर हो रही है, 2034 की बात हो रही है, 2024 की बात नहीं हो रही है, ठीक है, ठीक है। चलिए, ठीक है, राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. Archer Deepika Kumari wins two gold medals at national games. अब देखिए यहां पर बात हो रही है नेशनल गेम्स की, तो आपको पता है ये नेशनल गेम्स कौन से थे? थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स थे, है ना, थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स। इसके बारे में मैंने आपको भी पहले भी एक क्वेश्चन भी दे रखा हूं। नेशनल गेम्स कहां पर हुए थर्टी सेवेंथ वाले? ये हुए हैं सर कहाँ? गोवा में। कहाँ हुए थे? गोवा में हुए थे, राइट। अब इसमें आप देखोगे नेशनल गेम्स में जो आर्चर है उनका नाम है दीपिका कुमारी। ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? तो ये आर्चरी से रिलेटेड है, एक तो ये इंपॉर्टेंट है। Wins two gold medals, दो गोल्ड मेडल यहां पर ये जीती हैं। With three more days remaining Maharashtra is leading the medal tally. तो बेसिकली अब बताइए नेशनल गेम्स में टॉप किसने किया था? Anyone in the comment box को बता सकता है टॉप किसने किया था? महाराष्ट्र ने किया था। महाराष्ट्र ने किया था क्या? प्लीज कंफर्म मी, टॉप किसने किया था? महाराष्ट्र ने किया था। सर्विसेज जो लास्ट टाइम फर्स्ट आए थे वो सेकंड आए थे, है ना। तो दीपिका कुमारी का नाम इंपॉर्टेंट है, बार बार कई बार न्यूज में सुना होगा आपने इनको। तो आर्चरी के लिए फिर ये जानी जाती है और इन्होंने यहाँ पर गोल्ड जीता है नेशनल गेम्स के अंदर। क्लियर है, महाराष्ट्र यहाँ पर नंबर वन पे टॉप पे चल रहा है इसके अंदर, ठीक है। Then next see, please see next, important है, फिर से फिर से देख लीजिए। Sheetal Mahajan makes history, first women to sky dive 21,500 feet in front of Mount Everest. Mount Everest के सामने यहाँ पर कूदने वाली यहाँ पर कौन सी महिला हो गई है? Sheetal Mahajan. Please very important note कर लिया जाए, Sheetal Mahajan important. Sheetal Mahajan makes history, first women to sky dive 21,500 feet, ठीक है। 41 इयर्स की एज है, 41 इयर्स। हमारे यहाँ 41 साल हो जाए तो ये बोलेंगे अरे बेटा अब तो उम्र हो गई है, अब कहाँ बच्चा है कुछ, है ना। तो भाई इकतालीस हजार, सॉरी इकतालीस हजार कह रहा हूँ, इक्कीस हजार पाँच सौ फीट की ऊंचाई से कूदी है। एज है यहाँ पर 41। Recipient of the fourth highest civilian award Padmashri इनको मिल चुका है, ठीक है। And a holder of several sky diving records, Sheetal Mahajan नाम है, नाम तो यहाँ पर आपने सुना सुना ही होगा। चलिए आगे आ जाइए। श्रीलंका की जो मेंबरशिप है वो सस्पेंड कर दी गई थी, ठीक है, तो अभी तो आपको दिक्कत ही नहीं है, अभी आएगा नहीं। बट आईसीसी ने क्यों करी थी इसको कैंसिल, सस्पेंड, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस बहुत होता है, है ना। अब गवर्नमेंट के इंटरफेरेंस, इंटरफेरेंस की वजह से यहाँ पर आईसीसी ने श्रीलंका की मेंबरशिप को यहाँ पर सस्पेंड कर दिया था, मतलब वो आईसीसी के मेंबर्स यहाँ पर नहीं रह गए थे, ठीक है ना। तो ICC suspend Sri Lanka membership over government interference, clear. चलिए नेक्स्ट आ जाइए, यहाँ देखिए लियोनेल मेसी, नाम तो सुना ही होगा, है ना। इनको 2023 का एथलीट ऑफ द ईयर यहाँ पर बोला गया है, ठीक है, एथलीट ऑफ द ईयर इनको यहाँ पर बोला है। और इससे पहले इनको बैलन डी और का टाइटल भी यहाँ पर ये जीत चुके हैं, ठीक है ना। So he has won a number of awards including Ballon d, Ballon d'Or title and now afterwards beating the likes of Erling Haaland and Kylian Mbappe he received the Times award. तो यहाँ पर एथलीट ऑफ द ईयर जो है वो टाइम्स मैगजीन ने उनको दिया हुआ है, टाइम्स मैगजीन के द्वारा इनको एथलीट ऑफ द ईयर का अवार्ड यहाँ पर दिया है। क्लियर है? चलिए चलिए आगे आ जाइए, नेक्स्ट इंटरनेशनल न्यूज कुछ कवर कर लेते हैं। देखिए यूएई का, UAE inaugurated world's largest single site solar power plant, world's largest single site solar power plant ahead of, ahead of COP 28। तो मैंने आपको पता होगा कि जो सीओपी 28 है वो सीओपी कहां पर हुई है इस बार, ये इस बार यूएई के अंदर हुई है, ठीक है ना। सीओपी 28 कहां पर हुई है, यूएई, यूएई के अंदर हुई है। सीओपी 27 इससे पहले कहां हुई थी, इजिप्ट में हुई थी। सबको पता है सीओपी के कॉन्सेप्ट के बारे में? सबको पता है सीओपी के कॉन्सेप्ट के बारे में कि मैं बताऊं? हेयर एवरीवन नोज, नहीं पता है तो सुन लेते हैं। चलो देखो क्या होता है कि there is something called as UNFCCC, ठीक है ना, there is something called as UNFCCC, यानी कि एक ट्रीटी है ये यूनाइटेड नेशंस की, एक ट्रीटी है ये यूनाइटेड नेशंस की ये ट्रीटी है। सुनना जरा बात को ध्यान से, ठीक है ना, यूनाइटेड नेशंस की ये ट्रीटी है, ठीक है। नहीं पता है तो दो मिनट सुन लो, रिवाइज भी हो जाएगा। इस ट्रीटी का नाम है United Nations, United Nations, United Nations Framework Convention, United Nations Framework Convention किस पे? On climate change, on climate change. तो बेसिकली यूएनएफ ट्रिपल सी जो है वो एक ये ट्रीटी है, ठीक है ना, it is a treaty of United Nations. Clear है? अब ये जो ट्रीटी हुई है यूनाइटेड नेशंस के मेंबर्स के बीच की ट्रीटी है ये, ठीक है। इस ट्रीटी में डिसाइड ये होता है कि क्लाइमेट चेंज के ऊपर हम लोग यहाँ पर बातचीत करेंगे, ठीक है। जो भी, ऐसा तो नहीं यूनाइटेड नेशंस के सारे मेंबर इसके हिस्सेदार होंगे, ठीक है। अब क्या होता है कि जो भी मेंबर्स इसके हैं, इस ट्रीटी के सिग्नेटरी है, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग मिलते हैं, मीटिंग करते हैं, और उनकी मीटिंग को हम बोलते हैं कॉन्फ्रेंस, ठीक है ना। कोई भी मीटिंग को कॉन्फ्रेंस बोलते हैं, हाँ सर, इसको हम बोलते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, मतलब वो पार्टीज जो इस यूएन ट्रिपल एफ सी के यहाँ पर क्या है, मेंबर्स हैं। तो ये सीओपी होती है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। पहली बार इन कंट्रीज की जब बैठक हुई थी तो उसको बोलते हैं हम लोग सीओपी वन, और ये बैठक बर्लिन में हुई थी।
कब हुई थी? बर्लिन में हुई थी, वे इन नाइनटीन नाइंटीज़ के आसपास, ठीक है। उसके बाद सीओपी जो आठ हुई थी वो इंडिया के अंदर हुई थी, सीओपी एट जो है वो इंडिया में हुई थी, ठीक है। And this is the only time अभी तक जब कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग इंडिया में हुई है। अभी तक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की मीटिंग इंडिया में नहीं हुई है, ठीक है ना। अभी इसके बाद कई सारे सीओपीज होते गए और उन सीओपीज में, उन बैठकों में कुछ कुछ चीजें डिसाइड होती गई। जैसे एक कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज थी जिसमें क्योटो प्रोटोकॉल आता है, वो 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 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज क्योटो में होती है, जो कि जापान का सिटी है। उस क्योटो प्रोटोकॉल में हम लोग बात जो डिसाइड करते हैं वो क्या करते हैं, we talk about the carbon trading. अब वहाँ क्या डिसाइड किया गया क्योटो के अंदर, क्योटो में मीटिंग हुई, Kyoto is a city of Japan, ठीक है। जब वहां पर ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ है ना, तो जब वहां पर ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ तो हमने उसके हर मीटिंग के बाद एक आउटकम निकल के आएगा, ठीक है। तो उस आउटकम के बाद उस आउटकम को हम लोग कोई नाम देते हैं, ठीक है है ना, उस उस आउटकम को एक नाम देते हैं। तो यहाँ पर जो आउटकम आया उसको हमने बोला क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो में जो बातें की गई उसका एक प्रोटोकॉल जारी हुआ यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर क्योटो प्रोटोकॉल में क्या कहा गया, क्योटो प्रोटोकॉल में यहाँ पर यह कहा गया कि भाई कार्बन ट्रेडिंग कर सकते हैं आप। क्या कार्बन ट्रेडिंग, क्या मतलब है सर इस कार्बन ट्रेडिंग का, जरा वो आपको बताता हूं मैं। जैसे मान लीजिए कार्बन ट्रेडिंग को समझने के लिए मैं थोड़ा सा आपको एग्जांपल देता हूं। फॉर एग्जाम्पल हम तीन लोग हैं, हम लोग तीन लोग हैं, हम मैं हूं मान लीजिए गोविंदर चौरसिया है और मान लीजिए अंकित गुप्ता है। अब हम तीन लोग जो है खाना खाने गए, एक रेस्टोरेंट था यहाँ पर बढ़िया, ठीक है। हम लोग पहुंचे कहाँ पर, ताज होटल में पहुंचे हम लोग, ठीक है। कहाँ पहुंच गए हम लोग, ताज होटल में पहुंच गए, ठीक है। चलो खाना खाते हैं। तो गोविंद भाई ने कहा कि ठीक है, अंकित गुप्ता ने कहा ठीक है बढ़िया खाना खाने चलते हैं, ठीक है। अब जब खाना खाने पहुंचे टेबल में बैठे, चलो भैया ठीक है। अब एक आदमी यहाँ बैठ गया, एक आदमी इधर बैठ गया, एक आदमी इधर बैठ गया, बहुत बढ़िया। चलो मैंने कहा मैंने ये जगह ले ली आसिम, गोविंद भाई ने ये जगह ले ली, और तीसरा आदमी ले लेते हैं, चलो फॉर एग्जाम्पल नितिन नितेश विश्वकर्मा, नितिन भाई यहाँ बैठ गए। अब क्या है कि नितिन भाई, गोपाल, गोविंद भाई यहाँ बैठे, मैं यहाँ बैठा हूँ। अब हमने ताज होटल के अंदर एक थाली ऑर्डर करी, ठीक है। अब थाली जब हमने ऑर्डर करी तो एक थाली जो थी उसका, उसकी कीमत थी पांच हजार रुपए, ठीक है। तो हमने तीन थाली ऑर्डर कर ली पांच हजार रुपए की, ठीक है। या चलो हमने एक थाली ऑर्डर कर ली पचास रुपए की, पचास रुपए की थाली ले लेते हैं, ठीक है। तो अब कहोगे अच्छा ताज में पचास रुपए की थाली कहाँ मिलेगी, तो भाई मैं भी कौन सा ताज में जा ही रहा हूँ, है ना। अब देखो यहाँ क्या होगा। अब यहाँ थाली की, हर थाली में जो रोटी आई वो चार आई, इनके थाली में चार रोटी आई, इनके बाद में चार रोटी आई, ठीक है। अब क्या हुआ कि मैंने खाली दो रोटी खाई, मेरे पास दो रोटी बच गई, नहीं खाई, मैंने कहा पेट भर गया भाई मेरे पास खत्म, ठीक है। इन भाई साहब ने, गोविंद भाई ने चार रोटी खाई, ठीक है, नितेश भाई ने चार रोटी खाई, लेकिन गोविंद भाई का पेट नहीं भरा। गोविंद ने कहा और खाऊंगा, तो उन्होंने कहा और खाऊंगा, तो इनके पास क्या दो ऑप्शन है, या तो ये ताज वालों को बोलेंगे भैया दो रोटी और ला के दो, मुझे प्लस टू कर दो, है ना, मुझे क्या दो रोटी और ला के दो। अब अगर ये दो रोटी और लाने की बात करेंगे तो भैया या तो हम यहाँ पर ताज होटल को एक्स्ट्रा पेमेंट करेंगे, तो हमारा जो बिल होना चाहिए पचास, ये पचास, पचास और पचास, हम ताज होटल से बाहर निकल सकते हैं डेढ़ सौ रुपये में, लेकिन अभी क्या है, इनको भूख लग गई गोविंद भाई को हमारे। जब दो भाई को धूप भूख भूख लग गई तो अब इनको दो रोटी और चाहिए, तो या तो ये यहाँ से ऑर्डर करेंगे तो दो रोटी और लेके आएंगे तो एक्स्ट्रा पेमेंट लगेगा, बोले एक सौ पचास की जगह एक सौ सत्तर रुपये लग जाए, है ना, हो सकता है। लेकिन या तो ये मुझसे ही दो रोटी ले ले, तो उन्होंने क्या किया, रोटी की ट्रेडिंग कर ली। उन्होंने कहा साहब ऐसा है सर, आप हम आपको ना बीस रुपये हम आपको दे देंगे, एक काम करो आप ये दो रोटी मुझे दे दो, समझ रहे हो। तो भाई क्या किया, मैंने दो रोटी इनको दे दी। अब मैं कहा रहने दो, दो बीस रुपये तुम रखे रहो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि अपने का बिल तो उतना ही हो रहा है, अब खाली बची रही है, क्या मतलब है, ठीक है ना। तो भाई अब ये दो रोटी इनके पास आ गई। हुआ क्या कि हमें एक्स्ट्रा पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ी। ऐसी क्या होता है, कार्बन होती, कार्बन ट्रेडिंग होती है। कार्बन ट्रेडिंग में क्या होता है दोस्तों, कार्बन ट्रेडिंग में क्या होता है कि मान लीजिए इंडिया है, मान लीजिए यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, ठीक है। अब इंडिया जो है वो अभी डेवलपिंग नेशन है, मतलब हम डेवलप कर रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज हैं, है ना। हमको दस यूनिट्स मिले हैं कि हम दस यूनिट्स के तक के कार्बन एमिशन कर सकते हैं, कार्बन जो है हम उसको दस यूनिट तक एमिट कर सकते हैं। अब यूएसए है, यूएसए भी कह रहा है हम भी दस यूनिट तक कर सकते हैं, लेकिन मान लीजिए इंडिया ने जो खर्चा किया वो खाली आठ यूनिट तक किया एक टाइम पीरियड में, आठ यूनिट्स का, लेकिन यूएसए जो है उसने अपने दस के दस यूनिट पूरे खत्म कर दिए। अब यूएसए को और यूनिट चाहिए, तो अब यूएसए यूएसए क्या और कार्बन एमिशन कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आपका क्योटो प्रोटोकॉल और क्यों ये आपका ये यूएनएफ ट्रिपल सी, मतलब उन पर अगर करेगा, वह करने को कर सकता है, लेकिन लोग फिर सुनाएंगे भाई प्लेनेट पे धू, धू ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, तुम जबरदस्ती धुआं उठाते जा रहे हो, कार्बन एमिशन कर रहे हो। तो यूएस क्या करेगा, यूएस के पास ऑप्शन ये है कि वो इंडिया के पास दो बची है ना, वो इंडिया से दो ले लेगा, तो वो प्लस टू यानी कि दो कार्बन एमिशन और कर सकता है। समझ में आ रहा है? अब इसके बदले में यूएसए इंडिया क्या देगा, उतने अमाउंट के आसपास का या तो कुछ टेक्नोलॉजी इंडिया में फिट कर देगा कि हम कार्बन एमिशन कम कर पाए, हम कार्बन एमिशन कम करें, है ना, हमारे यहाँ कुछ ग्रीन इनिशिएटिव लगा देगा, ठीक है। क्योंकि ये देखो वर्ल्ड का ग्लोबल ग्लोबल जो होना है, ग्लोबल वार्मिंग, वो सब जगह से होगा। ऐसा थोड़ी है कि यूएस से हो रहा है तो इंडिया पे इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। भाई अगर यूएस के अंदर भी, यूएस से भी अगर आप धुआं एमिट कर रहे हो, कार्बन एमिशन कर रहे हो बहुत ज्यादा, तो उसका इंपैक्ट तो पूरे वर्ल्ड पे पड़ना ही पड़ना है। तो इधर इधर वेज भाई या तो इंडिया कम कर दे अपना, या फिर ये भी मतलब इनका बढ़ रहा है मान लो तो कहीं और कम हो जाए, ठीक है। बट लड़ाई वही है कि इनका क्यों बढ़े और हमारा क्यों ना बढ़े। फिर आदमी कहेगा भाई तुम तो डेवलप होते जा रहे आ रहे हो, मैन्युफैक्चरिंग कर करके धुआं उड़ा उड़ा के, है ना, तो वही है। और हम उड़ा नहीं पा रहे हैं, हमको भी उड़ाना है, वो हम उड़ा नहीं पा रहे हैं। तो बात यहाँ पर यही है। तो इसीलिए ये कहा गया क्योटो प्रोटोकॉल के अंदर कि आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं आप लोग, आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हैं, ठीक है।
ऊपर थोड़ा सा स्क्रॉल करके ऊपर करना, बस, ठीक है, ठीक है ना। तो बेसिकली यहां पर इस प्रकार से ये ट्रेडिंग हो जाती है। तो यहां पर जब क्योटो प्रोटोकॉल आया तो क्योटो प्रोटोकॉल में ये चीज डिसाइड हुई थी। ऐसे करते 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 हमने क्या किया, हमने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज करी पेरिस में 2015 में, ठीक है। और पेरिस में ये डिसाइड किया गया कि जो वर्ल्ड का टेम्परेचर था प्री इंडस्ट्रियल लेवल पे, यानी कि जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था उससे पहले जो प्री इंडस्ट्रियल लेवल पे टेम्परेचर था उससे हम दो डिग्री टेम्परेचर क्या कर देंगे, कम कर देंगे, ठीक है ना, कम करेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर जो सीओपी दो हज़ार पंद्रह की जो थी उसमें कहा गया हम कम करेंगे, राइट। तो ये हुआ। अभी रिसेंटली जो सीओपी यहाँ पर सत्ताईस हुई थी वो इजिप्ट में हुई थी, ठीक है, शर्म अल शेख में हुई थी। और सीओपी अट्ठाईस जो है वो कहाँ हो रही है, वो यूएई में हुई। तो इस सीओपी अट्ठाईस से पहले यहां पर देखिए क्या हुआ, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी से पहले क्या हुआ, देखिए भैया हुआ क्या, वर्ल्ड का largest single site solar power plant आ गया। सोलर पावर प्लांट आपका धुआं कम करेगा। उसके पहले यहां पर यह चीज सामने देखने को मिली है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, क्लियर हो रही है कि नहीं क्लियर हो रही है यहां पर बात? तो बेसिकली यूएई ने इनॉग्रेट कर दिया है, है ना, वर्ल्ड का largest single site solar power plant ahead of this COP twenty eight. Clear हो गया यहां तक बात, यहां तक बात क्लियर हो गई, ठीक है। और अगला जो सीओपी, यहां जब मोदी साहब जब इसमें गए, यूएई गए, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने पिच किया, प्रपोज किया कि आ, क्या कि हम 2027 में जो यहां पर सीओपी होने वाला है, ठीक है, उसको हम अटेंड करना है, हम करना चाहते हैं। 2028 का जो सीओपी हो, सत्ताईस का सीओपी जो है, अभी क्या चल रहा है, 24 चल रहा है, यानी कि हम 25, 26, 27 और 28 जो होने वाला है, 27 में जो होने वाला है उसको हम करना चाहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो 28 में 27 में होगा, I am not very clear, 27 से 28 में देख लेंगे, तो उसमें क्या है, उसमें ये बोला जाएगा कि इंडिया जो जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था उसको रिव्यू किया जाएगा, ठीक है। तो वो चीज यहां पर चेक की जाएगी। क्लियर है? सीओपी 33 पांच साल के बाद, सीओपी 28, ठीक है, ठीक है। इसका पीडीएफ पाने के लिए आपको जाना पड़ेगा पीडब्ल्यू के मोबाइल ऐप पर। साथ में जो मेरा टेलीग्राम चैनल है, जो मैंने आपको इस लेक्चर के स्टार्टिंग और अभी बीच में दिखाया था, तो आप उसको स्कैन करके मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहां से भी आप इसका ऐप, इसका पीडीएफ जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया। तो यहां पर ये पूछ सकता है आपसे सवाल कि वर्ल्ड का largest single site solar power plant कहां बना है? वो बना है यूएई में, जहां पर इस बार का सीओपी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 हुआ है, ठीक है ना। चलिए अल दाफरा, बहुत सही।
ठीक है, चलिए आगे आ जाइए। अब देखिए यहाँ पर Indian ASEAN India millet festival 2023। अब आपको पता है कि साल 2023 था वो साल इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स था, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स था, राइट। तो अभी आप देखिए आसियान इंडिया का मिलेट फेस्टिवल 2023 शुरू हुआ है और ये कहां पर हुआ है? ये आपका हुआ है जकार्ता इंडोनेशिया में। प्लीज नोट किया जाए, जकार्ता इंडोनेशिया। क्लियर है? चलिए next, India bound ship hijacked by Yemen's Houthi rebels in Red Sea. अब देखो येमेन, देखो इंडिया बाउंड मतलब ये नहीं कि इंडिया की शिप है, इंडिया बाउंड थी यानी इंडिया को जा रही थी, ठीक है, इंडिया बाउंड शिप थी, इंडिया को जा रही थी, उसको यहां पर हाईजैक कर लिया गया है by the Yemen's Houthi rebels. तो बेसिकली जो हाउथी रेबल्स हैं उनके ऊपर यहां पर आपको समझना है थोड़ा सा कि ये कहाँ के हैं, ये रेमन, यमन, ये जो हाउथी रेबल्स हैं वो यमन के हैं, एक तो यह ध्यान रखिएगा, ठीक है। और कहाँ पकड़ा है? रेड सी में पकड़ा है। कहाँ पकड़ा है? रेड सी में पकड़ा है। क्लियर है? अब यहां पर एक चीज और बताइएगा कि Houthis had claimed that they seized an Israeli ship. वो क्लेम कर रहे हैं कि हमने इजरायली शिप किया, इजरायली शिप के लिए हमारी कोई यहाँ पर, हमारी कोई यहाँ पर शिप वो हुई नहीं है, सीज करी नहीं गई है। हाउथी कह रहे हैं हमने इजरायली शिप पकड़ ली, इजरायली कह रहे हैं हमारी कोई शिप ही नहीं पकड़ी, अजीब कार्टून ही चल रही है, ठीक है। तो यहां पर ये बताइए कि जो सुएज कैनाल है, सुएज कैनाल, सुएज कैनाल किन दो, किन दो ओशन बॉडीज को कनेक्ट करती है, बताइए जरा। सुएज कैनाल किन दो ओशन बॉडीज को कनेक्ट करती है? यस प्लीज, कौन बता सकता है? कौन बता सकता है सुएज कैनाल किन दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करती है? यस प्लीज, बिल्कुल एमआर सर किसको करती है? एमआर सर। एमआर सर का नाम सुना होगा, है ना, एमआर सर का नाम सुना होगा। तो एमआर सर फिजिक्स पढ़ाते हैं, राइट, है ना। तो एमआर सर मतलब क्या हो गया, एक तरफ हो गया एम से हो गया मेडिटेरेनियन, मेडिटेरेनियन सी हो गया, और एक तरफ क्या हो गया आपका रेड सी हो गया। तो बेसिकली इसी रेड सी में यहां पर क्या किया गया है, क्लेम किया गया कि हमने पकड़ा है। तो ये एक्चुअली थोड़ा एसएसबी को लेकर यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है ये टॉपिक, है ना। बट आपके रिटन ऑब्जेक्टिव एग्जाम के हिसाब से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ रेड सी को लेकर पता होना चाहिए आपको कि रेड सी किन दोनों कनेक्ट करता है, तो वो आपको पता होना चाहिए Mediterranean Sea and the Red Sea. तो एमआर सर करके याद कर लेना है, एमआर सर को कनेक्ट करता है, जैसे करता है एमआर सर को करता है। चलिए, तो ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड सी के यहाँ पर कौन कौन से सराउंडिंग कंट्रीज है वो देखिएगा। एक तो आपको दिख रहा है सऊदी अरेबिया, ठीक है। रेड सी में आप उधर चले जाओगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है इसराइल, ठीक है, ये जॉर्डन भी दिख रहा है, राइट। ये हो गया, इधर आपको इजिप्ट दिखेगा, इधर सूडान दिखेगा, इरिट्रिया दिखेगा, इथोपिया दिखेगा, नहीं इथोपिया नहीं है, ठीक है, ये चीज़ है। यहाँ पर आपको ये मिलेगा दीजी, जी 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 ठीक है, गैलेक्सी लीडर इसका नाम है। ये ब्रिटिश ओन्ड कार्गो थी और ये ब्रिटिश ओन्ड कार्गो है, और उनको लगा हौथी वालों को कि हमने यहां पर इजराइल की पकड़ ली। क्लियर? ठीक है, चलिए next, Vladimir Putin signs bill revoking Russia's ratification of global nuclear test ban treaty. अब देखो खाली इसमें सवाल कैसा आएगा, आपको पता है एक न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी होती है, ठीक है ना, that is the comprehensive test ban treaty, nuclear test ban treaty है कि आप ग्लोबली साइन करी गई है, मतलब कि आप न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहां पर मतलब लाइक रॉन्गफुल यूज के लिए नहीं, रॉन्गफुल यूज के लिए नहीं करेंगे। तो व्लादिमीर पुतिन ने इससे साइन हटा दिया है, मतलब उन्होंने साइन कर दिया है कि भैया हम रेटिफाई, हम वापस ले रहे हैं इस चीज को। एक बिल पे साइन किया है जहां वो रिवोक कर रहे हैं कि हम इस ट्रीटी से बाहर जा रहे हैं। तो Vladimir Putin signs a bill revoking Russia का अभी तक जो सिग्नेटरी है, रशिया ने अभी तक इस पे साइन कर रखा है न्यूक्लियर टेस्ट बैन ट्रीटी पे, लेकिन व्लादिमीर पुतिन ने साइन ये कर दिए हैं कि हम इस ट्रीटी से बाहर निकल रहे हैं, ठीक है ना। चलिए next, China created the world's first near command space. अब देखो ये रिपोर्ट्स हैं अभी, ऐसा रिपोर्टेडली कहा जा रहा है, ठीक है, ऐसा रिपोर्टेडली कहा जा रहा है कि चाइना ने क्या कर लिया है, उन्होंने नियर स्पेस कमांड, यानी कि एक कमांड उन्होंने स्पेस में बना लिया है, स्पेस में कमांड चल रहा है उनका, और ये इनका फिफ्थ कमांड होगा, ठीक है। फिफ्थ कमांड कैसे कि भैया एक कमांड तो जो हो गया चाइना का वो आर्मी का हो गया, एक कमांड जो हो गया वो नेवी का हो गया, एक कमांड जो हो गया वो उनका एयरफोर्स का हो गया, एक कमांड उनका रॉकेट का माना जाता है, रॉकेट कमांड, और ये उनका near space command will be the fifth command, अगर ये बात सच होती है तो। तो ये चाइना क्रिएटेड द वर्ल्ड, ऐसा ये बोला जा रहा है, here is what we know so far, हमें बहुत पुख्ता जानकारी नहीं है, लेकिन अगर सवाल कभी आ गया भूले भटके कि भैया फर्स्ट वर्ल्ड का फर्स्ट न्यूक्लियर सॉरी वर्ल्ड का फर्स्ट नियर स्पेस कमांड किसने बनाया, कौन बना रहा है, तो चाइना जो है वो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट आ जाइए now Angkor Wat temple. Now Angkor Wat ये वो मंदिर है जो विश्व का पहला हिंदू मंदिर है, जिसको eighth wonder of the world यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। ये आपके कैम्बोडिया में सिचुएटेड है, ठीक है ना, कैम्बोडिया में सिचुएटेड है। अब ये जो टेम्पल है एंकोर वाट टेम्पल दोस्तों 500 एकड़ के जमीन के आसपास ये यहाँ पर फैला हुआ है। और यहाँ पर जो जो यहाँ के खमीर एम्पायर के राजा थे, ठीक है, जो खमीर एम्पायर के राजा थे, खमीर एम्पायर यहाँ पर रूल कर रहा था, तो यहाँ के जो राजा थे सूर्य सूर्यवर्मन, खमीर एम्पायर के राजा सूर्यवर्मन ने क्या किया था, इस टेम्पल को यहाँ पर बनवाया था। नो अर्लियर ये टेम्पल जो है एक हिंदू टेम्पल था, लेकिन बाद में ये एक बुद्धिस्ट टेम्पल के रूप में उभर के सामने आता है। यह हमें कैसे पता चलता है, क्योंकि इस टेम्पल की जो वॉल्स हैं उस पर आप देखोगे तो वहां पर आपको बहुत सारी चीजें या बहुत सारे ऐसे वो मिलेंगे, चीजें मिलेंगी बनी हुई जो बुद्धिस्ट चीजों को यहाँ पर बताती है, ठीक है। तो एंकोर वाट टेम्पल के बारे में यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए, कैम्बोडिया में लोकेटेड है, eighth wonder of the world जो है इसको बोला गया है, ठीक है। एक मंदिर जिसे यहाँ पर विश्व का विश्व का आठवां अजूबा यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है। तो earlier this was a Hindu temple, ठीक है, लॉर्ड विष्णु को यहाँ पर डेडिकेटेड था, लेकिन बाद में ये एक बुद्धिस्ट टेम्पल के रूप में उभर के आता है। क्लियर है? क्लियर है? आई होप ये बात यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। आगे आइए, देखिए गरबा ऑफ गुजरात, गरबा ऑफ गुजरात। अब आपको पता है गरबा जो है वो एक डांस फॉर्म है, है ना, जो एक आपका डांस फॉर्म है, उसको डिक्लेयर किया गया है एज इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज, ठीक है, उसको इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज डिक्लेयर किया गया है यूनेस्को का। तो आपको पता है यूनेस्को क्या है? United Nation, United Nations Educational Scientific and Scientific and Cultural Organisation, ठीक है। तो जो यूनेस्को है, यूनेस्को अपना इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की लिस्ट यहाँ पर बनाता है, ठीक है। अब इनटेंजिबल कल्चर, कल्चरल हेरिटेज क्या होता है? देखो इनटेंजिबल, टेंजिबल का मतलब क्या होता है? कोई चीज आप जो फिजिकली यहाँ पर पकड़ पाओ, है ना, कोई चीज आप टच कर पाओ। पेन है, ये टेंजिबल है, आप इसको टच कर सकते हो, है ना। लेकिन मैं बोलूंगा अगर पेन, मैं बोलूंगा दर्द, मैं बोलूंगा प्यार, मैं बोलूंगा लव, कैन यू टच? नहीं। तो that is something like intangible, right. तो वैसे ही इनटेंजिबल यहाँ पर कल्चर की बात हो रही है ना, तो इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज की बात हो रही है, ठीक है। तो यूनेस्को का इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज डिक्लेयर किया गया है गरबा, गुजरात का जो गरबा डांस है उसे। अब गरबा को आप छू सकते हो क्या? तो भैया गरबा को पकड़ के आओ, तो गरबा को नहीं पकड़ पाओगे, बस garba can be felt only, it's a dance form, it's a culture, है ना, it's a heritage but intangible form है, ठीक है ना, बट इट इज इनटेंजिबल, ठीक है ना। तो बेसिकली यहाँ पर जो गरबा है उसको ये यहाँ पर डिसाइड, उसको इस लिस्ट में यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया है, क्लियर है। और ये जो यहाँ पर किया गया है वो ये जो मीटिंग है इनकी, है ना, यूनेस्को की, वो कहाँ पर हुई थी? वो यहाँ पर हुई थी बोत्सवाना में, प्लीज नोट किया जाए। ये जो मीटिंग हुई है वो कहाँ हुई है? बोत्सवाना में हुई है। ये खैर आपसे पूछा नहीं जाएगा, बट फिर भी इसको लिख लीजिए। अब इसमें यूनेस्को का और भी यहाँ पर लिस्ट है, और भी यहाँ पर, अ, सिटीज़ हैं, या सॉरी नॉट सिटीज़, और भी यहाँ पर इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है। जैसे फॉर एग्जांपल आप देखिए यहाँ पर देखिए रामलीला। अब Ramlila is an intangible cultural heritage, right. उसी तरह देखिए आप यहाँ पर आपको मिलेगा छाऊ डांस, है ना, छाऊ डांस आपका उड़ीसा और वेस्ट बंगाल का डांस फॉर्म है। वैसे ही आपको देखिए दिखेगा योगा, योगा भी आपका क्या है, ये भी एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है, राइट। इसके अलावा देखिए कुंभ मेला, कुंभ मेला भी आपका एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज यहाँ पर हो जाता है। उसके बाद देखिए कुडियट्टम एक केरला का संस्कृत थिएटर है। देन मुदियत, ये भी आपका डांस ड्रामा है केरला का, ठीक है। वैदिक चैंटिंग्स यहाँ पर आप देखिए, ये भी एक Hindu text, recitation of sacred Hindu text, Vedic chanting, उसको भी बोला गया है कि ये भी एक क्या है, ये भी आपका एक इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज है। सारे हेरिटेज की बात होगी, है ना। Then Ramman religious festival Garhwal का, ये याद नहीं करना है, मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ। कलबेलिया ये एक डांस फॉर्म है, आपको गरबा याद रखना है कि गरबा जो है वो नहीं, डेट याद नहीं करनी है, Current affairs current affairs में डेट याद रखना पड़, पड़ते हैं क्या? पीयूष पाटिल नहीं, ऐसी डेट्स नहीं, जहां बताऊंगा तो ही याद रखना, ठीक है। बट अभी यहाँ पर आपको देखो डिपेंड करता है पीयूष कि आप एग्जाम कौन सा तैयार कर रहे हो। अगर आप यहाँ पर यूपीएससी का कोई भी एग्जाम तैयार कर रहे हो, यूपीएससी के एग्जाम में कभी भी डेट्स नहीं आएंगी, लेकिन आप कभी एसएससी का एग्जाम कर रहे हो या फिर आप कोई और इसके अलावा आप किसी और इसके इससे नीचे वाले एग्जाम जो भी कर रहे होगे तो वहाँ पर डेट्स इंपॉर्टेंट कभी कभी हो सकती है, ठीक है। बट डेट्स का फिर भी कल्चर जो है वो चला ही गया है। आगे आ जाइए, कुछ नेशनल न्यूज़ को यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए अब हक्की पिक्की ट्राइब है, हक्की पिक्की ट्राइब। अब ये जो हक्की पिक्की ट्राइब है ये एक्चुअली बर्ड कैचिंग ट्राइब है, ठीक है ना। Hakki Pikki tribe is a bird catching tribe, ठीक है। अब हक्की हक्कीज का मतलब है बर्ड और पिक्की का मतलब है कैचर, ठीक है। हक्की का मतलब है बर्ड, बर्ड और पिक्की का मतलब है कैचर, है पिक करना तो कैचर। तो बेसिकली हक्की पिक्की जो ट्राइब है वो बर्ड कैचर ट्राइब है, ठीक है ना, बर्ड कैचर ट्राइब है। लेकिन इनका यहाँ पर दिक्कत क्या है जरा उसको समझ लेते हैं। अब सवाल जो है वो क्या आएगा, इनके ऊपर आ सकता है, सवाल जो है वो इनके ऊपर बन सकता है कि हक्की पिक्की ट्राइब का क्या कल्चर है। तो बेसिकली आपको ध्यान रखना है कि ये एक नोमैडिक ट्राइब है, ठीक है। Hakki Pikki people go by other name such as Meshikari in northern, सब आपको याद नहीं करना है खैर, ठीक है। बस members of the speak Wagri नहीं इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए अभी तो फिलहाल। They are mostly based in Shivamogga, Hassan नहीं इंपॉर्टेंट है। Rehabilitated around the nineteen fifties tribe shifted outskirts in Karnataka नहीं है, ठीक है। इसमें आप देखिए ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो लिख रखा है मैंने वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखिए हक्की पिक्की ट्राइब जो है वो आपको मिल कहाँ रही है, कर्नाटका में मिल रही है। एक तो ये इंपॉर्टेंट है, हक्की पिक्की ट्राइब आपके एनडीए के हिसाब से पूछ सकता है, ठीक है। ये कहाँ पर है, now they are in Karnataka, clear है ना। Officially recognise as scheduled tribe in India. अब ये ऑफिशियली इसको एसटी यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है। इनकी मदर टंग क्या है, वागरी है। क्या है, वागरी। और जो वागरी है उसको यहाँ पर इंडेंजर्ड लैंग्वेज जो है यूनेस्को ने रिकॉग्नाइज कर रखा है कि ये लैंग्वेज जो है वो विलुप्त हो जाएगी, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। नाउ अब यहाँ पर देखिए Asia Pacific Institute of Broadcasting Development AIBD, AIBD please note कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर जो एशिया पैसिफिक इंस्टीट्यूट है, यानी एशिया और पैसिफिक के जो कंट्रीज हैं उनके जो इंस्टीट्यूट है, ठीक है, उनका एक ब्रॉडकास्टिंग मतलब एक तरह का उनका वो क्या है, बॉडी है, ठीक है। तो उसका इंडिया जो है यहाँ पर अभी दोबारा से प्रेसिडेंट री इलेक्ट किया गया है, ठीक है ना, थर्ड टाइम। तो India has been re elected for the third time of this Asia Pacific Institute for Broadcasting Development, A I B D. तो ब्रॉडकास्टिंग डेवलपमेंट के लिए, ब्रॉडकास्टिंग डेवलपमेंट का जो, जो बॉडी है ऑफ एशिया पैसिफिक, उसका इंडिया को री इलेक्ट यहाँ पर किया गया है। ये आपको यहाँ पर नोट करना है। आगे आ जाइए, अब ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको यहाँ नोट कर लीजिए। कोझिकोड जो है केरला का, उसको यहाँ पर city of literature, first time ऐसा हुआ है, सिटी ऑफ लिटरेचर यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है, प्लीज नोट कर लीजिएगा। केरल में कोझिकोड जो सिटी है उसको city of literature, first time, it's a first city of literature. Similarly दोस्तों जो मध्य प्रदेश का ग्वालियर सिटी है उसको सिटी ऑफ म्यूजिक बोला गया है, उसको भी आप नोट कर लीजिए। सिटी ऑफ म्यूजिक कौन सा डिक्लेयर किया गया है? वो डिक्लेयर किया गया है ग्वालियर, मध्य प्रदेश का ग्वालियर। प्लीज नोट कर लीजिएगा, Gwalior in Madhya Pradesh has been named as city of music. Please note कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोनों ही क्वेश्चंस, इसे बन सकते हैं। सिटी ऑफ लिटरेचर किसको बोला गया है? कोझिकोड करेक्ट आंसर है। सिटी ऑफ म्यूजिक किसको बोला गया है? मध्य प्रदेश, इसका जो ग्वालियर करेक्ट आंसर है। आगे आ जाइए, देखिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है। नेक्स्ट बोल रहा है Shri Sarbananda Sonowal flags off domestic sailing of the first international cruise liner in India. First international cruise liner, अब देखिए पहला क्रूज लाइनर इन इंडिया, वो भी इंटरनेशनल लेवल पे, उसको फ्लैग ऑफ किया गया है, ठीक है। अब यहां पर फ्लैग्स ऑफ, ठीक है, अभी इसको <clears throat> जस्ट अ मिनट, इसमें कुछ गलती है, जस्ट अ मिनट, ठीक है, चलिए इसका नाम लिख लीजिए कोस्टा सेरेना, बस यही चीज था, Costa Serena, first international cruise liner, first international cruise liner, please note कर लीजिए, प्लीज नोट कर लीजिए। First international cruise liner is Costa, Costa Serena, ठीक है। कोस्टा सेरेना को लॉन्च किया गया है। सो बेसिकली श्री सर्बानंद सोनोवाल जो है उन्होंने कोस्टा सेरेना को लॉन्च किया है, प्लीज नोट कर लीजिए। Next, now India to host world telecommunication standardisation assembly in 2024। अब ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों क्योंकि इंडिया फर्स्ट टाइम शायद ये कर रहा है, कई सालों के बाद कर रहा है। World telecommunication standardisation assembly, India will host this, India to host the World Telecommunication Standardization Assembly in 2024। Please note कर लीजिए इसको, ठीक है। फोर ईयरली ग्लोबल कॉन्फ्रेंस है ये, हर चार साल में एक बार होती है, है ना। फोर ईयरली है, एवरी फोर ईयर्स आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये पहली बार इंडिया में हो रही है, प्लीज नोट कर लिया जाए, प्लीज नोट कर लिया जाए। World telecommunication standardisation assembly, please note कर लिया जाए। ठीक है, क्लियर।
सवाल सिंपली आ सकता है कौन सा कंट्री जो है वो होल्ड कर रहा है, ठीक है। सवाल यही आएगा कौन सा कंट्री जो है वो होल्ड कर रहा है। चलिए, कोई किसी मंथ का कोई किसी सीक्वेंस नहीं है। हाँ, क्योंकि मानसी ये जो है अब ऐसा चल रहा है कि जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, ठीक है, तो उसको आप इस तरह से नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट, वैसे ही आपको जितना भी चल रहा है ना, ये सारे अक्टूबर के चल रहे हैं, ठीक है, ये सारे अक्टूबर के हैं, अक्टूबर नवंबर ऐसे ही चल रहे हैं। चलिए देखिए, अब देखिए यहाँ पर solar powered cruise ship to operate on Saryu river in Ayodhya. अब Saryu river, you know Ayodhya city जो है वो सरयू नदी के किनारे है, राइट। तो सरयू रिवर पे जो है वो यहाँ पर अब सोलर पावर्ड क्रूज चलेंगी, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है रामायणा वेसल्स, ठीक है। The Ramayana vessels will aim to spread knowledge of Lord Ram's childhood in his years, his years in Gurukul, right. तो यहाँ पर ये जो रिवर्स, ये जो रिवर है सरयू नदी, सरयू नदी में आपको ये वेसल्स जो है वो मिलेंगी, ये ऑपरेट यहाँ पर होंगी, क्लियर है। तो नाम बस जो है वो आपको यहाँ पर पूछ सकता है, ठीक है, क्लियर है। चलिए चलिए सर, आप जो भी पढ़ा रहे हैं मेरे नोट्स में लिखा हुआ है, अगर लिखा हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है ना, उसको फिर ऐसे देखो ना, नोट्स खोले रहो और नोट्स से मिलाते चलो क्या ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, टिक लगाते चलो, रिवाइज हो जाएगा, बढ़िया, ठीक है। चलिए next, next, President of India launches education campaign new education for new India of, of Brahma Kumaris. तो देखिए यहाँ पर खाली इतना ही है कि आपको पता होना चाहिए कि कैंपेन है, इसका नाम है new education for new India. अब ये लॉन्च किसने किया है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने किया है, ठीक है। तो new education for new India of Brahma Kumaris ये यहाँ पर लॉन्च किया गया है, प्लीज इसको नोट कर लिया जाए, ठीक है। कहाँ किया गया है? संबलपुर में। कहाँ किया गया है? संबलपुर उड़ीसा में किया गया है। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है एक एजुकेशन कैंपेन जिसका नाम है new education for new India campaign. New education for new India campaign किसके लिए? ब्रह्म कुमारीज ऑफ संबलपुर। ये कहाँ लॉन्च हुआ है? उड़ीसा के संबलपुर में हुआ है, प्लीज नोट कर लिया जाए। चलिए नेक्स्ट आ जाइए। Ayushman Bharat health and wellness centres to be called as Ayushman Arogya Mandir. अब देखिए जो भी यहाँ पर आयुष्मान भारत का हेल्थ और उसका वेलनेस सेंटर होगा उसका नाम अब रख दिया गया है कि वो आयुष्मान आरोग्य मंदिर कहलाए जाएंगे, ठीक है ना। वो आयुष्मान, वो क्या कहलाए जाएंगे? आयुष्मान आरोग्य मंदिर कहलाए जाएंगे। So Ayushman Bharat health and wellness centre, this will be called as now Ayushman Arogya Mandir. Please note कर लीजिए। आगे आ जाइए। अब देखिए बी आर अंबेडकर साहब की जो स्टैचू है वो अनवील करी गई है प्रेसिडेंट मुर्मू जी के द्वारा। अब बताइए कमेंट बॉक्स में कि रिसेंटली मैंने अभी आपको पढ़ाया था, बताइए बी आर अंबेडकर साहब की मूर्ति कहां पर अनवील और करी गई है, बताइए जरा। अभी रिसेंटली भी एक अनवीलिंग और हुई है, बताइए कहां पर अनवील की गई है।
अभी पढ़ा भी रहा था मैं आपको इससे पहले, बताइए कहां पर अनवील हुई है, बता दीजिए कहां पर अनवील हुई है। बिल्कुल भैया अमेरिका में हुई है, ठीक है ना, नॉर्थ अमेरिका के एरिया में हुई है, बहुत बढ़िया, अमेरिका में हुई है। तो अभी यहाँ पर देखिए सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ये चीज़ किया गया, सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी प्रेसिडेंट मुर्मू ने जो है बी आर अंबेडकर साहब की जो है जो आ, वो है स्टैचू है उसको अनवील किया है on the constitution day. Constitution day आपका जो है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को होता है, जिसको हम लोग अब लॉ डे के नाम से भी पहले मनाते थे, ठीक है ना, प्लीज नोट कर लीजिए। Next, first ever auction of lithium in the country, इसको छोड़ दीजिए, अभी आप इसको हटा सकते हैं, इसमें नहीं है कुछ भी। नेक्स्ट देखिए देसी एस फोर हंड्रेड। अब देखिए जैसे आपको पता है कि एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो है वो हम लेते हैं, इंपोर्ट कराते हैं, है ना, S four hundred missile defence system है। वैसे ही हम अपना देसी यानी कि हम अपना इंडिजिनसली बनाना चाहते हैं एस फोर हंड्रेड सिस्टम, और ये हम बना रहे हैं प्रोजेक्ट कुशा के अंडर, ठीक है ना, India's very own long range air defence system. तो all about project Kusha. Project Kusha is about building India's very own long range air defence system, ठीक है ना। नोट कर लीजिए प्रोजेक्ट कुशा क्या है, ये आपका long range air defence system है जो कि सरफेस टू एयर मिसाइल्स को हिट कर सकता करेगा। Please note very very important project Kusha, ठीक है। तो बेसिकली हम देसी एस फोर हंड्रेड बनाना चाहते हैं। देसी एस फोर हंड्रेड क्या है, देसी एस फोर हंड्रेड क्या है, प्लीज नोट कर लीजिए। देसी S four hundred is basically project Kusha, मतलब प्रोजेक्ट कुशा मतलब हम अपना long range air defence missile system बनाना चाहते हैं, that is surface to air. Clear है सर? मैं न्यू हूं, बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ना चाहता हूं, तो न्यू बैच कब से स्टार्ट होगा या मैं कैसे पढ़ूं? अभिषेक चौधरी कौन से क्लास में अभी बता दो पहले, क्लास खत्म हो रही है, बहुत ज़्यादा नहीं बची है दोस्त, ठीक है। एस फोर हंड्रेड ये हमारा, आप इसके बारे में जान ही रहे हो S four hundred missile system के बारे में, तो यहाँ पर हमें इसको पढ़ना नहीं, लेकिन देसी वाला जो बनाना चाहते हैं वो प्रोजेक्ट कुशा के अंदर यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। देन आगे देखिए एक मार्शल आर्ट फॉर्म है जो डिक्लाइन हो रही है, यहाँ पर ये न्यूज आई थी, तो उसका नाम क्या है, वज्र मुष्टि कालरा कालगा, ठीक है। ये आपका बेसिकली uh, क्या है, ये आपका मार्शल आर्ट है, ठीक है, ये आपका मार्शल आर्ट है। ये बेसिकली आप देखोगे तो दशहरा फेस्टिवल में इसको सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है, मतलब ये आर्ट यहाँ पर होती है। अब इसमें क्या होता है, जो रेसलर्स होते हैं ना, वो रेसलर्स क्या करते हैं कि वो अपने हाथ में इसको पहन लेते हैं, ठीक है, और इसको पहन के दूसरे की खोपड़ी के ऊपर, सर के ऊपर इसको मारना होता है, ठीक है, जिसके भी पहले यहाँ ब्लड आ जाता है वो यहाँ पर हार जाता है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार का ये मार्शल आर्ट है जो अब धीरे धीरे डिक्लाइन कर रहा है, ठीक है, धीरे डिक्लाइन कर रहा है। पहले ये आपको बहुत दिखेगा मैसूर के अराउंड, लेकिन अब ये यहाँ पर डिक्लाइन कर रहा है। So whosoever draws blood from the opponent's head first is declared the winner, वो विनर यहाँ डिक्लेयर कर दिया जाता है। और इसका नाम क्या है, वज्र मुष्टि कालगा, ठीक है। इस प्रकार के जो हथियार है उससे यहाँ पर इसको मारा जाता है। चलिए आगे आ जाइए। नेक्स्ट, लद्दाख के यहाँ पर चार fourth GI tag for sea buckthorn. अब देखिए यहाँ पर चार जीआई टैग्स मिले हैं यहाँ पर अगेन लद्दाख को, ठीक है। स्टार्टिंग में मैंने आपको जो बताया था वो मेघालय के बारे में बताया था, याद करिए मैंने मेघालय के जीआई टैग के बारे में बताया था, वो किसको मिला था, वो टर्मरिक को मिला था, है ना। और मैंने कहा था कि नाम के आगे क्या लिखा था, लकादोंग करके कुछ लिखा हुआ था, है ना। जो मैंने कहा था कि ऐसा लिखा है कि आपको वो कंफ्यूज करेगा लद्दाख से, है ना, वो कंफ्यूज करेगा किससे, लद्दाख, लद्दाख से करेगा, राइट। क्लास टेंथ के एग्जाम दे रहा हूं सर इस बार, तो क्लास टेंथ के एग्जाम दे लो पहले, और क्लास टेंथ के एग्जाम के बाद तुम्हारे पास NDA foundation batch already live हो चुका है। ये बैच ऑलरेडी लाइव है एनडीए फाउंडेशन, ठीक है ना। एनडीए फाउंडेशन जो बैच है तुम्हारा, वो क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, जो क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं वो क्लास टेंथ के स्टूडेंट पास आउट होंगे इस बार। पास आउट होने के बाद भाई देख लेना, पास हो जाना बस, ठीक है ना, ऐसे सब पास हो जाते हैं। पास आउट होके वो आएंगे क्लास इलेवेंथ में, ठीक है। जो बच्चे इस साल क्लास इलेवेंथ में आएंगे, यानी कि अप्रैल मई में आ जाएंगे, ठीक है, उनका पहला अटेम्प्ट ही कब होगा, उनका पहला अटेम्प्ट होगा सितंबर 2025 में, यानी कि आप आ रहे हो मई 2024 में इलेवेंथ के अंदर, ठीक है ना। तो आपके पास यहाँ पर एक साल का टाइम होगा, आप तैयारी स्टार्ट कर दोगे तो आप मई जून अगले तक बहुत बढ़िया। तो हमने क्या किया है, एनडीए फाउंडेशन बैच शुरू हो जाएगा आपका अप्रैल में, अप्रैल में स्टार्ट होगा 2024, और आपको हम यहाँ पर यहाँ से मार्च तक पढ़ाएंगे 2024, इसी बैच के अंदर आपको पूरा पढ़ाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप ही को जो एनडीए फाउंडेशन में बच्चे हैं उन्हीं बच्चों को हम डाल देंगे यहाँ पर शौर्या के अंदर, ठीक है ना। उन्हीं को हम यहाँ पर शौर्या 2.0 जो अगली बार आएगा, जो अभी ऐसे इस साल भी आने वाला है अप्रैल के मंथ में, तो अगले साल भी आएगा, है ना। जैसे अभी अप्रैल में शौर्य आने वाला है, तो अप्रैल में जब आपका 2025 में शौर्य आएगा, है ना, टू फॉर NDA 2, उसमें हम आप लोगों को यहाँ पर आपका आपको इसके अंदर ही पढ़ाएंगे। तो बेसिकली एक बार आपको एनडीए फाउंडेशन में पढ़ा देंगे, पूरा फाउंडेशन और पूरा ही पढ़ा देंगे, ऐसा करेंगे, है ना। और फिर उसके बाद आप लोगों का जब आप ट्वेल्थ में आ जाओगे, अब आपका पहला अटेम्प्ट किस में आ रहा है, आपका पहला अटेम्प्ट आ रहा है आपका एनडीए सितंबर 2025 वाला। तो आप बेसिकली फिर अप्रैल 2025 से एकदम टारगेट तैयारी कर सकते हो अप्रैल 2025 की, सितंबर 2025 की। तो ये है आपका शौर्य बैच, वो आपका एनडीए फाउंडेशन फॉर क्लास इलेवेंथ, ठीक है ना। सर जो ट्वेल्थ एग्जाम दे रहे हैं उसके लिए बैच बताया ना, जो ट्वेल्थ एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए शौर्या, आप चाहोगे तो शौर्या मॉर्निंग बैच आ जाएगा, शौर्या मॉर्निंग बैच होगा। खत्म हो गया है, चेंज कर, ठीक है। तो ये शौर्या मॉर्निंग का बैच होगा, ठीक है। इसका नाम भी एक अलग नाम इसके आगे जुड़ के आ रहा है, तो ये मॉर्निंग बैच होगा। ये उनके लिए हो सकता है जो क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दे देंगे, है ना। तो आपको स्कूल जाना नहीं है, इसकी क्लास सुबह टेन ए एम से चल जाएगी, तो आप दिन भर बढ़िया क्लास कर लीजिए और फिर हम अपनी पढ़ाई करिए। और जो ट्वेल्थ में आए हैं इस साल, जो क्लास इलेवेंथ में थे और इस साल वो ट्वेल्थ में आ रहे हैं, तो वो शौर्या इवनिंग वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मतलब आपने पहले एनडीए फाउंडेशन से नहीं पढ़ा, तो अब आप इस साल ट्वेल्थ में आए हो, आपका पहला अटेम्प्ट आने वाला है NDA 2 दो हज़ार चौबीस का, तो आप इस वाले बैच से पढ़ सकते हो, शौर्या बैच से, नॉर्मल शौर्या 2.0। सबको अलग अलग कर दिया है ताकि हम लोग पढ़ा पाए उस हिसाब से। अभी तक क्या हो रहा था, शौर्या 2.0 वालों के साथ बैठे हैं ये वाले बच्चे भी, जिनका ट्वेल्थ हो गया, जो ट्वेल्थ में आए हैं। तो दिक्कत क्या हो रहा है, दिक्कत ये हो रहा था कि जो ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं उनको भी इतनी मैथ्स नहीं आती, जो ट्वेल्थ पास आउट हो गए हैं उनको मैथ्स बहुत आती है, तो दोनों के लिए फर्क हो जाता था कैसे पढ़ाएं। ट्वेल्थ वाला समझ में नहीं आता था उसको, ट्वेल्थ ट्वेल्थ पास आउट वाला कहता जल्दी जल्दी पढ़ाओ, ये सब आता है हमको। तो इसलिए और बेटर तरीके से आप लोगों तक पहुंच पाए हम लोग, इसलिए हम लोगों ने ये चीज डिफरेंस यहाँ पर किया है, कर रहे हैं, ठीक है ना। और ये वाला जो बैच है आपका एनडीए फाउंडेशन, ये क्लास टेंथ के लिए। तो basically NDA foundation class tenth pass out, Shaurya 2.0 class eleventh pass out, Shaurya morning batch for class twelfth pass out, ठीक है। चलिए अब मुझसे सब मत पूछो यार, current affairs की क्लास चल रही है, क्या सब बता रहा हूं तुम लोगों को मैं। चलिए मैं भी पता नहीं क्या करने लग गया, sorry, very sorry for this, very sorry for this. चलिए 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 आगे। तो यहां पर आपको ये याद रखना है कि लद्दाख के भी यहां पर क्या है, जीआई टैग्स है, ठीक है, जीआई टैग्स यहां पर है। तो मेघालय जो है, मेघालय के जीआई टैग मैंने बताया था, लखनऊ टर्मरिक हो गया, ठीक है। अब इसी तरीके से आपको जो याद रखना है वो याद क्या याद रखना है, वो आपको याद रखना है regarding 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 the Ladakh के जीआई टैग, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो लद्दाख के यहाँ पर एक तो जीआई टैग हो गया सी बकथॉर्न का, सी बकथॉर्न, ठीक है। दूसरा क्या है, देखो इसी को हम लोग बोलते हैं वंडर प्लांट, इसी को हम लोग बोलते हैं लद्दाख का गोल्ड, इसी को हम लोग बोलते हैं गोल्डन बुश, इसी को बोलते हैं गोल्डन गोल्ड माइन, ठीक है। तो ये जो आप देख रहे हैं दो, ये है आपका लद्दाख का सी बकथॉर्न, यहाँ आप देख सकते हैं, और ये है केरल का ओनाट्टू सीसेम, ओना, ओनाट्टूकरा सीसेम, ये भी, इसको भी यहाँ जीआई टैग मिला है। अब ये जो है ओनाट्टू सीसेम, ये बेसिकली बहुत ही बेनिफिशियल है हार्ट पेशेंट्स के लिए, है ना, इन सब चीजों के लिए काफी है। तो आपको दोनों के पता होना चाहिए, सी बकथॉर्न कहाँ का है, लद्दाख का है, और ऐसे ही ओनाट्टूकारा सीसेम कहाँ का है, केरला का है, ठीक है ना। ये दो है जो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए आगे आते हैं। Now Gujarat gets a state fish. अब देखिए गुजरात की स्टेट फिश गुजरात ने डिक्लेयर की है, Gujarat gets a state fish, why ghol the fisherman's lottery was chosen. तो घोल को यहां पर चूज किया गया है एज द सी फिश, ठीक है ना। इसको यहां पर सी गोल्ड भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होती है। क्यों? क्योंकि इसमें काफी ज्यादा रिच होता है कोलेजन में, ठीक है, कोलेजन में काफी रिच है, ठीक है। इस फिश को हम लोग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसके जो स्विम ब्लैडर्स हैं, है ना, वो यूज होते हैं वाइन बनाने में, ठीक है। और जो हार्ट होता है गोल्ड फिश का, उसको भी वो माना जाता है कि it is a very good immunity booster, ठीक है। इसके, इसको इम्यूनिटी बूस्टर माना जाता है। वाइन बनाने का काम आता है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में इसका यूज है, कोलेजन निकलता है which is use for cosmetic products, इसलिए इसको यहाँ पर गोल्ड फिश भी कहा जाता है। It is referred to as the sea gold, है ना, it is referred to as the sea gold and that is what इसको सबसे अलग बनाती है, यूनिक बनाती है। तो गुजरात की जो स्टेट फिश है वो बेसिकली क्या है, वो आपकी क्या हो गई, घोल। प्लीज नोट कर लीजिए, घोल डिक्लेयर करी गई रिसेंटली, प्लीज नोट।
ठीक है, नेक्स्ट <clears throat> अगला आ जाइए, बस का क्लास खत्म हो रही है, 10-15 मिनट और दीजिए मुझे। वर्ल्ड का, वर्ल्ड का फर्स्ट पोर्टेबल हॉस्पिटल, वर्ल्ड का फर्स्ट पोर्टेबल हॉस्पिटल कौन सा है? नोट करिएगा, आरोग्य मैत्री क्यूब। प्लीज नोट करिए, आरोग्य मैत्री एड क्यूब। अब ये जो आपका, ये जो आपका आरोग्य मैत्री एड क्यूब है ना, ये छोटा सा बॉक्स है, लेकिन इसके अंदर आपका एक पोर्टेबल आईसीयू भी रहेगा, है ना। ऐसे सारे यूनिट्स जो एक इमरजेंसी के टाइम पे आईसीयू की तरह भी काम कर पाए, वैसे भी सारी चीजें मिलेंगी और दवाएं रहेंगी इसके अंदर, और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं। तो इसलिए इसको पहला पोर्टेबल एयर हॉस्पिटल कहा गया है और ये विश्व का पहला है, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये हो जाता है। तो विश्व का ये पहला फर्स्ट पोर्टेबल हॉस्पिटल है जिसका नाम है आरोग्य मैत्री एड क्यूब। इसको अनवील किया गया है गुरुग्राम के अंदर, प्लीज इसको नोट कर लिया जाए, गुरुग्राम के अंदर यहां पर इसको किया जाएगा। सर पूरा current affairs का एनडीए में कितना क्वेश्चंस आएगा शक्ति 1.0 बैच से? राजपूत सिंह, ये मैं बता दूंगा तो यूपीएससी क्या कहेगा? यूपीएससी कहेगा मैं जॉब छोड़ दें हम। भाई इट इज यूपीएससी का एग्जाम ना, it is not that predictable. आप तो ये सोचो कि 900 नंबर का पेपर है, पूरा 900 नंबर का पेपर है, कट ऑफ जाती है 360। अगर पेपर प्रिडिक्ट हो जाएगा ना, पेपर रिपीट हो जाए, कभी भी पीवाईक्यूज रिपीट हो जाए अगर, तो बहुत कट ऑफ हाई चली जाए। जेई नीट में यही होता है ना, रिपीटेशन मिल जाते हैं आपको सवालों के, टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस मिल जाते हैं कि हाँ चलो same question type of question था, उसके फिगर्स एंड नंबर्स चेंज कर दिए गए, राइट। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन हो जाता है, बट यूपीएससी में ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। आपको हम ये कह सकते हैं कि हाँ मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि हाँ दोनों क्लासेस आप कर लोगे, वी कैन एक्सपेक्ट कि हाँ आपको 6-7 सवाल 10 में से देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। ये मैं कोशिश करूंगा कि क्वेश्चंस हिट हो जाए, but I can not say, I can not say right now कि कितने हिट होंगे, बट हाँ जैसे मैंने प्रीवियसली भी कोशिश करी है हिट करने की, मैं आगे भी कोशिश करूंगा कि मैं ऐसे ही क्वेश्चंस को हिट करता जाऊं, ठीक है ना। चलिए आगे आइए, ठीक है ना। चलिए, तो वर्ल्ड का first portable hospital Arogya Maitri cube. चलिए कुछ गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उसको भी यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। एक्चुअली क्या है, अब मेरे पास ना बहुत ज्यादा वो हो रहा है, but anyway we will we will go with it, करते हैं इसको, ये बहुत ज्यादा डिस्कस करना है बट कोई नहीं, वी विल डू। चलिए नेक्स्ट, अब देखिए कर लेते हैं दोस्तों, कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। चलिए देखिए यहां पर एक स्कीम है जिसका नाम है पीएम स्वनिधि स्कीम। क्या नाम है इसका? पीएम स्वनिधि स्कीम। अब ये जो स्कीम है ना, ये स्ट्रीट वेंडर्स के लिए स्कीम है, स्ट्रीट वेंडर्स। अब ये स्कीम शुरू करी गई थी कोविड के टाइम पे, कोविड के टाइम पे 50 lakh street vendors covered under PM Svanidhi scheme. तो कोविड के टाइम पे इन स्ट्रीट वेंडर्स का जो फेरी वाले फेरी वाले होते हैं, है ना, उनका जो बिजनेस है, धंधा है, वो पूरा चौपट हो गया क्योंकि कोविड में सब अलाउड नहीं था। तो इसीलिए यहाँ पर पीएम स्वनिधि स्कीम लाई गई थी, ठीक है। इनका इसका फुल फॉर्म क्या है पीएम स्वनिधि का, प्लीज नोट कर लीजिए, prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi scheme, ठीक है ना। ये इनिशिएटिव था ministry of housing and urban affairs का, और इस मिनिस्ट्री के इस स्कीम के तहत ये जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं, इन स्ट्रीट वेंडर्स को यहाँ पर सपोर्ट किया गया था। ये यहाँ पर स्कीम में जो है वो बोला गया था। ये स्कीम किसके द्वारा चलाई गई थी? Ministry of housing and urban affairs के द्वारा चलाई गई थी। और अभी अभी ये डेटा आया है कि 50 लाख जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं वो इस स्कीम के अंदर यहाँ पर करेक्ट, यहाँ पर जो है वो कर लिए गए हैं, ठीक है, कवर कर लिए गए हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद यहाँ पर आप ये देखिएगा लिखा हुआ है कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, तो सेंट्रल सेक्टर स्कीम के लिए आपको यहाँ पर जो है वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं central sector scheme. Central sector scheme का क्या मतलब होता है? सेंट्रल सेक्टर स्कीम का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि जो पूरा पूरा खर्चा है इस स्कीम का, वो खर्चा जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट बियर करती है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम में जो पूरा खर्चा है वो सेंट्रल गवर्नमेंट यहां पर बियर करती है। लेकिन अगर लिख के आ जाए सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कहीं भी, कि ये स्कीम जो है वो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है, तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम का मतलब ये होता है कि भाई कुछ पैसा अमाउंट ऑफ जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और कुछ पैसा जो है वो स्टेट गवर्नमेंट यहां पर देगी, ठीक है ना। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं, मूविंग ऑन, नेक्स्ट देख लीजिए, PM Shri Narendra Modi inaugurates tourist facilities at Nathdwara as part of Krishna circuit of Swadesh Darshan scheme. अब देखो यहां पर जो जानना है हमको वो ये कि स्वदेश दर्शन स्कीम क्या है। जैसा कि नाम बता रहा है स्वदेश दर्शन, यानी कि आपको खुद के आपके स्वदेश यानी इंडिया का दर्शन करने की ये स्कीम है, ठीक है। अब ये जो स्वदेश दर्शन स्कीम है इसमें कई सारे सर्किट्स बनाए गए थे। तो जैसे यहाँ पर एक कृष्णा सर्किट था, यानी कि एक ऐसा सर्किट जहां पर जो आप बना रहे हो all the places which are related to Lord Krishna, उनकी प्लेसेस को कनेक्ट किया जाएगा, है ना। तो ये एक सर्किट यहां पर डेवलप किया गया। ऐसे ऐसा सर्किट बनाया गया जो लॉर्ड बुद्धा की जो जो प्लेसेस हैं जहां वो थे उनसे कनेक्टेड है, जैसे गया हो गया, है ना, सारनाथ हो गया, या फिर ऐसा आप देखोगे कि लुम्बिनी, ऐसे कनेक्टेड प्लेसेस को बनाया गया था, ठीक है ना। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने कुछ टूरिस्ट फैसिलिटीज को यहां पर फैसिलिटीज है वो इनॉग्रेट करी है बस। कहां पर? नाथ द्वार में। कहां पर? Nath Dwar as part of Krishna circuit. तो बेसिकली यहां पर जो आपको याद रखना है वो ये कि भाई ये मतलब इस स्वदेश दर्शन में क्या हो रहा है, टूरिस्ट फैसिलिटीज को हम इंप्रूव कर रहे हैं, यानी टूरिस्ट जहां जहां उस दर्शन के लिए जा रहे हैं, स्वदेश दर्शन जिन जिन जगह पे जा रहे हैं वहां की फैसिलिटीज इंप्रूव करी जाए ताकि जो भी वहां पर टूरिस्ट पहुंच रहा है उनको किसी भी तरह की दिक्कत जो है सामना जो है वो नहीं करना पड़े, राइट। तो ये चीज यहां पर है। अब ये चीज, ये स्कीम जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म जो है वो यहां पर चला रहा है, राइट। आई होप ये बात आपको यहां पर अच्छे से समझ में आई होगी। अब देखिए राज, Rajasthan unveils new attractions on Krishna circuit. साथ में ये न्यूज भी आई थी कि कृष्णा सर्किट पे राजस्थान ने भी कुछ यहां पर पॉइंट जो है वो अनवील किए थे, है ना। जैसे कि यहां पर लिखा है Nath Dwar for tourism boost by PM Modi, ठीक है। तो बेसिकली पीएम मोदी ने Transforms Nathdwara Rajasthan into, into new tourism place. तो बेसिकली यहाँ पर इस प्रकार से अलग-अलग कृष्णा सर्किट के ऊपर, कृष्णा सर्किट पे नाथ द्वार को इंक्लूड कर लिया गया है, ठीक है। ये चीज यहाँ पर जो है वो आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट आगे आ जाइए, अगला। अब यहाँ पर स्कीम के बारे में इंपॉर्टेंट हो जाता है। देखिए, prime minister Shri Narendra Modi recently inaugurated several government of India projects including tourist facilities at Nathdwara, जिसको फंड किया है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने under the Swadesh Darshan scheme. अब इस स्कीम के बारे में यहाँ पर हम लोग जान लेते हैं। इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव है प्रमोट करना, ठीक है, डेवलप करना, ठीक है, क्या हार्नेस करना, बट क्या चीज, क्या चीज प्रमोट करना, क्या चीज डेवलप करना दोस्तों, वो है potential of tourism in India. Bharat में जो टूरिज्म का जो लेवल है, पोटेंशियल है, उसको बढ़ाने के लिए यहां पर ये स्कीम जो है वो चलाई गई है। ये लॉन्च करी गई थी 2014-15 में, लेकिन लगातार इसमें आप देखोगे कि इसमें लगातार कुछ ना कुछ चीजें एड ऑन जो है वो होती चली जाती है, ठीक है, ये चीज इंपॉर्टेंट है। अरे जय हिंद कैसे आ गया। नेक्स्ट, अब इसी का क्या हुआ, स्वदेश दर्शन जो स्कीम है उसका 2.0 वर्जन भी यहां पर आया, स्वदेश दर्शन 2.0। अब इसका फर्स्ट फेज जो शुरू हुआ था वो 2023 जनवरी में स्टार्ट हुआ था, है ना। इसके अंदर क्या किया गया था, इंडिया की जो डोमेस्टिक टूरिज्म पॉलिसी है उसको यहां पर प्रमोट किया गया था। लेकिन अब जो पॉलिसी आई है वो थोड़ा सा मूव, मूव अपार्ट करती है, क्या, theme based tourist circuits and focuses on reviving up the destination tourism, ठीक है। मतलब यहां पर क्या कि जो अभी हम थीम बेस्ड टूरिस्ट सर्किट चला रहे हैं उसकी जगह हम फोकस करना चाहते हैं डेस्टिनेशन टूरिज्म पे, राइट। ये चीज हम यहां पर क्या करना चाह रहे हैं, चेंज करना चाह रहे हैं। तो policy moves away from theme based tourist circuits to focuses on destination. तो थीम बेस्ड की जगह कि आप जैसे कृष्णा सर्किट ही कर रहे हैं तो आप डेस्टिनेशन को इंप्रूव करेंगे, ठीक है। तो यहां पर कुछ प्रोमिनेंट प्लेसेस आइडेंटिफाई किए गए हैं इसके अंदर, जैसे झांसी को इंप्रूव करना है, प्रयागराज को इंप्रूव करना है, इसके अलावा देखिए ग्वालियर हो गया, चित्रकूट हो गया, है ना, देन खजुराहो हो गया। इन डेस्टिनेशंस को बेटर करने की बात जो है वो इसके अंदर यहां पर कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए आगे आ जाइए, नेक्स्ट। नाउ अब क्या हुआ with the mantra for vocal for local. ये जो मंत्रा यहां पर दिया गया था वोकल फॉर लोकल, यानी कि जो लोकल लोग हैं, जो उनका खुद का ट्रेड है, उनका खुद की जो चीजें हैं इंडिजिनस, वहां की नेटिव, उसको बढ़ावा देना है, वोकल करना है। तो इसके लिए यहां पर क्या, the revamp scheme namely Swadesh Darshan 2.0, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, to attain Atmanirbhar Bharat by realizing India's full potential as tourism destination. Swadesh Darshan 2.0 is not an incremental change, but a generational shift to evolve Swadesh Darshan scheme as a holistic mission to develop sustainable and responsible tourism. मतलब ये सब चीजें ना आपको बस बस ये समझना है कि स्वदेश दर्शन स्कीम में नाथ द्वार के ऊपर आपको पता होना चाहिए।
ठीक है, यही एक चीज है जो आपको यहाँ पर पता करनी है, बाकी छोड़ दीजिए। ठीक है, प्रसाद स्कीम का भी फुल फॉर्म पता होना चाहिए बस आपको। प्रसाद स्कीम एक ऐसी स्कीम है पिलग्रिमेज रेजुविनेशन, यानी जहाँ पिलग्रिम्स जाते हैं उसको रेजुविनेट करने की स्कीम है, एंड स्पिरिचुअलिटी ऑगमेंटेशन ड्राइव। ठीक है, बस इसमें इतना ही चीज है, यहाँ पर यही जानिए आप। ठीक है, देन मैं अभी इसके छोड़ के ना कुछ चीजें इस पे आ जाता हूं, इस पे आ जाइए। Sri Lanka to take over as chair of Indian Ocean Rim Association. अब देखिए यहां पर Indian Ocean Rim Association IORA, इसका जो चेयरमैनशिप किसके पास आ गई है, नोट करिएगा, इसकी चेयरमैनशिप आ गई है श्रीलंका, श्रीलंका के पास। बस इसमें इतना ही पूछा जाएगा, इससे ज्यादा पूछने की जरूरत इसमें नहीं है। Who is now, who is now the chair of Indian Ocean Rim Association? Correct answer होगा श्रीलंका। प्लीज नोट कर लीजिएगा, करेक्ट आंसर होगा यहां पर इसका श्रीलंका। बस यही पूछा जाएगा इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन का चेयरमैन कौन है। नेक्स्ट देखिएगा, अब इसके बारे में इतना डिटेल्ड है, मैं इसके इसमें जाने की जरूरत यहां पर नहीं है। ठीक है, देन ये देखिएगा यहां पर ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट, ये कहां पर हुई? ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट कहां पर हुई? ये हुई आपकी मुंबई में। प्लीज नोट कर लिया जाए कहां पर हुई है ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट। कोशिश करनी है याद करने का कि ये समिट कहां पर हुई है, ये समिट आपको मुंबई में देखने को मिलेगी। ठीक है, देन देन वर्ल्ड्स का फर्स्ट, विश्व का पहला एआई सेफ्टी समिट कहां पर हुआ? यूके में हुआ। नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये। वर्ल्ड का फर्स्ट एआई समिट कहां पर हुआ? नोट कर लीजिएगा, यूके में हुआ। प्लीज नोट कर लीजिए। India, US, France, Singapore, others in attendance, ये सब कंट्रीज जो है वो यहां पर आए हैं। ये, ये यहां पर जो कंट्रीज हैं वो यहां पर क्या है, वो यहां पर इसे पार्टिसिपेट करते हैं। तो वर्ल्ड का फर्स्ट एआई समिट कहां होता है? वो यूके में यहां पर होता है। ठीक है ना। नेक्स्ट, अब देखिए next, ninth India International Film Science Festival कहां पर हुआ 2023 का? प्लीज नोट करिएगा, फरीदाबाद में हुआ। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहां पर हुआ? फरीदाबाद में हुआ। प्लीज नोट कर लीजिएगा। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कहां पर हुआ? फरीदाबाद में हुआ। प्लीज नोट कर लीजिएगा। ठीक है ना, क्लियर है। सीडीएस के लिए आर्मी ब्रैट सोहेल, सीडीएस का विक्रांत बैच ऑलरेडी चल रहा है, है ना, वहां पर आपको to two classes per day मिल रही है, उसको आप फॉलो करिए, फिर उसका सीडीएस की मैराथन्स भी आएंगी। ठीक है, चलिए इंपॉर्टेंट है, नोट कर लिया। Ninth India India International Science Festival कहां पर हुआ? फरीदाबाद में हुआ, नोट कर लीजिए। फरीदाबाद में हुआ है, नोट कर लीजिए। सिंपल इतना ही नोट करना है इसमें, और इसमें कुछ भी नोट नहीं करना है। ठीक है, अब देखिए ग्लोबल पार्टनरशिप, ग्लोबल पार्टनरशिप और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब ये जो पार्टनरशिप है ना, ये इसका होस्टिंग इस बार इंडिया कर रहा है, नोट कर लीजिएगा। ग्लोबल पार्टनरशिप काहे पे? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे। इसका होस्ट कौन है इस बार? इसका होस्ट है इंडिया, प्लीज नोट कर लीजिएगा। ग्लोबल पार्टनरशिप और artificial intelligence very very important. PM inaugurate the this summit, 12 दिसंबर को ये समिट इनॉग्रेट की गई है, नोट कर लीजिए। जीपीएआई का यहां पर कौन है? जीपीएआई का कौन होस्ट है? प्लीज नोट कर लीजिए, इंडिया होस्ट है। प्लीज नोट कर लीजिए, इंडिया होस्ट है। नेक्स्ट आ जाइए, एआई सुपर कंप्यूटर का क्या नाम है उसका? एआई रावत, नोट कर लीजिएगा। देखिए सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? एआई रावत है। ठीक है, लिखा है puts India among the top super top super computing league. अब देखिए एआई रावत की रैंक क्या आई है? पांच सौ जो 500 सुपर कंप्यूटर्स की लिस्ट है उसमें एआई रावत की रैंकिंग सेवेंटी फिफ्थ है, ध्यान रखिएगा। एआई रावत की रैंकिंग जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ है, सेवेंटी फिफ्थ है सॉरी। अब ये बताइएगा मुझे कि जो ये आपका सुपर कंप्यूटर है वो क्या करता है? सुपर कंप्यूटर का काम है कि जो बहुत कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस है उसको बहुत ही जल्दी कर देगा। तो इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था? Anyone, first super computer of India कोई बता सकता है? फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा था इंडिया का? Anyone who can tell? Yes Param, आगे परम 8000, प्लीज नोट कर लीजिए। परम 8000 जो है वो इंडिया का पहला सुपर कंप्यूटर था, ठीक है। और यहां पर जो इनकी स्पीड होती है सुपर कंप्यूटर की वो हम लोग पेटाफ्लॉप्स में नापते हैं। किसमें नापते हैं? पेटाफ्लॉप्स में नापते हैं। पेटाफ्लॉप का मतलब होता है टेन टू the power fifteen जो है वो इसका पेटाफ्लॉप्स यहाँ पर इस ये, ये यहाँ पर होता है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर आप लोग नोट कर लीजिए। आगे आ जाइए, नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पर क्या है, युवा एआई। क्या है ये? युवा एआई, प्लीज नोट करिएगा, युवा, प्लीज नोट करिएगा, युवा एआई। अब ये क्या है? This is basically youth for Unnati and Vikas with AI. ये है आपका युवा एआई, प्लीज नोट कर लीजिए। अब यहां पर क्या होगा, ये फीचर कर रहा है इन जी ए जीपीएआई समिट 2023। तो अभी जो जीपीआई समिट है जो आपकी इंडिया में हो रही है, जिसका इंडिया होस्ट कर रहा है, तो उसमें आपका ये youth for Unnati and Vikas with AI ये फीचर यहां पर किया जाएगा, राइट। तो ये अभी इसको नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये चीज। अब इसमें क्या किया जाएगा, इस, इस इनिशिएटिव के अंदर क्या होगा, जो एट्थ क्लास से लेकर जो ट्वेल्थ क्लास करके स्टूडेंट्स हैं, है ना, इन सबके स्टूडेंट्स हैं, इनको, इन स्टूडेंट्स को एआई की नॉलेज यहां पर प्रदान की जाएगी। इन स्टूडेंट्स को एआई नॉलेज जो है वो यहां पर दी जाएगी। वेरी इंपॉर्टेंट, एआई नॉलेज जो है वो उनको यहां पर दी जाएगी। Very very important, please note कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं, moving on to the next, कुछ इंपॉर्टेंट डेज को यहां पर देख लेते हैं। देखिए अब गांधी जयंती वाला छोड़ ही दीजिए, बट आपको ही पता है एक तारीख एक घटना एक साथ, ये इसका थीम था। 8 अक्टूबर हमने देख लिया Indian air force day. 24 अक्टूबर ध्यान रखिएगा वर्ल्ड पोलियो डे है, ठीक है ना, वर्ल्ड पोलियो डे। अब देखो इसमें से आपको ये याद रखना है, वर्ल्ड पोलियो डे 24 अक्टूबर, ठीक है। इसका थीम क्या है, इसका healthier future for mother and children, ये नहीं पूछेगा, वर्ल्ड पोलियो डे पूछेगा। 31 अक्टूबर क्या है, 31 अक्टूबर जो है वो आपका नेशनल यूनिटी डे है ना। 8 अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे प्रयागराज में हुआ, वो हमने देख लिया। इसकी जो थीम था वो था एयर पावर बियॉन्ड बाउंड्रीज, ये भी हमने देख लिया। तो यहाँ पर तीन जो चीजें हैं वो आपको तीनों यहाँ पर नोट करनी है। अब देखिए इलेवेंथ नवंबर हमारा नेशनल एजुकेशन डे मनाया जाता है। 26 नवंबर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन डे आपको पता ही है, फिर भी आप लोग उसको लिख सकते हैं। और इसका थीम क्या है, एम्ब्रेसिंग इनोवेशन, प्लीज नोट करिएगा। तो इलेवेंथ नवंबर आपका क्या हो गया, इलेवेंथ नवंबर आपका हो गया नेशनल एजुकेशन डे, ये आपसे यहां पर पूछ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, देन फर्स्ट दिसंबर आपका वर्ल्ड एड्स डे होता है, ठीक है, first December world AIDS day होता है। इसका जो थीम है वो क्या है, लेट्स कम्युनिटीज लीड। क्या है इसका थीम, लेट्स कम्युनिटी लीड। फिर है आपका थर्ड दिसंबर, थर्ड दिसंबर में क्या होता है, international day of person with disabilities, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा international day of person with disabilities third December को होता है। इसके अलावा आप देखिए टेंथ दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे होगा, ठीक है, टेंथ दिसंबर को इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे होगा। उसके अलावा सोलह दिसंबर को क्या होता है? विजय दिवस होता है। पच्चीस दिसंबर को क्या मनाते हैं? गुड गवर्नेंस डे। बता सकता है कोई गुड गवर्नेंस डे जो है वो किसके ऊपर, किसके, किस, किसके ऊपर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है श्री अटल बिहारी वाजपेयी को, श्री अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है, ठीक है ना, प्लीज इसको नोट कर लिया जाए। चलिए नेक्स्ट रैंक्स एंड रिपोर्ट्स की बात करते हैं। जरा देखिए यहां पर, अब यहां पर एक रिपोर्ट है जिसका नाम है global hunger index 2023। Global hunger index कौन छापता है? प्लीज नोट करिएगा, concern wild world world wide and wealth hunger help, please note कर लीजिएगा। इसमें जो इंडिया की रैंकिंग है वो 111 है। हालांकि इस पर्टिकुलर रिपोर्ट को इंडियन गवर्नमेंट ने यहां पर निगेट कर दिया है, ठीक है ना। तो यहां पर 125 कंट्री की लिस्ट में भारत की रैंकिंग जो है वो 111 यहां पर आई हुई है। इनफैक्ट बोला यह गया है कि पाकिस्तान और बांग्लादेश की भी रैंकिंग जो है हमसे काफी बेटर है, but do you think really ऐसा होगा? ठीक है, बट एनीवे इंडियन गवर्नमेंट ने इसको नेगेट किया है। बट ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो, जो कि concern world wide and wealth health hunger help यहां पर इसको छापता है, वो बेसिकली क्या है, वो यहां पर इंडिया की रैंक एक सौ ग्यारह करता है, ठीक है। अब बेसिकली बात ऐसी है ना कि भाई अगर ये आज, आज तक ये लोग रैंक छापते थे तब तो कुछ नहीं बोला गया, ठीक है, तब तो कुछ नहीं कहा गया, लेकिन अब आज रैंक 111 है, ये लिख के आ गया कि इनसे बेटर है। अब this might be an eye opener also, but this might also be like negate है, ये हमारी नहीं है भाई, हम मानते ही नहीं ऐसा है, ठीक है। तो ये चीज है यहाँ पर कि हो सकता है कि हाँ ऑब्वियसली जो हमारी पॉपुलेशन है वो ज्यादा है, इस वजह से हमारी पॉपुलेशन में वो लोग ज्यादा है जो हंगर की तरफ यहां पर ज्यादा रहते हो, ठीक है ना, इसलिए यहां पर होगी। चलिए नेक्स्ट, देन देखिए बेंगलुरु को कंपा, केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को आ, छोड़ दीजिए, नहीं पूछा जाएगा, बिल्कुल छोड़ दीजिए। ऑल राइट, चलिए कुछ अवार्ड्स एंड ऑनर्स को देख लेते हैं। देखिए यहां पर जरा देखिए, Sudha Murty, she is basically the co founder of the Infosys, right, co founder of the Infosys, she is the wife of Narayan Murthy. इनको यहां पर क्या अवार्ड मिला है? Yes, author Sudha Murty was recently conferred with global Indian award. Please देखिएगा, ग्लोबल इंडियन अवार्ड किसको दिया गया है? वो दिया गया है किसको? ऑथर सुधा मूर्ति को। प्लीज नोट करिएगा, she is the first to achieve it, she is the first women to achieve this award, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं? ग्लोबल इंडियन अवार्ड, ठीक है ना। प्लीज नोट कर लीजिएगा, ग्लोबल इंडियन अवार्ड किसको दिया गया है? ये, ये, ये किसको दिया गया है? ये बेसिकली कनाडा इंडिया का एक ये, अ, इवेंट है जिसमें यहाँ पर ये global Indian award author Sudha Murty ji को दिया गया है, ठीक है। देन बेस्ट टूरिज्म अवार्ड किसको दिया गया है? बेस्ट टूरिज्म अवार्ड या फिर best tourism award village category में, ठीक है, कौन सा विलेज है जिसको ये बेस्ट टूरिज्म अवार्ड यहां पर दिया गया है? वो है यहाँ पर नवापिंडी सरदाना विलेज, नावापिंड, नावापिंड सरदाना, सरदान सरदारान विलेज, नोट किया है। अब यहाँ पर एक हवेली है बेसिकली, उसको बहुत टाइम से प्रिजर्व किया गया है, दैट इज वाई यहाँ पर आप देखिए ये गांव जो है उसको बेस्ट टूरिज्म अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। किसको? गांव को, नाम क्या है? नवान, नव, न, नवान पिंड सरदाना विलेज, ठीक है, प्लीज नोट किया जाए, प्लीज इसको नोट कर लीजिए, ठीक है। ये आपको बता चुका हूँ, मेसी को एट्थ टाइम बैलन डी और मिला हुआ है, ये भी हम देख चुके हैं, मेसी जीता हुए हैं बैलन डी अवार्ड, तो इसमें भी यहाँ पर आपको ज़्यादा रिपीट देखने की जरूरत है नहीं, ठीक है। अब इसके बाद उत्तराखंड के यहाँ पर जीआई टैग्स देख लीजिए दोस्तों। हमने क्या किया है, हमने मेघालय का यहाँ पर जीआई टैग्स देखे, हमने मेघालय के जीआई टैग्स देखे, हाँ सर देख लिए हमने। फिर उसके बाद आपको जो जीआई टैग बताए वो कहाँ के, लद्दाख के बता दिए, हाँ सर हमने लद्दाख के भी देखे थे अभी कुछ टाइम पहले, ठीक है। हमने उसमें केरला का भी देखा था सर, है ना। अब हम यहाँ पर किसके देख रहे हैं, उत्तराखंड के देख रहे हैं, ठीक है। तो ये भी एक बार सारी लिस्ट एक बार आपका बन जाएगी ना, तो आपके पास सारे ए आई जी आई टैग्स भी यहाँ पर धीरे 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 जो है वो आपको मिल जाएंगे। चलिए देखिए, प्रोडक्ट्स फ्रॉम उत्तराखंड, उनको जीआई टैग्स मिला है। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ बात करें बेरीनाग टी की, किसकी? बेरीनाग टी की। बेरीनाग टी उत्तराखंड की, ध्यान रखिएगा, इसको यहाँ पर जीआई टैग जो है वो दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर आपको बताता हूँ किसको किसको मिला है, ये देख लीजिए। यहाँ पर रिसेंटली 15 प्रोडक्ट्स को मिला है, 15 के 15 प्रोडक्ट्स तो याद करना बहुत ही मुश्किल है, नहीं कर सकते, लेकिन जो पूछ सकता है, जैसे फॉर एग्जांपल बेरीनाग टी की बात करेंगे, ये उत्तराखंड का। जनरली बेरीनाग की बात आएगी तो लोग कश्मीर मार्क कर देंगे, क्योंकि वहां पर ऐसे बेरीनाग जगह के नाम भी है, but Verinag tea is basically from Uttarakhand, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए यहाँ पर और क्या है, और यहाँ पर और भी है, चलिए एनीवे आगे आ जाइए, अब आगे आ जाइए। नेक्स्ट देखिए, Sheynnis Palacios from Nicaragua crowned Miss Universe 2023, ठीक है भाई। मिस यूनिवर्स 2023 किसको दिया गया है? ये दिया गया है, लिख लीजिएगा शाइनिस पलासियोस, प्लीज नोट करिए कहाँ की है ये, निकारागुआ की है। इनको क्राउन किया गया है एज मिस यूनिवर्स 2023। ये फर्स्ट निकारागुअन वुमेन है to win this Miss Universe title, please note किया जाए। ये पहली, ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट है, फर्स्ट निकारागुआ वुमेन जिनको, जिन्होंने ये टाइटल जो है यहाँ पर वो जीता है। तो शेनिस, शेनिस पलासियो, पलासियोस, ठीक है, she is from Nicaragua and she is crowned as the Miss Universe, ठीक है ना। चलिए आगे आ जाइए। Salman Rushdie, Salman Rushdie, now he gets life time disturbing the peace award, ठीक है। आपको पता है किस प्रकार से यहां पर इनको जो है मार दिया गया था। तो basically Salman Rushdie gets life time disturbing the peace award in New York, ठीक है। अब this time the recipient of the peace prize of German book trade got another surprise honour, this time for disturbing the peace by the Vaclav Havel Center at an event in New York. आपको पता है कि जो है वो इनकी जो उनको जो है इवेंट में शूट कर दिया गया था, है ना, तो इसीलिए यहाँ पर जो है ये चीज़ जो है वो आपको याद रखनी है, राइट। तो ये award life time disturbing the peace award किसको दिया गया है? सलमान रश्दी को। Now see again very important, देखिए अब यहाँ पर आता है बुकर प्राइज। ये बुकर प्राइज कौन जीता है इस बार, प्लीज नोट करिएगा, पारुल लिंच, सॉरी पारुल कह रहा हूँ, पॉल लिंच, ठीक है। ये आयरिश राइटर है, आयरिश राइटर जो है वो पॉल लिंच है, उनको यहाँ पर बुकर प्राइज दिया गया है। और बुकर प्राइज किस पे दिया गया है? उनकी नॉवल जो है प्रॉफिट सॉन्ग पे दिया गया है। प्लीज इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लिया जाए। पॉल लिंच, किताब का नाम क्या है? पॉल लिंच किताब का नाम है प्रॉफिट सॉन्ग। इनको बुकर प्राइज यहाँ पर दिया गया। बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर खुश हो जाएंगे कि सर आपने तो मेरी वाली का नाम ले लिया है। चलिए चलिए आगे आ जाइए, इंपॉर्टेंट है बुकर प्राइज पॉल लिंच, आगे आ जाइए नेक्स्ट। अब इसरो के यहाँ साइंटिस्ट हैं, ठीक है, इसरो साइंटिस्ट नाम है इनका वी आर ललितांबिका, इनको अवार्ड किया गया है फ्रांस के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से, ठीक है, फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड सब लोग को पता है, ठीक है। तो इनको यहाँ पर फ्रांस का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो यहाँ पर दिया गया है, that is Legion d'Honneur. अब ये जो अवार्ड है लीजियन डे ऑनर दोस्तों, इसको नेपोलियन बोनापार्ट ने यहाँ पर बनाया था, ठीक है। जब वो 1802 में वो क्राउन किया गया था तभी उसने ये अवार्ड यहाँ पर बनाया था लीजियन डे ऑनर। ये फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और वो इस बार इसरो के ये साइंटिस्ट वी आर ललितांबिका इनको यहाँ पर अवार्ड किया गया है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। She is the second ISRO scientist. Actually इससे पहले ए एस किरण जो चेयरमैन थी इसरो की पहले, उनको यहाँ पर ये अवार्ड मिल चुका है। Now she is basically the second, ठीक है ना, ये सेकंड है जिनको ये अवार्ड फ्रांस का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड मिला है। ये है उनकी यहाँ पर फोटो। आगे आ जाइए, अब यहाँ से इंडिया के साइंटिस्ट है, आप देख पा रहे हैं डॉक्टर हेमचंद्र रवि कुमार, ठीक है ना। डॉक्टर हेमचंद्र रवि कुमार को यहाँ पर अवार्ड मिला हुआ है, कौन सा? करमवीर चक्र मेडल 2023 का, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Indian scientist doctor Hemchandran Ravi Kumar, इनको ये अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। प्लीज इसको नोट कर लीजिए, करमवीर चक्र मेडल अवार्ड यहाँ पर इनको दिया गया है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आ जाइए आगे। देन हम कुछ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात कर लेते हैं। जैसे देखिए स्काई रूट एरोस्पेस, दोस्तों ये एक यहाँ पर कंपनी है, ठीक है, ये एक प्राइवेट कंपनी है बेसिकली, ये एक प्राइवेट कंपनी है एरोस्पेस, स्काई रूट एरोस्पेस, ठीक है। इसने अपना अनवील कर दिया है क्या? इसने अपना अनवील कर दिया है first commercial rocket. Very very important है, ये इनका फर्स्ट कॉमर्शियल रॉकेट है, ये इसने स्काई रूट एरोस्पेस ने इसको अनवील किया हुआ है, ठीक है। तो इसका नाम स्काई रूट एरोस्पेस आप देखिएगा, will launch Vikram S between twelfth November and sixteen from Sriharikota, right? It will carry the three satellites made by students of Space Kids India. Rocket has got technical launch not from the in space. तो जो इन स्पेस है यानी कि जो बेसिकली स्पेस का एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में देखते हैं, उन्होंने यहाँ पर इसको नॉट भी अपना दे दिया है। तो ये विक्रम एस रॉकेट है, ये power will be powered by Kalam 80 propulsion system. तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है, स्काई रूट एरोस्पेस ने अपना फर्स्ट कॉमर्शियल रॉकेट यहाँ पर कर दिया है अनवील। क्लियर है यहाँ तक बात? ठीक है ना? हाँ मैंने डाली है, ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए ठीक है। तो बेसिकली यहां पर इसका नाम क्या है, विक्रम वन, है ना, विक्रम, ये इसका नाम है, जो यहाँ पर ही फर्स्ट कमर्शियल रॉकेट है जो इसको ये लोग यहाँ पर लॉन्च करने जा रहे हैं, ठीक है। तो इंडिया का ये स्पेस स्टार्टअप है, उसने अपना रॉकेट विक्रम वन को यहाँ पर किया है, ठीक है ना, फर्स्ट रॉकेट। चलिए next, next inside India's deep ocean mission. अब देखिए, जैसे आपको गगनयान पता है, वैसे ही एक मिशन यहाँ पर इंडिया का आ रहा है जिसको हम बोलेंगे समुद्रयान, ठीक है ना। So inside India's deep ocean mission, a challenge harder than going to space. तो समुद्रयान जो है वो यहाँ पर आ रहा है, will be India's crewed expedition to 6000 metres in the central Indian Ocean, ठीक है। तो ये भी मिशन जो है वो यहाँ पर आएगा, प्लीज इसको नोट कर लिया जाए, प्लीज इसको यहाँ पर नोट कर लिया जाए, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये हो जाएगा समुद्रयान। चलिए आगे आ जाइए। अब यहाँ बचता है खाली मुश्किल से बारह बारह स्लाइड्स बची हुई हैं, बस बारह स्लाइड में चीजें हो जाएंगी खत्म, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, नेक्स्ट। अब समुद्रयान एंड मत्स्य 6000। अब ये जो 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 सबमरीन अंदर जाएगी उसका नाम है मत्स्य 6000, ठीक है। 6000 फीट पे जाएगी, नीचे जाएगी, ठीक है। तो मत्स्य हो गया, मत्स्य 6000। अब India flagship deep ocean mission, उसका नाम क्या है, समुद्रयान है। ये इनिशिएट किया गया था 2021 में by the Ministry of Earth Science. With Samudrayaan India 6000 metres की डेप्थ पे हम लोग यहाँ पर जाएंगे, ठीक है। ये जो आपका मत्स्य है ये टाइटेनियम अलॉय से बना हुआ है। From titanium alloy the sphere is engineered to withstand pressure up to 6000 bars. तो 6000 बार तक का जो प्रेशर है वो यहाँ पर ये मत्स्य 6000 जो है विथस्टैंड कर सकती है। क्लियर है नाउ? ये नेक्स्ट आ जाइए आदित्य एल वन। अब आपको इतना जानना है इसमें कि आदित्य एल वन क्या है, ये बेसिकली आपका क्या है, सन मिशन है, मिशन टू सन। सन का यहाँ पर मिशन है ऑफ दी, मतलब यह हमारा इंडिया का ही है, ठीक है। तो हमारा basically Aditya L one this is the first space based Indian mission to study the sun, sun को स्टडी करने के लिए, क्लियर है। इसको लॉन्च कर दिया गया सितंबर टू को, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है आदित्य एल वन। अब इसमें एल वन क्या है, ये है आपका लार्गे, लार्गेजियन पॉइंट, ठीक है। अब ये है क्या लार्गेजियन पॉइंट, समझ लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये है आपका सन, फॉर एग्जाम्पल देखिएगा ये है आपका सन, ठीक है ना, ये आपका सन है। अब मान लीजिए ये है आपकी अर्थ, ठीक है ना, ये है अर्थ, क्लियर है, ये है अर्थ, ठीक है। अब बेसिकली ये सन है, ये अर्थ है, तो इन लोग, इन दोनों के बीच का मतलब इसके, इसका भी क्या होगा, जस्ट मिनट, हाँ, इसका भी एक फोर्स लग रहा होगा, इसका भी एक फोर्स लग रहा होगा, राइट। तो जहां पर इन दोनों के फोर्सेस कैंसिल हो पाएंगे, ठीक है, वो that will be the Lagrangian point, L one point वही आपका कहलाएगा, ठीक है ना। तो जहां से हम बैठकर अब सन की जो है वो स्टडी कर पाएंगे, स्टडी सन फ्रॉम here, ठीक है, यहां से सन की स्टडी होगी। तो बेसिकली जितना जहां पर ये फोर्सेस बैलेंस आउट हो जाएंगे, ठीक है ना। लैग्रेंजियन पॉइंट, एक स्टूडेंट यहां पर लिख रहा है उसको, अंकित गुप्ता, ठीक है, थैंक यू, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, moving on to the next. अब इसकी डिटेल में अभी आपको नहीं जाना है, एनडीए के पेपर के हिसाब से इतना ही काफी है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मीट मीका। अब ये मीका कौन है? ये बेसिकली वर्ल्ड की first ever artificial intelligence humanoid robot CEO. अब कंपनी की देखिए रोबोट है ये मीका, ठीक है। तो इससे बिल्कुल भी आपको अपना दिल नहीं लगाना है क्योंकि ये ह्यूमनाइड है, ह्यूमनाइड रोबोट है ये, ठीक है। It's a human robot, it's a human robot, artificial intelligence से चलेगा, दिल इसका एआई ऐसा होगा, मतलब एआई है तो ऑब्वियसली उसमें इमोशंस भी फिल करने की बात करी गई है, but now she is the CEO, world's first ever AI humanoid robot CEO, नाम है मीका, प्लीज नोट कर लीजिएगा, नाम है मीका, नाम है Mika. Next, US approves first vaccine against chikungunya. अब देखिए पहली वैक्सीन जो है चिकनगुनिया के अगेंस्ट यूएस ने अप्रूव कर दी है, इसका नाम क्या रखा गया है, नोट कर लीजिएगा, इक्चिक्स, इक्चिक्स, प्लीज नोट कर लीजिएगा। यूएस ने अप्रूव कर दी है first vaccine against chikungunya. US has approved the first vaccine against chikungunya, please note करिए नाम इक्चिक्स।
चलिए next, Agni initiative to promote innovations by Ayurvedic practice. अब देखिए अग्नि क्या है, व्हाट इज अग्नि इनिशिएटिव? अग्नि का फुल फॉर्म क्या है? आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य इनिशिएटिव। प्लीज नोट किए पहली चीज तो ये अग्नि का यहां पर फुल फॉर्म हो गया आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य इनिशिएटिव, ठीक है। अब नैपुण्य इनिशिएटिव काहे के लिए है कि हम आयुर्वेद की फील्ड में क्या करें, आयुर्वेद की फील्ड में हमको रिसर्च करनी है, है ना, हमको इस फील्ड में रिसर्च करनी है। प्लीज नोट किया जाए, आयुर्वेद की फील्ड में हमको क्या करना है, रिसर्च करना है। पहले तो ये नोट कर लिया है, टू प्रमोट इनोवेशन, इनोवेशन बढ़ाना है, रिसर्च को बढ़ाना है, ठीक है, ये सब चीजें बाय आयुर्वेद प्रैक्टिशनर्स। तो जो आयुर्वेद प्रैक्टिशनर्स हैं वो खुद ही यहाँ पर जब क्या करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, और अगर वो किसी एक एक्स्ट्रा ऐसी चीज के अक्रॉस आते हैं जहां पर उनको लगता है this is something a new innovation, तो बेसिकली अग्नि इनिशिएटिव इसी चीज को यहाँ पर प्रमोट करता है। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर ये प्रोग्राम यहाँ चलेगा, अग्नि इनिशिएटिव। नाम से पता नहीं चलेगा कि ये किस लिए है, बट यहाँ पर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। नाउ सी, इसको यहाँ कौन देख रहा है, सीसीआरएस, दैट इज क्या ये सीसीआरएस क्या है, National Commission for Indian System of Medicine. Now एक बात आपको समझना है कि जो सीसीआरएस है ये डॉक्यूमेंट करेगा, ठीक है, इन प्रैक्टिसेस को, कि मान लीजिए कोई अगर मान लीजिए मेडिकल प्रैक्टिसेस है, मान लीजिए कोई एक, आ, कोई एक प्रैक्टिशनर है, आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर है, ठीक है, मान लीजिए कोई एक आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर है दोस्तों, ठीक है, अब ये आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर मान लीजिए कोई प्रैक्टिस कर रहा है और उस टाइम पे उसको कुछ ऐसी चीज आई कि उसको लगा कि ये तो नई चीज है, तो बेसिकली सीसीआरएस जो होगा वो उस पर्टिकुलर प्रैक्टिस को या जो उसका एक्सपीरियंस है उसको डॉक्यूमेंट कर लेगा, ठीक है, और फिर उसके बाद उस चीज को लेकर यहां पर कंसल्टेशन किया जाएगा with NCSIM, that is your National Commission for Indian System of Medicine. तो बेसिकली जो भी मान लो अगर मैं आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर हूं, मैंने प्रैक्टिस करते करते अगर मुझे मान लीजिए कुछ ऐसी चीज मिलती है जो मुझे लगता है इट इज अ इनोवेशन, मुझे लगता है इट इज समथिंग न्यू, तो मैं उस चीज को यहां पर बताऊंगा सीसीआरएस को और वो उस चीज को डॉक्यूमेंट करेंगे and then that will be discussed with NCI, NCISM, ठीक है। चलिए moving on to the next, देखिए देन है फिर आपका इंडिया की खुद की CAR T cell therapy, very important, CAR T cell therapy, India की खुद की ये कार टी सेल थेरेपी है। What is it and when it will be available and what what cost. देखो कार टी सेल थेरेपी क्या है ये आपको बता देता हूं। देखिए कार टी सेल थेरेपी, अब टी सेल्स क्या होते हैं, they are like your helper cells. क्या होते हैं, हेल्पर सेल्स होते हैं। मान लीजिए क्या होता है कि जब बॉडी में कोई इन्फेक्शन घुसता है, तो बॉडी में जब इन्फेक्शन घुसता है, कोई अगर फॉरेन एंटी फॉरेन बॉडी हमारे अंदर घुसी, फॉरेन एंटीजन हमारे अंदर गया, तो वो टी सेल्स ही होते हैं जो सबसे पहले एक्टिव होते हैं और वो बाकी लोगों को बताते हैं कि भाई एंटीबॉडीज बनाना स्टार्ट कर दो, ये फॉरेन इन्फेक्शन जो है बाहर से आ गया है, ठीक है, तो वो टी सेल्स ही होते हैं। तो यहां पर क्या हो रहा है, कार टी सेल थेरेपी क्या है, CAR T cell therapy is a type of cancer immunotherapy treatment, ठीक है। अब बेसिकली ये क्या हो रहा है, ये कैंसर इम्यूनोथेरेपी ट्रीटमेंट है that uses the immune cells called the T cells. जो इम्यून सेल्स होते हैं, जो इम्यूनिटी बनाते हैं टी सेल्स, उनको यहां पर क्या किया जा रहा है, जेनेटिकली ऑल्टर कर दिया जाएगा एक लैब के अंदर, ताकि ये लोग क्या कर सके, ये लोग डिस्ट्रॉय कर सके कैंसरस सेल्स को मोर इफेक्टिवली। तो अभी क्या हो रहा है कि मतलब यहाँ पर अभी जो ट्रीटमेंट का पार्ट है कार टी सेल थेरेपी में टी सेल की थेरेपी हो रही है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख रहे हो कार, कार, ठीक है, that is cancer, this is your cancer, मतलब दिस इज बेसिकली समथिंग, यहाँ पर इसका फुल फॉर्म जो ऐसा है बताता हूं आपको। तो टी सेल को यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, टी सेल को आप थेरेपी कर दे रहे हैं, कार टी सेल में टी सेल की आप थेरेपी कर रहे हैं, ताकि क्या होगा, ये टी सेल्स ही क्या करते हैं, ये सबसे पहले इम्यूनिटी बनाना स्टार्ट करते हैं, राइट। तो ये जो टी सेल है, यही टी सेल क्या करेंगे, यही टी सेल बेसिकली इसको ही हम लोग ठीक करेंगे ताकि ये अच्छे से इम्यूनिटी बनाए और कैंसरस सेल को ये यहां पर मार पाए। क्लियर है? तो ये आपको यहां पर याद रखना है। दिस इज, ये खुद की इंडिया की बनाई हुई यहां पर ये टेक्नोलॉजी, ये थेरेपी जो है यहां पर है। क्लियर है? एक तो उसको नोट कर लीजिए, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं सबसे पहले ये टी सेल्स के अंदर क्या कर रहे हैं हम लोग, चेंज कर रहे हैं, ठीक है। Insert a gene for CAR, ठीक है। देन उसके बाद क्या होगा, then grow millions of CAR T cell. फिर वो जो टी सेल जिसको आपने मॉडिफाई कर दिया है, आप उसी को बहुत ज्यादा ग्रो कर देंगे बॉडी के अंदर, ताकि वो जो कैंसर सेल्स हैं उनको मार पाए, ठीक है ना। और इस प्रकार से यहाँ पर हम पेशेंट को कर पाए, बचा पाएंगे। अपॉइंटमेंट्स की बात करते हैं, हु इज मीरा मूर्ति, चलिए देख लेते हैं। Meera Murthy, as you can see, Meera Murthy, she is the new interim CEO of OpenAI. अब ओपन एआई इंटरिम है इसलिए इतना सवाल आने के चांसेस है नहीं, बट फिर भी ओपन एआई आपको पता है वो बॉडी माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बैक्ड है। ये OpenAI is Microsoft backed, ठीक है ना। ओपन एआई एक माइक्रोसॉफ्ट बैक्ड कंपनी है, ठीक है, और यही है जिसने चैट जीपीटी बनाया हुआ है, ठीक है, चैट जीपीटी बनाया हुआ है। And she is right now the interim CEO, नाम है उनका मीरा मूर्ति, ठीक है ना, प्लीज नोट कर लिया जाए। Next, army medical corps officer colonel Sunita, ये फर्स्ट वुमन हो गई है to command the armed forces transfusion centre. अब देखिए एक ट्रांसफ्यूजन सेंटर है यहाँ पर, ठीक है ना, आर्म्ड फोर्सेस का ट्रांसफ्यूजन सेंटर है कहां पर, दिल्ली कैंट में, ठीक है। आपको पता है दिल्ली कैंट में वो यहाँ, हाँ दिल्ली कैंट में है, ठीक है। तो यहाँ पर सुनी, जो, जो कर्नल सुनीता है, ठीक है, वो बन गई है इसकी first woman to command this particular armed forces transfusion centre at the Delhi, largest blood transfusion centre of the armed forces. Armed forces का जो लार्जेस्ट ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेंटर है, यानी कि ब्लड ट्रांसफ्यूजन सेंटर क्या होता है, जहां पर आप जो है ब्लड अपना देते हैं, है ना, ब्लड मतलब जहां पर ब्लड ट्रांसफ्यूज किया जाएगा बॉडी के अंदर, है ना, पेशेंट्स के लिए, तो वो होता है। तो आर्मी मेडिकल कॉर्प्स ऑफिसर है ये कर्नल सुनीता, ये यहाँ पर कमांड कर रही है आर्म्ड फोर्सेस के ट्रांसफ्यूजन सेंटर को, जो कि आपका दिल्ली में है, ठीक है। नेक्स्ट, अब यहां पर कुछ कुछ चीजें मिसलेनियस की हैं, वो भी और देख लेते हैं, ठीक है। बाकी मैं बाद में कराऊंगा, आज जितना है वो पूरा करा दूंगा, लेकिन नेक्स्ट क्लास में भी आपको और देखने को मिलेगा, क्योंकि तो पांच महीने थे, है ना, दो महीने कराना है वो तो कमी हो, जल्दी हो जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको अगस्त से लेकर दिसंबर के जो और बचे कुछ होंगे वो भी कराऊंगा, ताकि कुछ भी ना छूटे, कुछ भी ना छूटे, ठीक है ना। चलिए नहीं देखिए, साइक्लोन हमून, अब साइक्लोन हमून कहाँ आया? बांग्लादेश में। प्लीज नोट कर लीजिए। नाम किसने रखा? ईरान ने। प्लीज नोट कर लीजिए, नाम रखा है ईरान ने। साइक्लोन आया कहाँ, कहाँ पर आया? बांग्लादेश में, ठीक है ना। आगे आ जाइए, next, unravelling the secret of PET 46, a promising enzyme in the fight against plastic pollution. अब प्लास्टिक पोल्यूशन से लड़ना है अगर, तो उसके लिए यहाँ पर ये जो एंजाइम है PET 46, ये काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये प्लास्टिक एंजाइम ही यहाँ पर है, ठीक है। तो बेसिकली इसी को ये आपको खाली इतना याद रखना है कि भाई व्हाट इज दैट एंजाइम, है ना, जो फाइट कर रहा है प्लास्टिक पोल्यूशन। ये जो प्लास्टिक है उसको ब्रेक डाउन करने में यहाँ पर ये हेल्प डाउन कर रहा है, है ना। तो प्लास्टिक पोल्यूशन हिसाब से यहाँ पर क्या कम हो पाएगा, तो आपको इसलिए यहाँ पर PET 46 का नाम पता होना चाहिए, दैट्स इट. इससे ज्यादा आपके एग्जाम में नहीं पूछेंगे, बस आपको इतना ही यहाँ पर पता होना चाहिए कि भाई प्लास्टिक पोल्यूशन कम करने के लिए कौन सा यहाँ पर एंजाइम जो है वो यहाँ पर, अ, अभी सामने आ रहा है, दैट इज PET 46। या पूछ सकता है व्हाट इज PET 46, तो बेसिकली ये एक एंजाइम है which is good, good for the fighting the plastic pollution. Clear है, ठीक है। इसके बारे में मैंने यहाँ पर लिख भी रखा है कि प्लास्टिक पॉल्यूशन जो है वो, वो लगातार धीमे धीमे क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, है ना। और प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम इज प्लास्टिक बॉटल्स, है ना, जो पॉलीथिलीन टेराफ-, टेराफ्थलेट या फिर पीईटी से यहाँ पर बनाई जाती है, ठीक है। लेकिन एक स्टडी यहाँ पर हुई है कील यूनिवर्सिटी के अंदर, और कील यूनिवर्सिटी की डिस्कवरी में ये पाया गया है कि एक डीप सी एंजाइम है, यानी कि डीप सी अंदर पाया जाने वाला एंजाइम है जिसका नाम है PET 46। ये काफी केपेबल है कि कंटिन्यूसली ये जो प्लास्टिक है पीईटी प्लास्टिक, उसको वो क-, जल्दी जल्दी मतलब कंटिन्यूसली ब्रेक डाउन कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इसको यहाँ पर आपको इस हिसाब से याद कर लेना है, ठीक है। देन उसके बाद आपका ये लास्ट है and that is cyclone Midhili. Cyclone Hamoon देख लिया, साइक्लोन मिधिली देख लीजिए। साइक्लोन मिधिली ये आपका वीक हो गया वैसे, बट ये है countries affected by Arabian Sea and Bay of Bengal. Cyclones rotationally give names of countries affected by the Arabian Sea and Bay of Bengal. Cyclones, uh, rotationally give names of cyclones in sequence. The name Midhili given by Maldives. तो ये नाम किसने दिया था? मालदीव्स ने दिया हुआ था। मिधिली नाम किसने दिया हुआ है? मालदीव्स ने यहाँ पर ये नाम जो है दोस्तों वो दिया हुआ है, ठीक है। तो साइक्लोन मिधिली जो है वो किसने दिया हुआ है? वो मालदीव्स ने दिया हुआ है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। That is it for today then. आज यहीं पर रोक रहे हैं चीजों को, ठीक है। तो आने वाले जो दो महीने होंगे उन दो महीने में तो हम लोग करेंगे करेंगे, यानी जनवरी और फरवरी का करेंगे करेंगे, और जो भी अगस्त से लेकर दिसंबर तक के और भी बचे हैं उनको भी यहां पर जो है हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो this is it, we come to the end of the lecture.
ठीक है, तो मैं आपको बोल जाता हूँ नेक्स्ट लेक्चर के लिए, नेक्स्ट लेक्चर, नेक्स्ट लेक्चर वो आपका होली के दिन होगा मेरा, ठीक है। इसमें हम लोग जनवरी और फरवरी, जैन 2024 और फेब 2024, इन दोनों को तो हम कवर ही कर ले जाएंगे अप्रॉक्सीमेटली तीन घंटे के अराउंड, थ्री आवर्स के अराउंड हम कवर कर ले जाएंगे। और इसके अलावा मतलब तीन में नहीं भी किया और ज़्यादा भी लग जाता है तो कोई बात नहीं, लेकिन इसके अलावा प्लस अगस्त से लेकर दिसंबर 2023 तक जो भी चीज़ें रिमेनिंग बचेंगी मैं और आप लोगों के लिए रिसर्च करूंगा, वो भी मैं यहाँ पर आप लोगों को लेके आ जाऊंगा, ठीक है। तो ये मेरी जो आगे क्लास होगी नेक्स्ट, उसमें हम यहाँ पर ये चीज़ करेंगे। लेकिन आप लोगों को आज की क्लास के लिए बोलूँगा, आज की क्लास, आज की क्लास में क्या इंपॉर्टेंट है, जितना भी मैंने डिफेंस कराया है, इस डिफेंस न्यूज़ को मत छोड़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। डेफिनेटली आपको यहाँ से दो तीन सवाल ज़रूर देखने को मिलेंगे, ठीक है। यूपीएससी पैटर्न ही चेंज कर देगा तो कुछ नहीं कह सकते, बट जहाँ तक जो पैटर्न रहा है उस हिसाब से मैं बोल सकता हूँ कि हाँ, मैं ये गेस कर रहा हूँ, I am not saying definitely मिलेगा, I am guessing कि हाँ आपको दो से तीन सवाल देखने को मिल सकते हैं, ठीक है, ठीक है। Next tomorrow class you have history, कल आपकी हिस्ट्री की क्लास है और हिस्ट्री की क्लास में आपको समीर सर यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं। पढ़ के देखिए, आपको वन शॉट के अंदर समीर सर जिस हिसाब से कल पूरी एंशिएंट हिस्ट्री खत्म कर देंगे I guess. तो आप, हाँ मैथ्स का चलेगा ना, फिर इसके बाद समीर सर के बाद अगली क्लास मैथ्स की ही है। मैथ्स की क्लास आपकी फोर्थ को है, फिफ्थ को है, आपका पेपर है ना फोर्थ को फिजिक्स का, फोर्थ को है, फिफ्थ को है, एट्थ को है। इसके बीच में आपकी फिजिक्स भी है एटसेट्रा, केमिस्ट्री भी है। एट्थ को आपकी मैथ्स है, नाइन्थ को मैथ्स का पेपर है ना, तो जो नाइन्थ को जिनका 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 मैथ्स का पेपर है तो वो इन तीन क्लास से मैथ्स जरूर पढ़ सकते हैं नाइन्थ के पेपर के लिए भी। सर को ऐसी बोला कि भाई ऐसे टॉपिक्स भी टेकअप करें जो नाइन्थ के मैथ्स के पेपर में भी आ रहे हो, ट्वेल्थ में वो एनडीए के अंदर भी होंगे, तो वहां से ही पढ़ सकते हैं आप लोग। तो आप लोगों के लिए बहुत ही गजब की क्लासेस हो सकती हैं ये, ठीक है ना। तो ये चीज यहाँ पर जो है ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से चलेगा। बट एनीवे यहाँ पर फिलहाल जो है वो नेक्स्ट क्लास की जरूर आप लोग करने की कोशिश करिएगा, बोर्ड एग्जाम्स भी हो चुके होंगे, है ना, तो ये ज़रूर है। चलिए फिर आज के सेशंस को यहीं पर एंड करते हैं। We come to the end of today's sessions. मिलते हैं हम लोग अब <clears throat> नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। चलिए then that's all for today from my side today. पढ़ाई करते रहिए, मेहनत करते रहिए, है ना। <clears throat> मैं भी थक गया हूँ, मिलते हैं यार। और उन-, जो अगर यहाँ पर कोई एनडीए फाउंडेशन का स्टूडेंट है, अगर कोई यहाँ पर इस वक्त एनडीए फाउंडेशन का स्टूडेंट है जो अभी चल रहा है एनडीए फाउंडेशन 2024 वाला, अ, जो अभी लास्ट ईयर शुरू हुआ था, 2023 में शुरू हुआ था, ठीक है, तो उनके साथ जो है मेरा एक संवाद भी होने वाला है। संवाद, I will just come in your, I will just come in your, uh, batch and you will talk about the things that you wish to have in NDA foundation batch. क्या चल रहा है, कैसा चल रहा है, क्योंकि एक लंबे सेशन के बाद स्टार्टिंग हो रही है, तो एक बार हम लोग शुरू यहाँ पर करेंगे, ठीक है। चलिए, ठीक है ना, ऑल राइट। और बाकी CAPF बैच और साथ में जो आपका CDS बैच है, Virat 1.0, सॉरी 2.0, CDS Virat OTA बैच, ये, ये तीनों बैचेस के आज ओरिएंटेशन भी हो चुके हैं। इन तीनों बैचेस के लिए कुछ कॉम्बो बैचेस भी हैं, वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है ना। CAPF के लेक्चर्स आपको रिकॉर्डेड यहाँ पर मिलते रहेंगे, लाइव भी आपको मिलते रहेंगे, दोनों फॉर्मेट में आपको लेक्चर्स मिलेंगे, पेपर 1 पेपर 2 दोनों की तैयारी होगी, ठीक है। बाकी ये क्लासेस आपको ऑलरेडी लाइव रिकॉर्डेड मिलती रहेंगी, दोनों ही, दोनों फॉर्मेट में आप क्लासेस देख पाओगे, ठीक है। तो ये इसका ओरिएंटेशन भी हो गया। इनकी क्लासेस जो है वो फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो रही हैं, फोर्थ मार्च से इनकी क्लासेस जो है वो शुरू हो रही हैं, ठीक है। देखो हिस्ट्री की क्लास जो होगी वो 3 बजे से ही होगी, लेकिन जो मैथ्स की क्लास होगी ना, मैथ्स वाले सर आपको पढ़ाएंगे सुबह 10 बजे से, क्योंकि इनकी क्लासेस होनी है लंबी, ठीक है। चलिए फिर that's it for today from my side. पढ़ाई करिए, मेहनत करिए। जय हिंद, जय भारत।